हेलो हाय एवरीवन और आपका स्वागत है। अ, मैं देख रहा हूँ कमेंट सेक्शन में हमें सरस दिख रहे हैं और एचवीजी भी दिख रही हैं, तो आप दोनों का भी स्वागत है। और हमारे साथ बैक स्टेज में आईसी साहब भी जुड़े हुए हैं। आज का टॉपिक काफ़ी इंटरेस्टिंग है अ, क्योंकि ये थोड़ा हिस्ट्री से जुड़ा हुआ है और इसमें हमें जब इसको देखने के लिए जाएंगे तो हमें थोड़ा सा आइडिया लगेगा कि Marxist लोग हिस्ट्री को कैसे देखते हैं, उनका क्या पर्सपेक्टिव टिपिकली होता है। और हमें ये भी क्यों नज़र आएगा, ये नज़र आएगा कि पर्टिकुलरली Marxist पॉलिटिक्स जब वो चलती है तो वो उसमें हमें सेपरेटिस्ट टेंडेंसीज क्यों ऐसी लगती हैं, क्यों ऐसा लगता है कि जो नैरेटिव थोड़ा सा चलता है वो थोड़ा सा सेपरेटिस्ट टेंडेंसीज की तरफ जाता हुआ हमें लगता है, ऐसा क्यों हमें नज़र आता है। तो जब 1940s के आसपास जब इनका muslim league का लाहौर रिजोल्यूशन आया था, उसमें उन्होंने डिमांड की थी कि एक तरह का हमें ऑटोनॉमस स्टेट चाहिए, और वो उसका टेक्स्ट भी मैं आपको दिखाऊंगा लाहौर रिजोल्यूशन का। तो उसके थोड़े टाइम के बाद में इन लोगों ने, communist लोगों ने भी अपने वाइट paper एक जारी किया था। तो एक communist थिंकर थे और सीनियर मेंबर थे सीपीआई के, Gangadhar Adhikari. तो उन्होंने ये वाइट paper लिखा था और अपनी पार्टी की पोजीशन को एक्सप्लेन करने की कोशिश की थी कि हमारा क्या व्यू है इसके ऊपर और किस रीज़न की वजह से हम muslim league की डिमांड्स जो हैं उनको एंडोर्स कर रहे हैं। तो जब हम इनको देखेंगे तो हमें आइडिया लगेगा कि क्या इनका रैशनल है और किस बेसिस पे ये लोग ऐसा पोजीशंस ले रहे हैं। कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें और भी पता चलेंगी कि इन्होंने क्रिटिसाइज़ किया है कि how did the nationalist movement, जो कि कांग्रेस उस टाइम पे लीड कर रही थी, how did the nationalist movement did not allow participation of many communities, जिसमें वो सर्वहारा वर्ग यानी कि प्रोलेटेरिएट, इसको वो काउंट कर रहे थे। और काफ़ी हद तक वो ये भी देख, वो बताने की कोशिश कर रहे हैं कि मुस्लिम्स वर फेल्ट एक्सक्लूडेड। अब ऑब्वियस सी बात है, जब ये मुस्लिम्स वो फेल्ट एक्सक्लूडेड की बात करें तो वो एलिट्स की ही बात कर रहे हैं। ये सभी को पता है कि इवन muslim league की पॉलिटिक्स जो है वो एलिट्स की ही पॉलिटिक्स थी, और जो कांग्रेस में भी जो लोग एसोसिएट हुए थे शुरू में वो भी एलिट्स की ही थी पॉलिटिक्स थी, और जो मुद्दे भी मोटा मोटा ये उठाते थे वो उन्हीं के मुद्दे होते थे।
कहने को नाम पे, रिलीजन के नाम पे जोड़, मतलब उत्साहित करना, उत्तेजित करना, एक्साइट करना लोगों को, ये वाली बात muslim league वाले लोग करते थे, लेकिन जो इफेक्टिवली जो मुद्दे उठाते थे वो खुद के फ़ायदे के लिए, अपने एलिट लोगों के फ़ायदे के लिए ये उठा रहे थे मुद्दे। वो हम लोग आगे इसमें और डिस्कस करेंगे। अच्छा, इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि ये paper तो गवर्नमेंट की वेबसाइट पे हमें मिल गया और स्कैन डॉक्यूमेंट के तौर पे है, तो क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है, तो मैंने एक एक पेज को इसको पढ़ा और जो हिस्से मुझे इम्पोर्टेंट लगे वो मैंने निकाल निकाल के स्निपेट्स लगा दिए हैं। अब ये चूँकि स्कैन कॉपी है तो क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है इसकी, तो हो सकता है कि आपको ऐसे रीडेबिलिटी में थोड़ी दिक्कत आए, तो मैं वहाँ पे नैरेट करता चलूँगा और क्या उसका मतलब है ये भी बताता चलूँगा, ये भी है। साथ ही साथ शुरू में हम लोग थोड़ा सा जो communist की कोर आइडियोलॉजी है उसको भी देख लेंगे कि कैसे वो हिस्ट्री को देखते हैं और उनका जो framework to look at history है, framework to look at societal structure है, डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म, उसको भी हल्का सा बता देंगे। और इवेंचुअली हम लोग उनके पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ को भी देखेंगे जो वेंकट धूलीपाला ने अपनी बुक में कवर किया है, क्रिएटिंग अ न्यू मदीना में। तो ये सारी चीज़ें आज के डिस्कशन का कॉन्टेक्स्ट मोटा मोटा सेट करती हैं। और जस्ट इन केस अगर सरस अगर हमें ज्वाइन करना चाहें तो I think उनके पास मेल में लिंक है इसकी स्ट्रीम यार्ड की, तो वो ज्वाइन भी कर सकते हैं। बीच में अगर मुझे एक दो मिनट इधर उधर होना पड़ा तो आईसी साहब और सरस कुछ समय के लिए संभाल सकते हैं, क्योंकि होता ही है कि लगातार बोलता जाता हूँ तो थोड़ी प्यास लग जाती है, तो वहाँ पे थोड़ी हेल्प की ज़रूरत पड़ सकती है। तो जस्ट इन केस अगर आप आना चाहें, आपके पास समय है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। हाँ, एच वी साहब जी, जी एच वी, आप आप भी अगर आना चाहें, ज्वाइन करना चाहें तो आप बता दीजिएगा, मैं आपको भी लिंक दे दूंगा और आप क्वेश्चन भी कर सकते हैं बिल्कुल। तो ये है मोटा मोटा जो बैकग्राउंड है इसका, इशू का। चलिए अब देखते हैं कि कहाँ से स्टार्ट किया जाए। हाँ, तो यहाँ से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं जो मटेरियलिस्ट व्यू ऑफ हिस्ट्री है। मोटा मोटा तीन एराज की बात करते हैं ये लोग। सबसे पहले सैवेजरी है, जिसके अंदर ये मान लिया जाता है कि सोसाइटी मोर और लेस थोड़ी बहुत इक्वल मानी जाती थी। पर्टिकुलरली उस एरा के तीन हिस्सों में अगर उसको बांटा जाए कि लोअर, मिडिल और अपर स्टेज में, तो लोअर स्टेज में तो काफ़ी इक्वालिटी वाला रहता था कि लोग शिकार करने के लिए जा रहे हैं, जो मिलता है सब मिल बांट के बराबरी से खा लेते हैं। उसको वो प्रोटो communism भी बोलते थे इसको। उसके बाद जब मिडिल में आते हैं तो वहाँ पे फायर का आविष्कार हो जाता है, फायर की डिस्कवरी हो जाती है और अपर स्टेज में बो एंड एरो आ जाता है, मीन्स ऑफ वायलेंस आ जाता है और वहाँ से चीज़ें बदलती है, एरा बदलती है। जब भी कोई बड़ा इस तरह की डिस्कवरी होती है, बड़ा टूल आता है और उसको जनरली उन लोगों ने हमेशा वॉर की पर्सपेक्टिव से हिस्ट्री देखी, तो बड़ा टूल ऑफ वायलेंस आता है तो वो हिस्ट्री की एरा बदल जाती है।
वहाँ से वो लोग फिर जाते हैं बारबरिज्म में। बारबरिज्म में लोअर स्टेज में देखते हैं वो लोग कोई पॉटरी और डोमेस्टिफिक डोमेस्टिकेशन शुरू होता है, खेती वगैरह शुरू होती है और जानवरों को पालना शुरू होता है। मिडिल स्टेज में जाते हैं तो इरिगेशन, ब्रिक स्टोन्स, ये सारी चीज़ें, अब गाँव वगैरह बसने शुरू हो गए हैं लोगों के अच्छे खासे। और उसके अपर स्टेज में जाते हैं तो आयरन वगैरह मिल जाता है, राइटिंग मिल जाती है। तो अब यहाँ सिटीज़ की तरफ लोग जाना शुरू हो जाते हैं, तो सिविलाइजेशन और बढ़ती जा रही है अब धीरे धीरे उसकी तरफ। फिर और सिविलाइज्ड एरा में जाते हैं तो सबसे इसमें भी मोटी मोटी इसी तरह की डेवलपमेंट है। सबसे इंपॉर्टेंट इसमें है कि अपर स्टेज में से फायर आर्म्स आ जाते हैं, और फायर आर्म्स ने वही काम किया था सिविलाइजेशन की स्टेज में जो अपर एरा में जहाँ पे आयरन पाया गया था, ब्रॉन्ज एज से जब आयरन एज में ट्रांसफ़र हुआ था तो काफ़ी चेंजेस हुए थे सोसाइटी में। तो उसी तरह से फायर आर्म्स के आने पे भी इक्वेशंस चेंज हो गए। तो मोटा मोटा ये एंगल्स के पॉइंट ऑफ व्यू से मटेरियलिस्ट व्यू ऑफ हिस्ट्री है। अब इसको कार्ल मार्क्स थोड़ा सा और रिवाइज करते हैं। अच्छा, बताने का रीज़न ये है कि वो लोग हिस्ट्री को किस नज़रिए से देख रहे हैं, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो। तो आपने ये देखा कि कैसे वो ये थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से एंगल्स देख रहे थे कुछ हद तक, कि कैसे जो टूल्स आ रहे थे उसका यूज़ कर रही थी सोसाइटी, और जहाँ बेसिकली कॉन्फ्लिक्ट का मेजर टूल मिल जाता तो एरो बदल जाती थी। अब मार्क्स उसको थोड़ा सा और रिफाइन करते हैं और बोलते हैं इसको क्लास स्ट्रगल में डिवाइड करते हैं हिस्ट्री को तीन हिस्सों में। फ्रेमवर्क मोटा मोटा वही है कि स्लेव सोसाइटी, फ्यूडल सोसाइटी और कैपिटलिस्टिक सोसाइटी, तीन बड़े बड़े हिस्से हैं उसके अंदर में। लेकिन यहाँ पे जो फैक्टर है जो चीज़ों को सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है वो प्रोडक्शन है। आ, किसी भी ऐसे चीज़ का प्रोडक्शन, कि खाना हो गया, चाहे कपड़े और इस तरह की चीज़ें, वो प्रोडक्शन जो है सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। प्रोडक्शन करने वाला और जो उस, उसको काम देता है, जो करवाता है, उनके बीच में वो कॉन्फ्लिक्ट पाते हैं सोसाइटी के दो हिस्सों के बीच में। तो ये इसमें इस चीज़ को, इन, इस रिलेशन को कि जो काम करता है और जो काम देता है उनके बीच का जो रिलेशनशिप है उसको फोकस दे रहे हैं, और ये क्लास स्ट्रगल कह रहे हैं, उनको मेन कॉज ऑफ हिस्ट्री मान रहे हैं। और ये सारा का सारा जो क्लासेस बननी है वो देख कहते हैं कि इकोनॉमिक रीजंस की वजह से बनी है। और इक्वेशन इनकी है कि डोमिनेंट वर्सेस डोमिनेटेड। अब स्लेव सोसाइटी में आप देखोगे तो एक स्लेव होता है, एक मास्टर होता है। स्लेव सोसाइटी कहते हैं कि वो तब डेवलप हुई है मोटा मोटा जब आपके पास सरप्लस एग्रीकल्चर में आने लग गया है, एग्रीकल्चर में सरप्लस जैसी चीज़ें आने लग गई, तो उन्होंने इसको मेंटेन करने के लिए, ज़्यादा बढ़ाने के लिए स्लेव और स्लेव लेबर का यूज़ करना शुरू कर दिया।
और उसकी वजह से वॉर्स वगैरह होती थी। खैर ये पॉइंट है। दूसरा पॉइंट, जब इसके फ्यूडल की तरफ बढ़ते हैं तो लॉर्ड और सर्फ का कॉन्सेप्ट आ जाता है, तो और ज़्यादा कंसंट्रेट होने लग जाती है पावर हम लोगों के पास, और यहाँ पे लोग अलग-अलग तरह के फंक्शंस कर रहे हैं सोसाइटी में, उनके ऊपर एक लॉर्ड होता है जो उनको रूल करता है। फिर कैपिटलिस्टिक सोसाइटी में आते हैं और थोड़ा सा रिफाइन हो जाता है मॉडल, और यहाँ पे एक वर्कर क्लास आ जाती है और उसके ऊपर एक कैपिटलिस्ट होता है। तो हर चीज़ इसमें इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखी जा रही है। इसमें हॉरिजॉन्टल जो इंटरेक्शंस हैं सोसाइटी के अंदर में, वो उतना ज़्यादा फोकस नहीं किया जा रहा है। जैसे इंडियन सोसाइटी अगर आप देखोगे तो वहाँ पे बहुत सारे हॉरिजॉन्टल इंटरेक्शन होते हैं। मान लीजिए अगर एक क्लास है, जो चाहे वो स्लेव क्लास है, चाहे वो सर्फ क्लास है, चाहे वो वर्कर क्लास है, जो भी आप कहिए, निचला वर्ग उसको कहिए, उसके अंदर एक दूसरे से इंटरेक्शन होता है अलग-अलग तरह का, मल्टीपल एंगल से होता है। चाहे आप उसको कास्ट का नाम ले दीजिए, चाहे जाति वर्ण या और भी किसी तरह के इंटरेक्शन हो सकते हैं इन्हीं का आपस में। पॉजिटिव भी काफ़ी सारे इंटरेक्शन हो सकते हैं कि ये एक दूसरे से ट्रेड कर सकते हैं, ये जो वर्ग है एक दूसरे से ट्रेड कर सकते हैं। आ, लेकिन चूंकि ये कॉन्फ्लिक्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जा रहा है, तो वो क्लास स्ट्रगल के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जा रहा है, तो वो सिंपली ये अजम्पशन ले लिया गया कि दो क्लासेस होंगी करके। तो ये इनका व्यू पॉइंट है। खैर आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे ये बता रहे हैं डायलेक्टिकल मटीरियलिज्म। अब ये बता रहे हैं चूंकि सारा का सारा मामला है कि दो क्लासेस हैं और एक क्लास डोमिनेंट है और एक क्लास डोमिनेटेड है, तो डोमिनेटेड क्लास को कैसे मोटिवेट किया जाए कि वो काम करे। उसके दो तरीके हो सकते हैं, या तो आप उनको मजबूर करें किसी तरह से, कोर्शन, फोर्स, लालच देकर किसी भी तरह से इस तरह से मजबूर करें, या उनको किसी ऐसी चीज़ का आइडिया दे दे या लॉलीपॉप दे दे उनको कि उनके दिमाग में आइडिया बैठ जाए कि मुझे इनके लिए काम करना है। अब इसके अंदर चाहे तो रिलीजन आ सकता है, चाहे तो किसी तरह की और भावना, चाहे तो ये लॉर्डशिप के प्रति प्रेम, बंधुत्व बोलते हैं जिसको, वो आ सकता है, और lord as a servant of the god, ये कॉन्सेप्ट आ सकता है। बहुत सारे अलग-अलग कॉन्सेप्ट्स आ सकते हैं मोटे-मोटे। ये हमारा रहनुमा है, इस तरह की चीज़ है, या ये यही है, इसके बिना हम लोग रह नहीं सकते, कोई और आएगा हमला कर देगा हमारे ऊपर, ये। लेकिन ये सारा का सारा जो मेथड है जो माइंड को कंट्रोल करने का टैक्टिक कह रहे हैं, जिसको वो मार्क्स कह रहे हैं कंट्रोलिंग द कॉन्शियसनेस। तो आइडियाज, बिलीफ, इवन कल्चर भी जो वर्किंग क्लास का है उसको कंट्रोल करने की कोशिश है।
तो ये बात है। अब ये जो दूस, ये जो दूसरा अप्रोच है वो कहते हैं कि ये जो ये जो स्टेज है, जो माइंड को कंट्रोल करने का स्टेज है, वो बेसिकली मटेरियल इकोनॉमिक बेस के एक लेवल ऊपर बनता है। मटेरियल इकोनॉमिक बेस क्या हो सकता है आपका? अगर फॉर एग्जांपल आपका जस्टिस सिस्टम है, आपकी पुलिस है, आपका इकोनॉमी है, ये सारा का सारा मटेरियल इकोनॉमिक बेस है, जो बेसिकली आप उसको यूज़ करके कोअर्स कर सकते हो किसी को मेरे लिए काम, अपने लिए काम कराने के लिए, या उसको लालच दे सकते हो, राइट। लेकिन ये जो सिस्टम है, जो second system of controlling the mind, वो उसके ऊपर एक लेवल ऊपर काम करता है, जिसको ये आइडियोलॉजिकल सुपरस्ट्रक्चर कह रहे हैं। ये मोटा मोटा इनका कॉन्सेप्ट है और इसको वो इस तरह से आगे दिखाएंगे। ये तो एक्स्ट्रा है, ये सिर्फ कॉन्टेक्स्ट के लिए है, जो मैं पहले भी बता चुका हूँ। इसमें लास्ट स्टेज वही है कि communism आएगा, जिसमें क्लासेस नहीं होंगे, कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा। वियर्ड सी बात है, कॉन्फ्लिक्ट हमेशा डेवलप हो जाता है, चाहे क्लासेस हो ना हो, लोग अपनी बना लेते हैं। आइए ये देखते हैं, ये इंपॉर्टेंट है जो आइडियोलॉजिकल सुपरस्ट्रक्चर की मैंने बात की थी। तो जैसे मैंने पहले भी एक्सप्लेन किया कि सबसे नीचे जो आपका होता है मटेरियल फोर्सेस ऑफ प्रोडक्शन होता है, जिसमें इकोनॉमिक्स आ जाता है। उसके एक लेवल ऊपर आप लॉज को इंक्लूड कर सकते हो, आ, इस तरह की चीज़ें, सोशल रिलेशंस भी हो सकते हैं, कुछ हद तक सोसाइटी के जो बंधन हो सकते हैं वो वो आ सकते हैं उसके, कि भाई काम नहीं किया आपने मालिक के लिए तो आपको जात बहिष्कृत किया जा सकता है, एक्स कम्युनिकेट किया जा सकता है, इस तरह की चीज़ें। कल्चर उससे ऊपर आ जाता है, जिसके अंदर में मोरालिटी आ सकती है, रिलीजन आ सकता है, और भी बहुत सारी चीज़ें, एजुकेशन आ सकता है इसके अंदर में, इंडोक्ट्रिनेशन कह सकते हो आप उसको। तो उस तरह की चीज़ें। आइडिया है सुपर स्ट्रक्चर का वो है कि ये it justifies the existence of the dominant, existence of the ruler, ये एक और आइडिया है उसको, और जो क्लासेस हैं उनको एस्टेब्लिश करना। और चूंकि बनाए इन्होंने हैं, जो डोमिनेंट क्लास है उसने सारा का सारा स्ट्रक्चर बनाया, तो ऑब्वियसली अपने बेनिफिट के लिए बनाएगा। और ये कहते हैं कि working class suffers from a false consciousness, उनका ब्रेन वॉश कर दिया गया है, मोटा मोटा ये कहते हैं। तो ये है। अब इसके साथ केयरफुल रहने की ये ज़रूरत है हमको कि अगर इस नैरेटिव में हम लोग एक्सट्रीमली चले जाएं, बहुत ज़्यादा डूब जाएंगे, तो प्रॉब्लम ये है कि हमें रियलिटी को समझने में दिक्कत हो जाएगी। और उसके लिए मैंने यहाँ पे एग्जांपल कोट किया है कि इंसेप्शन फिल्म का एग्जांपल कोट किया है कि उसमें जो प्रोटैगनिस्ट था उसकी बीवी रियलिटी को समझ नहीं पा रही थी कि ये ये ड्रीम है कि ये रियलिटी, वो असली रियलिटी को ड्रीम समझने लग गई थी और उस वजह से उसने सुसाइड कर ली थी।
तो अगर आप इस इस फ्रेमवर्क में बहुत ज़्यादा डूब जाते हैं तो आप जो एक्चुअली आज का रियल स्ट्रक्चर ऑफ सोसाइटी है, जहाँ पे कोऑपरेशन कोलैबोरेशन बहुत होता है, उसको आप ये मान लेते हैं कि भैया ये तो ऑपरेशन है, ये किसी ने हमारे ऊपर डाल दिया है ज़बरदस्ती, हम ये फॉल्स कॉन्शियसनेस बनाने के लिए, हमको बेवकूफ़ बनाने के लिए, ब्रेन वॉशिंग करने के लिए डाल दिया है, जबकि ऐसा है नहीं रियलिटी में। आज नॉर्मल जो सोसाइटी है आज की, जहाँ पे इक्वालिटी के ऊपर फोकस किया जाता है, इवन लीगल तौर पे, और सारे के सारे जो सुपर स्ट्रक्चर है मोटा मोटा इन प्रिंसिपल्स के ऊपर काम करता है, लेकिन वहाँ पे भी अगर ऑपरेशन ढूँढने लग जाओ और ये बोलो कि इस स्ट्रक्चर को तबाह करना है हमको, तो वो प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। आप वो जो इंसेप्शन वाला काम है वो कर रहे हो। तो इसीलिए इस फ्रेमवर्क के साथ आपको केयरफुल रहने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ये आपको ठीक है, कोई सिचुएशन उसकी एनालिसिस करने के लिए उपयोगी है, लेकिन इसके ऊपर आप पॉलिसी बना नहीं सकते, इसके ऊपर अपना वर्ल्ड व्यू नहीं बना सकते हो। तो ये आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। आइए थोड़ा सा आगे बढ़े। हाँ, यहाँ पे मैं थोड़ा सा आईसी साहब का सपोर्ट ले लेता हूँ, वो कुछ कहना चाहें तो।
नहीं सर अभी नहीं, मैं तो सुन ही रहा हूँ।
जी आईसी साहब वेलकम.
<laughs> मैं कह रहा हूँ, मैं तो सर सुन ही रहा हूँ। मैं ये तो मेरे छोटे से दिमाग के लेवल के ऊपर की बात है। एज वी प्रोग्रेस मेरे पास है कुछ क्वेश्चन, पर वो मैं लिंक करूँगा। आपने जो वो पहले वो अशरफिया क्लास में जो वो करते नहीं है फुट सोल्जर्स के लिए,
जी।
मैं वो देख रहा हूँ, वो वो इससे लिंक होएगा कि नहीं? वो क्या आपने टर्म क्या बोली थी उसकी, जो कल भी आपने बोला था?
जी बिल्कुल होगा, बिल्कुल होगा। जी, कल भी इसके ऊपर बात हुई थी हमारी और हमें क्लियर क्लियरली दिख रहा था कि एक सज्जन जो आके कह रहे थे कि बेसिकली हम मेरे आइडियाज़, हमारे आइडियाज़ जो हैं वो बेस्ट आइडियाज़ हैं वो, और वो मज़ा मैं सबको देना चाहता हूँ वाला जो कॉन्सेप्ट था उनका, वो यही था मोटा मोटा।
हाँ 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 वही, एग्जैक्टली एग्जैक्टली, हाँ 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 सर वही वही वही, हाँ हाँ वही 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 मैं देख रहा था, ये वही है ना सर? मैं कहा मैं बोल दूँ और फिर गलत हो जाए, क्योंकि यस्टरडे अगर किसी ने वो स्ट्रीम नहीं देखी हो प्लीज़ देखना, वो तो मोहम्मद अली का भी भाई था। नहीं सर मैं इतना क्या, कंटिन्यू सर कंटिन्यू, मैं तो इंटरेस्टिंगली देख रहा हूँ।
ठीक है सर, चलिए आगे बढ़ते हैं अब हम थोड़ा सा। ये वही बात है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट।
Sir sir sorry to interrupt you sir, हम दोनों को ना हाइड कर दीजिए, अदरवाइज वो आता है स्क्रीन पे।
अच्छा, कोहराम सर भी आ गए तो उनको भी ऐड कर लेते हैं, थोड़ा सा उनका भी ओपिनियन ले लेते हैं। आइए कोहराम जी।
हाँ जी IO कब बनाया भाई चैनल कब बनाया भाई कब?
हाँ, एक दो दिन पहले ही बनाया है मैंने, तो जो मटेरियल डिटेल में डिस्कस करना है वो यहाँ पे कर लूँगा मैं।
हाँ अच्छा अच्छा।
तो आज communist पॉलिटिक्स की बात।
चलो चलो ओके ओके। अच्छा dialectic wonderful dialectic materialism that's interesting.
जी, और वही बात चल रही थी कि आईसी साहब को क्लियरली अब विजिबल हो गया हमें, क्लियरली विजिबल हो गया उनको कि कल वाले जो भाई साहब आए थे और जो नैरेटिव दे रहे थे अपना एक्सेप्शनलिज्म का, वो इसमें फिट होता है। तो अब ये लोगों को क्लियरली समझ में आने लग गया है कि किस तरह का नैरेटिव्स लोग चलाते हैं और वो कहाँ से आता है। आइए थोड़ा सा आगे बढ़े हम लोग। यहाँ से हम लोग शुरू करते हैं इस paper को रीड करना। अब मैं थोड़ा सा माफ़ी चाहूँगा क्योंकि ये टेक्स्ट जो है थोड़ा सा आपको धुंधला नज़र आ रहा होगा, लेकिन जो डॉक्यूमेंट मुझे मिला वो स्कैंड पीडीएफ ही है, उसमें भी किसी ने बड़े प्यार से पेंसिल चला रखी जगह जगह, लेकिन मैं पूरी कोशिश करता हूँ उसको रीड करने की आपके लिए। तो ये है गौतम अधिकारी का, सॉरी Gangadhar Adhikari का डॉक्यूमेंट। तो वो कहते हैं अब, और बुक का, उनके paper का नाम है Pakistan एंड नेशनल यूनिटी, और ये सीपीआई की पोजीशन है Pakistan के इशू पे या muslim league's की जो डिमांड्स थी उसके ऊपर। इससे पहले मैं आपको वो दिखाई देता हूँ जो लाहौर रेजोल्यूशन है उसका टेक्स्ट मैं आपको दिखा देता हूँ, तो वो ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। Let me share the screen. Ji, let's see अगर वो स्क्रीन पे आ गया, बिल्कुल आ गया है। ये लाहौर रेजोल्यूशन का टेक्स्ट है, उसके ऊपर एक जस्टिस डॉक्टर मुनीर अहमद मुगल ने कमेंट्री लिखी है। वो कमेंट्री को तो हम लोग छोड़ देते हैं, हम लोग सीधा टेक्स्ट के ऊपर जाते हैं। ओके, तो ये है लाहौर रेजोल्यूशन का टेक्स्ट। चलिए इसको पढ़ते हैं थोड़ा सा, तो उससे फिर हम लोग कमेंट्री करने में आसानी होगी। तो वो कहते हैं यहाँ पे, बहुत छोटा सा है ये, लाइक पाँच छः लाइन्स है इसके अंदर में। तो while approving and endorsing the action taken by the council and the working committee of All India Muslim League as indicated in their resolutions dated 27th of August, 17th and 18th of September and 22nd of October 1939 and 3rd of February 1940. मोटा मोटा जो टाइमलाइन है वो बता रहे हैं। On this constitutional issue, the session of All India Muslim League emphatically reiterates that the scheme of federation embodied in the Government of India Act 1935 is totally unsuited to and unworkable in particular conditions of this country and is altogether unacceptable to the Muslim India. तो वो ये बात करें कि 1935 का गवर्नमेंट ऑफ india एक्ट है, उसके हिसाब जो से जो असेंबली वगैरह की बात की थी, असेंबली और सेंट्रल गवर्नमेंट का जो स्ट्रक्चर एस्टेब्लिश करने की बात की थी, वो स्ट्रक्चर और वो स्कीम ऑफ फेडरेशन हमको अनएक्सेप्टेबल है और हमारे साथ मुस्लिम्स ऑफ india को अनएक्सेप्टेबल है। तो वो ये मुस्लिम्स ऑफ india को रिप्रेजेंट करने की बात कह रहे हैं, जिसके लिए कोई मटेरियल एविडेंस था नहीं।
सेकंड, सेकंड पॉइंट है उनका, it further records its emphatic view that, uh, while the declaration dated the 18th of October 1939 made by the Viceroy on behalf of His Majesty Gov-, Majesty's government is reassuring that insofar as it declares that the policy and the plan on which the Government of India Act 1935 is based will be reconsidered in consultation with various parties, interests and communities in India. तो उन्होंने कहा कि हमें ये तो ठीक लग रहा है कि जो वाइसरॉय है उन्होंने हमें आश्वासन दे दिया है कि हम आपके साथ कंसल्टेशन करेंगे इसको इम्प्लीमेंट करने से पहले, लेकिन वो कह रहे हैं कि Muslim India will not be satisfied unless the whole constitutional plan is reconsidered de novo. यानी कि वो कह रहे हैं कि पूरा का पूरा, मतलब पूरे घर के बदल डालूँगा, पूरा का पूरा प्लान बदल डालो, तभी हम सेटिस्फाई होंगे। And that no revised plan should be acceptable to the Muslims unless it is framed with their approval and consent. कह रहे कोई भी अब नया प्लान बनेगा तो वो हमारी अप्रूवल और हमारी कंसेंट, हमारे वीटो के बिना वो अप्रूव नहीं हो सकता है हमें। एक तरह से वो वीटो मांग रहे हैं किसी भी तरह के प्लान के ऊपर। ठीक है जी। अब ये अपना तीसरा रिजोल्यूशन बता रहे हैं कि resolve that it is the considered view of the session of All India Muslim League that no constitutional plan would be workable in this country or acceptable to Muslims unless it is designed on the following basic principle, namely that अब वो बता रहे हैं कि किस चीज़ के बिना हम लोग एक्सेप्ट नहीं करेंगे, तो वो अपना प्रिंसिपल बता रहे हैं। Geographically contiguous units are demarcated into regions which should be so constituted with such territorial readjustment as may be necessary that the areas in which Muslims are numerically in majority, as in the northwestern and the eastern zones of India, should be grouped to constitute independent state in which the constituent unit shall be autonomous and sovereign. तो उनकी डिमांड ये है कि बेसिकली ऐसे एरियाज जहाँ पे मुस्लिम्स मेजॉरिटी में है, उसका क्लियर उन्होंने नाम लिया नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंस जो आज को Pakistan समझा माना जाता है जिसको, और ईस्टर्न जोन जहाँ पे बांग्लादेश वगैरह है, वो वाले हिस्सों में जहाँ मुस्लिम मेजॉरिटी में है उनको वहाँ पे प्रोविंसेस को ग्रुप किया जाए, उन इलाकों में जहाँ मुस्लिम न्यूमेरिकली मेजॉरिटी में उनको ग्रुप किया जाए और उनको एक तरह से सॉवरेनिटी दी जाए कि वो ऑटोनॉमस तरीके से इंडिपेंडेंट स्टेट की तरह रह सकें। देखिए अब तक के वर्ड Pakistan नहीं आया, लेकिन जिस तरह से जा रही है बात कि ऑटोनॉमस और सॉवरिन होने की बात की जा रही है, इवन अगर हम लोग फेडरेशन का भी एग्जांपल ले लें तो उस फ्रेमवर्क में भी फेडरेशन की डेफिनेशन में जो स्टेट्स होती है उसमें ये तो फिट नहीं होता है जो ये डिमांड कर रहे हैं कि इंडिपेंडेंट स्टेट जो ऑटोनॉमस और सॉवरिन होंगी। तो एटलीस्ट ये फेडरेशन से तो एक स्टेप आगे बढ़ चुके हैं।
अब ये जो अगला पैराग्राफ है बहुत ही पुअरली रिटन है ये, उसमें एक ही स्टेटमेंट को वो दो बार कह रहे हैं और मुझे भी पढ़ने में पहले समझने में दिक्कत हुई क्या लिख रहे हैं, फिर मैंने पढ़ा तो मेरे को पता चला। अब ये डिमांड कर रहे हैं that they demand that effective and mandatory safeguards should be specifically provided in the constitution for minorities in these units and these regions for the protection of their regional, religious, cultural, economic, political, administrative and other rights and interest in consultation with them. तो इन रीजन्स में जहाँ मुस्लिम मेजोरिटीज में हैं वहाँ पे स्पेसिफिक सेफगार्ड्स वगैरह प्रोवाइड किए जाएँ और उनके जो ये हैं, जो उनके फ्रीडम्स वगैरह उनकी डिमांड की जाए। साथ ही साथ जहाँ पे मुस्लिम माइनॉरिटीज़ में है, जिन इलाकों में मुस्लिम माइनॉरिटी में, उन्होंने भी यहाँ पे भी वही राइट्स की डिमांड की है। तो बेसिक आइडिया ये है कि वो प्रोविंसेस जहाँ मुस्लिम मेजॉरिटी में है वहाँ पे वो ये एक तरह का वादा कर रहे हैं कि ऐसे राइट्स वगैरह बनाए जाए कि आपके इलाके में जो माइनॉरिटी है वो रहेंगी सिक्योर, और सिमिलरली ये डिमांड करें कि जहाँ मुस्लिम माइनॉरिटी में है बाकी पार्ट्स ऑफ india में वहाँ पे भी यही सेफगार्ड्स मुस्लिम को दिए जाएं। ठीक है जी, ये अब इम्पोर्टेंट हो जाता है। This session further authorizes the working committee to frame a scheme of constitution in accordance with these basic principles, providing from the uh, providing for the assumption finally by the respective regions of all powers such as defense, external affairs, communications, customs and other such matters as may be necessary. तो ये कह रहे हैं कि ऐसी जगह पे जो इंडिपेंडेंट सॉवरिन ऑटोनॉमस स्टेट होगी वहाँ पे वो अपना कॉन्स्टिट्यूशन बना पाएंगे और जिसके अंदर उनको सारी पावर्स जैसे डिफेंस है, एक्सटर्नल अफेयर्स, कम्युनिकेशन का, कस्टम्स और और जो कुछ भी ज़रूरी हो। तो बेसिकली आप एक नेशन ही मांग रहे हो इन प्रिंसिपल, जब ये सारी चीज़ें डिफेंस, एक्सटर्नल अफेयर्स ये सब अपने लिए मांग रहे हो तो दबे लफ्ज़ों में आप अपने लिए एक नेशन ही मांग रहे हो। तो यहाँ पे इनका ख़त्म होता है ये। तो अब इसको डॉक्यूमेंट को रोक लेते हैं और थोड़ा सा ओपिनियन ले लेते हैं। जी आईसी साहब और कोहराम भाई, इस जो लाहौर रेजोल्यूशन है उसका मोटा मोटा आपको आइडिया तो पता चल गया ना?
हाँ सर, मैंने लिखा ना स्टेट विद इन स्टेट चाहिए उन्हें।
तो ये बात है। और वो जो स्टेट है वो है इंडिपेंडेंट पूरी तरह से।
उनको वेटिकन चाहिए सर।
<laughs> वो भी इटली के अंदर है ना।
यार आयो यार मैं एक जो है ना थोड़ा काम करते करते देख रहा हूँ, असल में सुन रहा हूँ, सॉरी
अच्छा अच्छा, कोई बात नहीं, ठीक है।
काम करते करते मैं सुन रहा हूँ। अभी देखा था ईमेल देखा तो तुम्हारा, फिर एकदम से अरे मैं बोला ये क्या, इसलिए मोबाइल फोन पर हूँ मैं, तो मैं एकदम से क्लिक करके आ गया मैं स्ट्रीम में।
ठीक है सर, कोई टेंशन नहीं, मैं IO के सपोर्ट में। आओ सर, मुझे एक चीज़ बताओ IO, अगर मैं फ्रॉम व्हाट आई अंडरस्टैंड, वो जो muslim league मांग रही थी, दे वर सेइंग कि जो, जो डोमिनेंट रीजन्स है, जो जैसे हैदराबाद हो गया एक, राइट, दूसरा आपका आई, आई डोंट थिंक लाहौर था उस टाइम, लाहौर वो, वो मोर कराची हो सकता था, अ, Pakistan मुस्लिम डोमिनेंट, तो इन एरियाज में वो क्या काइंड ऑफ अपना, अपना कॉन्स्टिट्यूशन चलाएंगे?
जी, जहाँ पे भी जिस एरिया में मुस्लिम न्यूमेरिकली मेजॉरिटी में है, वो ये डिमांड कर रहे हैं कि अपना कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए।
हाँ हाँ, वो बांग्लादेश वाला इलाका जो हो गया, वेस्ट बंगाल,
नहीं, वो कॉन्स्टिट्यूशन मीन्स आप वो ये बोल दो शरिया लॉ बोल दो ना फिर।
वो उन्होंने पूरा स्पेसिफाई नहीं किया सर, वही मैं देख रहा था, उन्होंने
वो हाँ।
ये क्या स्पेसिफाई करने का क्या है अभी आप आपको यहाँ पर कि कॉन्स्टिट्यूशन थोड़ी चलाएंगे वो।
थोड़ा वेग छोड़ दिया। आ- IO से पूछता हूँ मैं, IO उन्होंने स्पेसिफाई नहीं किया ना पूरा कि क्या होगा। उन्होंने कहा कि
हाँ, तो इन दबे लफ्जों की वजह से उनको थोड़ा-सा चैरिटी मिल जाती है हिस्टोरियंस की तरफ से।
हाँ हाँ एग्जैक्टली, मैं भी वही देख रहा था, ये थोड़े
नहीं मगर मुस्लिम डोमिनेटेड एरिया में उनको ऑटोनॉमी देना यही है ना भाई, मतलब तो
जी, हिस्ट्री हमें यही सिखाती है कि इवेंचुअली शरिया टाइप चीजें आ जाती हैं।
हाँ वो
शरिया ही आएंगी ना इवेंचुअली। क्या मतलब ये तो मतलब यही बोलो कि शरिया ही आना था, क्योंकि ये तो बोल नहीं सकते आप कि वहां पे थोड़ी कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे, और वो कॉन्स्टिट्यूशन भी बनेगा तो जिस तरीके का बनेगा बहुत ही मजहबी कॉन्स्टिट्यूशन बनेगा वो।
जी, अ, जो
मतलब वहाँ शरिया लॉ इम्प्लीमेंट होगा, रस गुस्ताखे रसूल सरतन से जुदा वो सब होता था आज।
उस टाइम नहीं होता था सर ये ये आई थिंक ये खादिम रिजवी की देन है।
बिल्कुल, बिल्कुल। अब जो भी हो वो उसको पढ़ेंगे, डॉक्टर इश्तियाक अहमद की है Pakistan के ऊपर बुक्स, उसको जब पढ़ेंगे तो उसमें और
हाँ हाँ चलिए सर।
हाँ हाँ,
अच्छे से क्लियर हो जाएगा वो।
इश्तियाक अहमद का सही है।
और एक दो इनके स्टेटमेंट दिखा देता हूँ साथ में, कमेंट्री है इसके ऊपर उसी डॉक्यूमेंट में। लेट्स सी, ये एक स्टेटमेंट है जो इसमें सोर्स जो दिया है उसमें लिखा है कि ये डॉन जो है, डेली डॉन कराची का प-, पब्लिश हुआ था 1947 में, और उसमें कहा जाता है कि ये रिमार्क है कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का, जब वो पटेल के एक्यूजेशन का रिस्पॉन्ड कर रहे थे। तो चलिए वो पढ़ लेते हैं इस स्टेटमेंट को। ये 1947 का है, जब इनको शायद मोटा-मोटा मिल गया था जो चाहते थे। तो the demand of Pakistan was based on the right of self determination which is the birth right of Musalmans and it is not and can not be a justiciable issue.
माने कि ये निगोशिए निगोशिएशन का मुद्दा ही नहीं है, ये धर्म मतलब जीवन जन्म सिद्ध अधिकार है। ठीक है जी, बिल्कुल। Any intelligent man would understand that the right of self-determination is an inalienable right of a nation and that the recognition of the sovereignty of the people of that nation by a democratic process. Okay, ठीक है जी, बढ़िया है। And it cannot be made to the subject of vote of two nations, Hindus and Muslims. तो ये उनका स्टेटमेंट है। अब इससे हम लोग काफ़ी सारे मतलब निकाल सकते हैं, लेकिन ये इनका स्टेटमेंट है। और एक मज़ेदार चीज़ अब देखते हैं नीचे। अब ये कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को लेजिस्लेटर्स लीग लेजिस्लेटर को एक कन्वेंशन 1946 में अप्रैल में ये स्टेटमेंट दे रहे हैं। अब मज़ेदार स्टेटमेंट है। अब इसमें इन्वोक कर रहे हैं वो, God is with us because our cause is righteous and our demand is just to both Hindus and Muslim inhabiting this great subcontinent. Let us march forward and complete with march forward with complete unity amongst ourselves as the disciplined soldiers of Pakistan. You have shown to the world that we are united nations and that we mean business. ठीक है जी, तो ये उसके बारे में हाँ, बाद में उनके पॉलिटिकल व्यूज थे। अब ये इससे हमें क्लियरली आइडिया तो लग रहा है कि मतलब जब ये चीज़ें प्रिंसिपल में अप्लाई होंगी तो आगे फ्यूचर क्या होगा। आइए अब हम डेक के ऊपर वापस चलते हैं। तो ये जो अधिवेशन था उनका लाहौर रिजोल्यूशन था, उसके ऊपर हमने देख लिया कि उसका टेक्स्ट क्या था। अब यहाँ पे देखते हैं सीपीआई इसके बारे में क्या कहता है। तो यहाँ से शुरू करते हैं। सीपीआई कह रहा है the conception of India's unity was never a static one. ठीक है जी, it's a living and growing reality which is developed within its womb a host of individual nationalities which lived together on the Indian soil through centuries and are now waking to a new consciousness. ये word new consciousness, false consciousness कुछ याद आया डायलेक्टिकल मटीरियलिज्म के अंदर? वहां से आ रहा है ये वर्ड। <clears throat> और ये कह रहे हैं कि india के अंदर वन नेशनैलिटी या वन स्ट्रैंड नहीं है नेशनैलिटी की, डिफरेंट इंडिविजुअल नेशनैलिटीज हैं। india की हिस्ट्री में डिफरेंट नेशनैलिटीज हैं जो अब एक नया कॉन्शियसनेस के अंदर जाग रहे हैं। बढ़िया जी, तो ये इनका स्टेटमेंट है। और इस, इसको मतलब लोगों को मैं मार्क कर रहा हूँ कि इसको केयरफुली पढ़ें, क्योंकि ये कभी भी एक्सेप्ट नहीं करेंगे आगे जाके कि India ever was a one country, India is ever a one civilization. वो हमेशा बांटते हुए नजर आएंगे आपको। ये शुरू में मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, ये बार बार आएगा ये पॉइंट। तो अब ये कहते हैं कि unequal economic development leads to friction and conflicts between communities and different national units. जो इन्होंने टर्मिनोलॉजी सेट कर दी है तब इसी के अंदर ही रहेंगे कि डिफरेंट नेशनल यूनिट्स ही कहेंगे वो लोगों को।
Communities और डिफरेंट नेशनल यूनिट्स। नेशनल यूनिट उनके लिए है ग्रुप ऑफ पीपल, तो यहाँ से इनका आता है कॉन्सेप्ट। जबकि टेक्निकली अगर डायलेक्टिकल मटीरियल में, मटीरियलिज्म के अंदर जाएंगे तो वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ दो ग्रुप्स हैं, दो क्लासेस हैं, राइट। लेकिन इन्होंने यहाँ पे, अ, जो हॉरिजॉन्टल फ्रेमवर्क है जो मैंने बात की थी, जो टिपिकली उसमें मिलता नहीं है कि लेट्स से अगर कोई सप्रेस्ड क्लास भी है तो उसके अंदर भी इन्होंने डिवीजन बना लिए हैं। बढ़िया। तो ये बता रहे हैं कि friction and conflicts between communities and different national units, the growing sweep of the All India People's Movement, जो nationalist movement है उसकी बात करें, tends to unite these communities and national units into one national united front for freedom. बहुत अच्छा है। ये सब वर्ड्स जो हैं इसको आप ध्यान में रखिएगा। ये one united national front for जो फ्रीडम है वो बोल्शेविक क्रांति की तरफ आइडिया देता है, आपको इंडिकेट करता है, और ये नैरेटिव में आपको आगे जाके मिलेगा। But imperialism deliberately promotes and fosters separatist tendencies to disrupt and paralyze the unity of national forces which is advancing towards freedom. तो वो कह रहे हैं कि जो इंपीरियलिस्ट हैं वो सेपरेटिस्ट टेंडेंसीज को प्रमोट करते हैं, जो national movement है उसको रोकने की कोशिश करते हैं। नेशनल मूवमेंट क्या है? एक तरह का रिवॉल्यूशन जिसमें समाज का सारा सर्वहारा वर्ग एक हो जाएगा, जो प्रोलेटेरिएट एक हो जाएगा और जो इंपीरियलिस्ट फोर्सेस हैं उनको उखाड़ फेंकेगा। बहुत बढ़िया जी। अभी इनका ये जो नैरेटिव है कि एक वन नेशन नहीं है और इंडिविजुअल नेशनलिटीज हैं, ये क्या खुद सेपरेटिज्म नहीं है जिसके लिए वो इंपीरियलिज्म को ये ठहरा रहे हैं जिम्मेदार? चलिए हम मान भी लेते हैं कि ब्रिटिश लोगों की पॉलिसी थी कि फूट डालो और राज करो, लेकिन क्या ये लोग जिस चीज़ का उनके ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं वो खुद ये प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं इन आइडियाज़ थ्योरीज में? हिस्टोरिकली तो ये प्रूवन है इनके एक्शन से, लेकिन यहाँ तो वो थ्योरी में ही इसी बात पे कह रहे हैं कि वी आर ऑल्सो सपोर्टिंग एक तरह का सेपरेटिज्म। तो यहाँ पे दोगलापन सिर्फ और सिर्फ आइडियाज पे ही आपको दिख जाता है, वर्ड्स के अंदर ही दिख जाता है। तो आगे जाके तो कहना ही क्या। तो अब ये इनका एक्सियम है कि बीइंग प्रोलेटेरिएट जो है, being proletariat under oppression they will all come together, जिसको मैं दर्द का रिश्ता कह रहा हूँ। और ये, ये एजम्पशन कर रहे हैं कि इंपीरियलिज्म जो है वो सेपरेटिज्म को ब्रीड करता है। ठीक है जी। ब्रिटिश के केस में ये सही हो सकता है कि वो सेपरेटिज्म को ब्रीड करता है क्योंकि एक दूसरे से लड़ा के आप राज आसानी से कर सकते हो। लेकिन पहला वाला जो है कि ये जो प्रोलेटेरिएट है वो एक साथ आ जाएगा हमेशा, वो नॉट ऑलवेज द ट्रूथ।
अब वो कह रहे हैं कि नेशनल ये कांग्रेस के ऊपर थोड़ा सा टॉन्ट मार रहे हैं, आघात कर रहे हैं, उसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं और ये कहते हैं कि वो इंपीरियलिस्ट फोर्सेस के हाथ में आ गए हैं वो लोग, और ये जो हमने कहानी बताई है उसको वो समझ नहीं पा रहे हैं, और वो ये जो है multinational pattern of national unity जो डेवलप हो रहा है वो देख नहीं पा रहे हैं।
खिलौना आ जाएगा कम से कम, मगर लेने पड़ेंगे वो अलग बात है।
He might be on the other stream, Sachwala ji.
किसका है वही?
देखिए ज़रा ऑडियंस हमारी क्या कह रही है। ऑडियंस एनी क्वेश्चन?
हाँ ऑडियंस के कुछ ले लो क्वेश्चंस अगर कोई है तो।
जी फ्लाइंग कुकड़ है, उसने डिलीट कर दी मैसेज।
अरे हेल ह्यूमैनिटी भी है ना, हेल ह्यूमैनिटी नहीं लिख सकते।
कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है हेल ह्यूमैनिटी? उसको तो लिंक दिया है डायरेक्ट आने के लिए।
अरे मतलब हाँ डायरेक्ट आने का आ सकता है क्या हेल ह्यूमैनिटी?
हाँ बिल्कुल, उसको वो उसमें ओरिजिनल मिल में है वो। One second let me check. हाँ हाँ है, बिल्कुल है सर, बिल्कुल है, बिल्कुल है।
हाँ प्राइवेट चैट में था तो ले लेना था यार उसको। अरे तुम नहीं ले सकते क्या?
मुझे नहीं, अरे है वो, हाँ मैंने अभी देखा। सॉरी, हम पर मैं नहीं ले सकता ना, वो IO ले सकता है। IO वो हेल ह्यूमैनिटी को भी ले ले भाई।
हाँ।
मैंने प्राइवेट चैट देखी ही नहीं। सॉरी भाई।
हाँ हाँ हेल ह्यूमैनिटी आया भाई, हेल ह्यूमैनिटी।
हाँ आया हुआ, आया हुआ, आया हुआ। हाँ तीन मिनट पहले ही आया था।
जी जी, हेल ह्यूमैनिटी भी आ गए।
हम्म।
नमस्ते।
स्वागत है, स्वागत है।
चलो नो डिस्टर्ब। IO, before you start एक uh, वो सजेशन है आफ्टर द स्ट्रीम, जो अगर आपको ऐसे पेजेस मिलते हैं ना which is not text friendly, if you have access to OneNote, उस पर कॉपी कर दो ये इमेजेस और राइट क्लिक कर दो, कन्वर्ट टू टेक्स्ट, वो कर देता है। So that will save you some time.
वो तो Samsung का फ़ोन वगैरह से भी अगर फ़ोटो खींच लें तो उसमें भी जैसे हो जाता है। एप्पल से भी कर सकते हैं I think.
अच्छा वो सैमसंग का तो नहीं नहीं वो वन नोट तो होता ही है ना सबके पास आजकल, क्योंकि वो होता है, वो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस होता है तो उसमें वन नोट बाय डिफॉल्ट होता है। क्वाइट पावरफुल एक्चुअली।
हाँ जी।
अब मैं बैक स्ट्रीम में दिखा दूंगा उसका पावर बाद में। चलो सर।
ओके सर, आप बैक स्ट्रीम कर लीजिए हमें।
हाँ हाँ हम हम सबको बैक, हम दोनों को कर देंगे।
अच्छा ओके, चलिए।
खालिद भट्ट साहब को रखे रहता हूँ कि जस्ट इन केस अगर बिजली वगैरह गुल हो जाती है तो वो संभाल लेंगे मोर्चा।
नो प्रॉब्लम। नहीं नहीं, इसको भी रख लो, पर हमारी फोटोज नहीं आनी चाहिए जब आप वो बड़ा वाला करते हो ना सर।
हाँ वो तो मोड में चलाऊँगा मैं, सिनेमा लेआउट मोड में चलाऊँगा तो हाँ उनको भी ऐड कर लेता हूँ, राम भाई सबको ऐड कर लेता हूँ, तो जस्ट इन केस
हाँ वो वो हेल ह्यूमैनिटी को भी कर दो। हाँ ठीक है सर, इसको भी ऐड कर दो
नहीं, किसी, किसी को भी वो अगर एक्सेस दे दोगे ना तो बेटर होगा, क्योंकि वो कम से कम ले सकेंगे, निकाल सकेंगे, वो हाईलाइट कर सकेंगे comments.
एंगेज रहेगा। हाँ वो
Sir. After this stream वो हम कर लेंगे बैक स्ट्रीम पे, आज तो इसको
खालिद भट्ट को मत करो, खालिद भट्ट को मत करो,
कर लेंगे।
नहीं नहीं मेरे को चाहिए भी नहीं सर, मेरे को नहीं चाहिए एक्सेस।
ये कश्मीरी से कश्मीरी सेपरेटिस्ट को नहीं रखते हम लोग ऐसा।
<laughs>
कश्मीरी सेपरेटिस्ट को हम लोग
ऊपर से आप
बिफोर यू
नहीं देते हैं।
ऊपर से आप क्या जानते हैं?
स्टार्ट कोराब भाई, मेरे को आजकल हर स्ट्रीम में लोग हेलो के भी बोलते रहते हैं। <laughs> फेमस कर दिया अपने नाम।
तो चलिए हम सिनेमा मोड में चले जाते हैं। ये रहा। तो यहाँ पर थे हम लोग कि जो आइडिया था कांग्रेस को क्रिटिसाइज करने का, उनका यही था कि आप different nationalist national strands, different identities को पहचान नहीं पा रहे हो, अपना वन नेशन का नैरेटिव चला रहे हो। ये इस चीज़ के लोग क्रिटिसाइज कर रहे थे कांग्रेस को। आइए देखते हैं और आगे। और वो अब डिमांड कर रहे हैं कांग्रेस को कि यू हैव अ रिस्पॉन्सिबिलिटी कि आप जो है ये सारी जो डिफरेंट नेशनलिटीज़ हैं उनको यूनाइट कीजिए, और उसके लिए you have to accept Muslim League terms. क्या एक्सेप्ट muslim league टर्म्स हैं? कि you have to accept their Lahore declaration की डिमांड, जिसके अंदर में बेसिकली इंडिपेंडेंट स्टेट जैसी बनाने की डिमांड थी। और उनकी टर्म्स ये पढ़ लेता हूँ, उनका स्टेटमेंट बड़ा इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट है। Thus, the National Congress has so far failed to discharge its historic responsibility of coming forward as the unifier of the country on the basis of program guaranteeing self-determination. Keyword है self-determination, equality and freedom from the from oppression to every individual nationality. Operating word है यहाँ पे individual nationality in free India. The guaranteeing of autonomous state existence. Keyword है autonomous state existence with the right of political separation. Keyword है right of political separation to individual nationalities. Again, individual nationalities having their own territorial units, own territorial units to which they are bound by history, having a common language, culture, economic life and psychological makeup. Keyword है psychological makeup. उम्मा की तरफ इंडिकेट हो रहा है। Can never lead to a vivisection of the motherland. अगर ये आप एक्सेप्ट कर लेते हो कि बेसिकली कि ऐसी डिमांड्स कि हर इंडिविजुअल नेशनलिटी जिसको communist कह रहे हैं उसको आप एक तरह की सेल्फ स्टेट दे दो, सेल्फ गवर्निंग ऑटोनोमस स्टेट दे दो, उनको राइट टू सिसेशन दे दो कि वो आपके यूनियन से अलग हो सकते हैं, तो उसके बेसिस पे मदरलैंड कभी भी डिवाइड नहीं होगा। ये इनका दावा है।
और ये कह रहे हैं कि आप muslim league की डिमांड एक्सेप्ट कर लीजिए। अब इस लॉजिक को किस तरह से डाइसेक्ट करें और किसी भी तरह से मतलब ये करें कि ये मुझे समझ में नहीं आता कि कैसे मदरलैंड का वीवी सेक्शन नहीं होगा। तो ये है इनका स्टेटमेंट और इसमें बड़े-बड़े वादे इन्होंने कर दिए हैं। ठीक है जी, और आगे बढ़ते हैं और ये पार्ट हमें थोड़ा सा केयरफुली पढ़ना होगा। सो वो ऐसी स्टेट्स के बारे में बात कर रहे हैं जो इंडिविजुअल नेशनलिटी से बनी है, तो they will have the right to secede if they so desire. तो राइट ऑफ सेसेशन की बात कर रहे हैं, right to leave the union की बात कर रहे हैं। But it must be borne in mind that the recognition of the right to nationalities to, to separation is the recognition of their equality and freedom from oppression in a free India. तो वो ये कह रहे हैं कि अगर आप उनको ये राइट दे देते हो कि वो सिसीड कर सकते हैं, तो आप एक तरह से उनकी फ्रीडम को रिकॉग्नाइज कर, कर रहे हो। ठीक है, बिल्कुल। This would lay the basis not for separation but for a joint fight that for freedom against the aggressor and for the creation of an Indian Union based on voluntary cooperation of free nationalities. तो कह रहे हैं कि अगर आप उनके राइट्स को मान लेते हो और उनको सेसेशन का राइट भी दे देते हो तो वो आपके साथ अलग नहीं होंगे, वो आपके साथ मिलकर ऑपरेसर्स के अगेंस्ट लड़ेंगे और एक यूनियन का हिस्सा बनेंगे जो इक्वालिटी के बेसिस पे बनेगा और वो वॉलेंटरी कोऑपरेशन के बेसिस पे बनेगा। ठीक है जी, अगर ये सरदार पटेल ने ये स्टेटमेंट मान लिया होता तो भारत आज भी पाँच सौ हिस्सों में बटा हुआ होता। तो मतलब स्टेट क्राफ्ट जैसी चीज़ें तो दूर से ही निकल गई हैं। और बड़े-बड़े कांग्रेस को प्रवचन दिए जा रहे हैं कि यूनिटी बनाएंगे ऐ-, ऐसे स्टेप्स लेके। खैर, अब और एक नीचे का पढ़ लेते हैं स्टेटमेंट। तो ये कह रहे हैं, where, wherever people of Muslim faith living together in a territorial unit form a nationality in the sense defined above, indicating towards Ummah. ठीक है, they certainly have the right to autonomous state existence just like any other nationalities in India. ठीक है जी, उनको राइट टू सेपरेट एग्जिस्टेंस है just like any other nationalities. अब ये, ये थोड़ा सा और ज्यादा खतरनाक कर रहे हैं इशू को, like the Andhras, Kannadis, Marathis, Bengalis etcetera. तो नॉट ओनली मतलब मुस्लिम को सेपरेट स्टेट दिए जाए, बल्कि इनको भी सेपरेट स्टेट दिया जाए इस लॉजिक से, या राइट टू सेसेशन इनको भी दिया जाए। Wherever they are interspersed, Muslim minorities within the other autonomous states, their rights regarding culture, education and language would be guaranteed. ये लैंग-, ये जो लैंग्वेज है टेक्स्ट की, वो हम लोगों ने लाहौर अधिवेशन के, अ, जो रेजोल्यूशन था उससे पढ़ी थी। Such a position would fully satisfy the demands of the awakened Muslim masses and guarantee them that they would cooperate.
तो ये जो है ये स्टेटमेंट है इनका। अब आज की डेट में कौन सा ऐसा व्यक्ति है भारत के अंदर रहने वाला जो इस तरह की चीज़ों से एग्री करेगा? Obviously there are some people जो ब्रेन वॉश्ड रहते हैं और वो कहाँ पाए जाते हैं, किस यूनिवर्सिटी में पाए जाते हैं, किन यूनिवर्सिटीज़ में पाए जाते हैं, वो सभी जानते हैं। लेकिन नॉर्मल इंडिविजुअल से किसी से भी पूछोगे तो अगर ये कहा जाएगा कि आपको कि बेसिकली आप अगर आंध्रा में रहते हो तो you have a distinct identity और you can secede from India, तो they will not accept it. और ये मज़े से अपना ये कह रहे हैं इस समय पे, ठीक है जी। तो ये सीड्स फॉर सेपरेटिज्म डालने की कोशिश कर रहे थे और इसीलिए जो जो ये चलता है राइट विंग की तरफ से एक क्रास सा स्टेटमेंट है जो टुकड़े टुकड़े गैंग कहने वाला, उसके बीज जो है मुझे यहाँ दिखते हैं। आइए ये पढ़ते हैं अब हम लोग। तो out of this the joint effort of the united people of India, no separate Pakistan and no Hindustan can ever get ever rise, but a happy family of free and autonomous state of various nationalities united in an Indian Union. बहुत अच्छा, सारे इंडिपेंडेंट स्टेट्स रहेंगे और यूनाइटेड होंगे एक इंडियन यूनियन के अंदर। एक बात हमें ussr के अंदर क्या हुआ था जी? क्या ussr के अंदर राइट टू सेसेशन है? और अगर कागज पे है तो क्या वो इम्प्लीमेंट हुआ था stalin के राज में? क्योंकि ये एरा वही है जहाँ stalin मजे से अपना काम कर रहे हैं, जो हम आगे जाके अब देखेंगे। ये कहने की बातें बड़ी-बड़ी सुना देते हैं ये लोग, लेकिन ऑन पेपर जब इनको पता है कि ussr में क्या हो रहा है तो उसको छोड़ के अपना ये ज्ञान दे रहे हैं दूसरों को। अब ये कांग्रेस को फिर से क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि कांग्रेस जो है, कांग्रेस के लीडर श्री राजगोपालाचारी वो कह रहे हैं कि जो उनका कांग्रेस muslim league यूनिटी का है, वो ये कह रहे थे कि जो हम आ, muslim league की डिमांड को एक्सेप्ट करेंगे, लेकिन वो पॉलिटिकल एक्सपीडियंसी होगी, किसी समय की नज़ाकत के हिसाब से करेंगे। तो ये पोजीशन के ऊपर ये क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि हम इनसे अलग हैं इस पोजीशन से, हम हमारा मुद्दा ये पॉलिटिकल एक्सपीडियंसी का नहीं है, हम लोग उनकी जो जेन्युइन डिमांड है, we are recognising them as a nation, हम उसको एड्रेस कर रहे हैं। तो ये कोई पॉलिटिकल एक्सपीडियंसी का मुद्दा नहीं है, ये इन लोगों का कहना है। और ये कह रहे हैं कि ये ये जब हम रिकॉग्नाइज करेंगे तो ये एक ऑल राउंड यूनिटी को प्रमोट करेगा और इससे कोई डिसइंटीग्रेशन नहीं होगा। तो ये इनकी बात कर रहे हैं। बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। अब ये गांधी जी के ऊपर थोड़ा सा कटाक्ष कर रहे हैं ये लोग, और गांधी जी के ऊपर स्ट्रॉमैन बना रहे हैं।
तो देखते हैं, Gandhi ji says that the unity of indivisibility of India is an article of faith with him. How does he defend this art, this article of faith of his? How does he propose to fight Pakistan? By ignoring the just demand that is behind it, by denying to the Muslim nationalities the right of autonomous state existence. This will lead only to further bitterness and conflict. ये, ये कह रहे हैं गांधी जी को। अब ये स्ट्रॉमैन ये है कि हम सबको पता है कि india की कंटिन्यूअस हिस्ट्री है, तो ये गांधी जी को पकड़ के किसके ऊपर, हमारे ऊपर ये कर रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं कि आप अगर ये मानते हो या आज आप ये एक्चुअली फैक्ट से जानते हो कि india की एक कंटिन्यूअस हिस्ट्री है, एक यूनिटी है india की, तो क्या ये आपका आर्टिकल ऑफ फेथ है और कैसे आप डिफेंड करोगे? भाई हम डिफेंड कर सकते हैं, तो गांधी जी को स्ट्रॉमैन बना के हमारे ऊपर क्यों पेल रहे हो भाई? हाँ, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है तुषार, जो आपने रेज किया है कि wouldn't this attitude promote xenophobia. मैं शो कर देता हूँ। अगर आप ये, हाँ, इंडिविजुअल जो इंडिविजुअल स्टेट्स बेस्ड ऑन कोई डिफरेंट आइडेंटिटीज अगर आप ऑटोनॉमस स्टेट बना देते हो तो जीनोफोबिया फैलेगा ही फैलेगा। एक वाले दूसरे के साथ कनेक्ट नहीं करेंगे, दूसरे वाले तीसरे के साथ कनेक्ट नहीं करेंगे। और अगर फिर जीनोफोबिया को दबाना है तो आपको ऑटोक्रेसी लानी पड़ेगी, stalin राज लाना पड़ेगा दबाने के लिए। तो ये है ऑब्वियस सी बात, ये ऑब्वियस फ्लॉ सबको दिख जाएगा, किसी को भी दिख सकता है। अब पता नहीं कि लोगों ने इनको क्रिटिसाइज क्यों नहीं किया सही तरीके से, लेकिन ये डॉक्यूमेंट अब तो पब्लिक डोमेन में है, अब देखें और फैलाएँ सबको। और भी प्रॉब्लम है इसके अंदर में, अगर आप इस तरह की नेशनैलिटीज बना देते हो, सेपरेट इंडिपेंडेंट स्टेट बना देते हो, भैया रोजगार कैसे मिलेगा? ज़्यादातर नाइन्टीज़ के बाद में जो जॉब ग्रोथ हुई है वो लोग माइग्रेंट लेबरर्स की वजह से हुई है। लोग माइग्रेशन कर करके इधर से उधर जा रहे हैं, उसकी वजह से रोजगार बन रहा है। जब आप लोगों को लॉक कर दोगे एक रीजन में जहाँ दूसरे रीजन वाले आके धंधा नहीं कर सकते, जॉब्स नहीं कर सकते, तो वो रीजन जो, जो जहाँ पे जॉब्स बन रही है वो भी नुकसान में रहेगा, और वो रीजन जहाँ से लोग आना चाहते हैं वो भी नुकसान में रहेगा। दोनों का नुकसान है। ऐसी सैकड़ों प्रॉब्लम्स है जो इस आर्गुमेंट से पैदा होती हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ ये अपने आइडियोलॉजी के नशे में पता नहीं क्या-क्या लिख जा रहे हैं। हाँ बिल्कुल ये वैलिड पॉइंट है आ, कि ये घेटोज क्रिएट कर देगा। ये बिल्कुल सही पॉइंट है कि this will create ghettos.
क्या ये वही कर रहे हैं। और इसके अंदर ऑब्वियसली फिर वायलेंस की पोटेंशियल भी बनेगी कि अगर आपके स्टेट में कोई दूसरे स्टेट की माइनॉरिटी है तो उसके अगेंस्ट वायलेंस होगा। There are no ways to go about it. फिर ये सारे कॉन्फ्लिक्ट्स वगैरह तो होंगे ही होंगे। तो ये लोग बड़ा मतलब क्या लिख देते हैं और उसके आगे पीछे कुछ सोचना नहीं है। एटलीस्ट हमारे पास हिस्ट्री है तो we know कि how shit goes. और एक मज़ेदार चीज़ एक ये कह रहे हैं आप, The Congress recognizes that people of every one of the individual nationalities which have lived together on the soil of India, developing their own individual nation. अब ये कांग्रेस रिकॉग्नाइजेस, कैसे कांग्रेस रिकॉग्नाइजेस, कहाँ स्टेटमेंट दिया है कांग्रेस ने ये पोजीशन की there are different individual nationalities जो india में रह के अपना इंडिविजुअल नेशन डेवलप कर रही हैं, कहाँ दिया है कांग्रेस ने स्टेटमेंट? मुझे तो नहीं मिला, ढूंढा मैंने लेकिन मुझे नहीं मिला। ये कहाँ से भी किसी को भी कुछ भी एट्रीब्यूट कर देंगे। अभी पहले गांधी जी को पकड़ लिया था इन्होंने फॉल्स नैरेटिव में, अभी ये कांग्रेस को पकड़ रहे हैं। चलिए और थोड़ा सा देखते हैं इसका, थोड़ा सा अगला पैराग्राफ देखते हैं। तो वही अब इंडिविजुअल ऑटोनॉमस स्टेट टेरिटरीज की बात कर रहे हैं, free member of the union होगा, उसमें राइट टू सेसेशन भी होगा, ये सारी चीज़ें बात कर रहे हैं। ये मुझे थोड़ा सा भी पेट्रियोटिज्म के साथ में प्रॉब्लम लगी। जो चीज़ ये कहना चाह रहे हैं वो एक तरह का पेट्रियोटिज्म है, जो जो बेसिकली क्लान से अब लॉयल्टी वाला जो सीन है वो वो है, और वो आपको इस तरह के फ्रेमवर्क में ले जाने का बहुत बड़ा रिस्क रखता है। तो वो मैं थोड़ा सा यहाँ पे इंडिकेट करना था। देखिए ये एक ही वर्ड को बार बार रिपीट कर रहे हैं, इंडिविजुअल नेशनलिटीज और इस तरह के काफ़ी कीवर्ड्स को। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। अब ये जो है इनका रेजोल्यूशन इन्होंने पास किया था communist party of india ने 19 सितंबर 1942 में, और उसको और कंफर्म किया था वो 1943 में, मई में। तो वो गौतम अधिकारी ने यहाँ पे डॉक्यूमेंट किया है इनका रेजोल्यूशन, जिसमें वो Pakistan की पोजीशन, सॉरी muslim league का जो लाहौर अधिवेशन में जो प्रपोजल था उसको ये जो रेजोल्यूशन था उसको ये सपोर्ट कर रहे हैं, उसका आर्गुमेंट भी बता रहे हैं कि for which reasons they they have supported. तो चलिए इनके आर्गुमेंट्स देख लेते हैं एक बार। तो वो कह रहे हैं कि every section of Indian people which has a contiguous territory as its homeland, common historical tradition, common language, cultural, psychological makeup, and common economic In, would be recognized as a distinct nationality with the right to exist as an autonomous state with the free with, within the free Indian Union or federation, and will have the right to secede from it if it may so arise, it may so desire. तो आइडिया यह है कि सब नेशनलिटीज बन सकती हैं, उनको इंडिपेंडेंट ऑटोनॉमस स्टेट्स दी जा सकती हैं और स्टेट्स के अंदर राइट टू सीसीड भी हो सकता है। खैर मनाइए कि उन्होंने ये वर्ड नहीं लिखा कि दो state will have every right to defend themselves, they will have an army, they will have the right to do their own diplomatic relationship with other countries, जो उस लाहौर अधिवेशन के उसमें देखा था हमने, वो स्टेटमेंट थैंकफुली इन्होंने यहाँ पे ये नहीं लिखा, लेकिन पॉइंट तो वही है, डायरेक्शन वही है। This means that the territories which are homelands of such nationalities and which today are split up by the artificial boundaries of the present British provinces and of the so-called Indian state would be reunited and restored the, to them in free India. ये वादा करें लोगों को कि आपके जो ब्रिटिश लोगों ने फॉल्स बाउंड्री स्टेट की बना दी उसको हटा के हम आपकी कम्युनिटी के हिसाब से, डिमांड्स के हिसाब से नई बाउंड्री बनाएंगे। Thus, free India of tomorrow would be a federation of union autonomous union of autonomous state of the various nationalities such as, note, Pathan, Western Punjabis, dominantly Muslims, Sikhs, Sindhis, Hindustanis, Hindustanis कौन है? We don't know. Rajasthanis, Gujaratis, Bengalis, Assamese, Biharis, Oriyas, Andhras, Tamil, Karnatakas, Maharashtrians, Keralas, etcetera. बिल्कुल जी, आप ये बना देंगे फिर वो माइग्रेशन, इकोनॉमिक माइग्रेशन वगैरह खत्म हो जाएगा, कम्युनल वायलेंस बढ़ेगा। और आगे बढ़ते हैं। अब ये इंडियन nationalist movement जो है उसका ये क्रिटिसिज्म कर रहे हैं अपने इस डॉक्यूमेंट के अंदर में। आईसी साहब का ये स्टेटमेंट है कि I think they wanted an early USA model. कुछ हद तक आप ये कह सकते हो, लेकिन जब once they decided to become a proper federation तो वहाँ पे फिर उन्होंने काफ़ी सारे अपने राइट कंसीड किया और फिर उन्होंने वॉर लड़ ली उसके ऊपर। वॉर लड़ने के बाद उन्होंने क्लियर कर दिया मामला कि भैया कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो एक्सेप्टेबल नहीं है और उसके कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा। तो ये है। अब ये तुषार कह रहे हैं कि well renowned people like Gandhi ji, Ambedkar, Bhagat Singh ji are clickbaits to capture and influence the mind of innocent people and promote their own agenda. Yes, particularly yes, Bhagat Singh को यूज़ करते हैं ये लोग। गांधी से तो उतना लगाव नहीं है इनका, लेकिन प्रोपेगेंडा के लिए कभी-कभी यूज़ कर लेते हैं। गांधी से पर्टिकुलरली हेट करते हैं ये लोग। अंबेडकर को कोशिश करते हैं ये लोग कि अपने साथ इंक्लूड कर ले, लेकिन वो भी उनको भी अच्छी तरह से एंडोर्स नहीं करते हैं ये लोग। पर yes, as a peace propaganda वो यूज़ करते हैं, तो उनकी आइडियोलॉजी पे काम करना नहीं चाहते हैं।
तो जो जेन्युइन रिस्पेक्ट है वो हमें दिखाई नहीं देगा इन भाइयों के पास। तो ये ये जो इंडियन नेशनलिज्म है उसको वो थ्री पीरियड में बांटते हैं मूवमेंट को, और एक नैरेटिव बताएंगे ये उसके अंदर में कि जो इंडियन नेशनलिज्म के अंदर में कैसे डिफरेंट ग्रुप्स जो आए हैं, एलिट्स आए हैं, उन्होंने अपना नैरेटिव चलाया, उसके बाद में फिर इकोनॉमिक ग्रोथ हुई तो दूसरे ग्रुप्स आ गए, फिर उसके बाद तीसरा जब इंडिपेंडेंट india जैसी बात होने लग गई तो वहाँ पे सारे ग्रुप आपस में झगड़ने लग गए। ये मोटा मोटा तीन स्टेजेस ही ये बांटते हैं इंडियन nationalist movement की। तो आइए वो देखते हैं। तो ये कहते हैं कि हमारा जो हिंदू मुस्लिम यूनिटी का क्वेश्चन है उसको देखने का नज़रिया हमारे इस क्रिटिक से आएगा, जिसके अंदर हम लोगों ने इस हिस्ट्री को देखा है इस नज़रिए से। तो आइए पहला पीरियड की वो बात कर रहे हैं। तो तो फर्स्ट पीरियड में जो था वो ये एक्सियम था सभी का कि India is one nation. Initial nationalist movement जो आप अठारह सौ अठारह सौ पचासी, एटीन एटी फाइव जहाँ कांग्रेस की शुरुआत हुई थी, वहाँ से आप मान सकते हो मोटा मोटा रफली, उससे थोड़ा पहले भी ले सकते हो, लेकिन वहाँ से मोटा मोटा हम लोग रफली मान लेते हैं कि वहाँ से शुरू होता है ये आइडिया कि इंडियन nationalist movement का, कि india is one nation ये आइडिया। और इस मूवमेंट को ड्राइव करने वाले जो लोग थे वो ज़्यादातर लिबरल्स थे, उनमें से काफ़ी सारे लोग वेस्टर्न एजुकेटेड भी थे और काफ़ी सारे लोग गरम दल जो था उसके मेंबर्स भी थे, जो पर्टिकुलरली नेशनलिज्म तो रखते ही रखते थे, साथ में वो सिविलाइजेशन स्ट्रैंड्स भी लाते थे उसके साथ में। लेकिन आइडिया सबका एक था कि india is one nation. और ये कह उनका आइडिया ये भी था कि difference between Hindus and Muslims is only one of religion, बाकी कोई खास फर्क नहीं है उनके बीच में, कि एक इलाके में जो हिंदू है जो मुस्लिम है उनके बीच में रिलीजन का फर्क हो, क्योंकि कल्चर सेम होता है उनका, रहना खाना वगैरह सेम रहता है। तो वो उनका आ, ये जो इनिशियल इंडिपेंडेंट nationalist movement के जो लिबरल्स लीडर्स थे उनका ये अंडरस्टैंडिंग थी, या ये कह रहे हैं marxist लोग कह रहे हैं कि उनका नैरेटिव था। अब वो कह रहे हैं कि जितना ज़्यादा जो ये लिबरल नैरेटिव की बात कर रहे हैं ये लोग, कि जब जितना ज़्यादा जो नेशनलिस्टिक टेंडेंसीज है वो बढ़ेंगी, ये जो division of religion between these two communities that will go away, ये उनका सोचना था, ऐसा कह रहे हैं। And then Hindu and Muslim will grow as one one communities. तो ये जो अर्ली लिबरल्स थे उनका ये आर्गुमेंट था। अब इस क्रिटिक में उन्होंने वन नेशन के कॉन्सेप्ट को क्रिटिसाइज करने की कोशिश की है। खैर अब ये कह रहे हैं इस पीरियड में प्रोपागेंडा जो था लिबरल्स का for the unity of people, वो ये था कि रिफॉर्म करेंगे हम लोग, रिफॉर्म करेंगे तो आपका जो जो प्रॉब्लम्स हैं पर्टिकुलरली रिलीजन जैसी चीज़ें हैं वो थोड़ी सी दूर हो जाएंगी वो प्रॉब्लम, और आप एक एक अच्छी प्रोग्रेसिव कम्युनिटी के तौर पे बढ़ के सामने आएंगे।
तो ये एडिक्वेट सॉल्यूशन मान लिया गया था इस प्रॉब्लम को, जो कम्युनल प्रॉब्लम है। ठीक है। अब उनका ये स्टेटमेंट सिंपल आर्गुमेंट वही था कि what is needed to solve the problem is national consciousness as far as the religion goes. अब इफेक्टिवली यही कह रहे हैं कि फॉल्स कॉन्शियसनेस वाली बात जो है ना कि डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म में कि जो नीचे वाले लोग होते हैं उनको ब्रेन वॉश कर दिया जाता है, वो उसी से थोड़ा सा इक्वेट करने की कोशिश कर रहे हैं। आगे बताएंगे कि जो नेशनल कॉन्शियसनेस था वो गलत बात है और वो फेल्ड नैरेटिव था। अब सेकंड पीरियड आ जाते हैं। तो सेकंड पीरियड जो है वो 1934 तक के चला था। अब इस पीरियड में nationalist movement में थोड़े से चेंजेस आते हैं, क्योंकि 1920 से 1930s के बीच में बहुत कम्युनल वायलेंस हुआ था। पर्टिकुलरली नॉर्थ में जब आर्य समाज एक्टिव था तो वहाँ पे होता था वायलेंस वगैरह। उत्तर प्रदेश में भी बहुत सारे दंगे हुए थे। साउथ में ये मोपला वायलेंस हो गया था उसके आसपास में, उस सीजन में। तो इस एरा में मतलब काफ़ी वायलेंस वगैरह हुआ था और हिंदू मुस्लिम प्रॉब्लम जो थी वो बढ़ रही थी। तो इस पीरियड में पर्टिकुलरली यहाँ पे दूसरे ग्रुप्स जो मालदार रिच वगैरह थे वो पावरफुल होने लग गए थे। उसका रीज़न ये ये देते हैं कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद इंडस्ट्रियलाइजेशन पे थोड़ा सा जोर दिया गया है, पर्टिकुलरली कॉलोनियल india के अंदर इंडस्ट्रियलाइजेशन पे जोर दिया गया ब्रिटिश एम्पायर की तौर से, और जो मालदार आसामी थे यहाँ के वो उस इंडस्ट्रियलाइजेशन का फ़ायदा पाके अमीर बन गए और वो ये चाह रहे थे कि हमें पॉलिटिकल प्रोसेस में हिस्सा मिले। तो एक ये ग्रुप आ गया सामने जो लिबरल्स के अथॉरिटी को चैलेंज कर रहा है nationalist movement में और उनके नैरेटिव को चैलेंज कर रहा है। और दूसरा ये कह रहे हैं कि जो सर्वहारा वर्ग था, किसान, कामगार और ये सब जो बाकी प्रोलेटेरिएट थे, ये जो पर्टिकुलरली यूनियन वर्कर्स जो थे शहरों में काम करने वाले लेबरर्स, वो यूनियन के अंदर थे, वो लोग भी जाग रहे थे और वो लोग भी चैलेंज कर रहे थे पर्टिकुलरली ये लिबरल नैरेटिव का कि रिफॉर्म करेंगे तो सब कुछ ठीक हो जाएगा, इस तरह की चीज़ें। तो ये दो ग्रुप हमें दिख रहे हैं कि जो पावर स्ट्रक्चर में अब पार्टिसिपेशन चाहते हैं और जो लिबरल्स का नैरेटिव था उसको पूरी तरह से मान नहीं रहे, इनका कहना है। अब जो है तीसरा पीरियड शुरू होता है। तो 1934 तक के ये चला था। तीसरा पीरियड 1934 के बाद अब आता है और यहाँ पे nationalist movement गांव तक पहुंच गया था।
साथ ही साथ ये कहते हैं कि जो फासिज्म जो है वो वर्ल्ड स्केल पे चल रहा था, उसकी वजह से जो ये था वर्ल्ड में इंपीरियलिज्म बढ़ रहा था। तो इंडिपेंडेंस की बात अब सामने आ जाती है सीधी सीधी। nationalist movement गांव-गांव तक पहुंच गया था और दुनिया में जो है इंपीरियलिज्म बढ़ रहा था, जिसकी वजह से नेशनल इंडिपेंडेंस का इशू अब फोरफ्रंट पे आ चुका है। मज़े की बात यह है कि वर्ल्ड इंपीरियलिज्म बढ़ने का हमारे नेशनल मूवमेंट से क्या नाता है, ये एटलीस्ट आप 1934 से 1940 के बीच में देख के तो नहीं कह सकते हो। हाँ, वर्ल्ड वॉर जब बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी 1942-43 के आसपास तक के, तब आप ये कह सकते हो कि बेसिकली ब्रिटिश जो थे उनका हाथ यहाँ पे कमज़ोर हो रहा था india पे, क्योंकि उनको वहाँ वॉर लड़नी थी और उनको यहाँ से आर्मी चाहिए थी, तो वो काफ़ी कुछ कंसीड करने को भी तैयार थे, तो वो यहाँ से छोड़ने के लिए तैयार है। लेकिन ये लॉजिक जो है इनका सेकंड लॉजिक कि सिर्फ और सिर्फ इंपीरियलिज्म बढ़ने से यहाँ इंडिपेंडेंस की डिमांड स्ट्रांग हो गई, ये मुझे तो नहीं जमा। मैं कहता हूँ कि इसके लिए दूसरे रीजंस थे, और ये पर्टिकुलरली अगर हम लोग कम्युनल प्रॉब्लम भी देखेंगे तो वो ये थे कि muslim league की जो डिमांड ऑफ कम्युनल अवार्ड जो 1917 में हुई थी और 1932 में उनको मिल भी गया था कि जो हमारे पर्टिकुलर जहाँ मुस्लिम कम्युनिटी डोमिनेंस में है वहाँ उनको इन अलग से इलेक्टोरल सीट्स दी जाए, एक तरह का रिजर्वेशन इन जो उस टाइम की पार्लियामेंट होती थी और स्टेट असेंबली होती थी वहाँ पर, वो वाली बात थी, वो बढ़ रही थी। तो अब ये है कि the problem of Hindu Muslim unity under the influence of these two factors simply comes on the agenda, ये कह रहे हैं वो। तो नैरेटिव ये चला रहे हैं कि हिंदू मुस्लिम यूनिटी जो है वो आज़ादी पाने के लिए सामने आ गई है, लेकिन अंडरलाइंग फैक्टर्स और भी बहुत सारे हो सकते हैं। खैर, इनकी ये कमेंट्री है, but in a new form वो कह रहे हैं। This time the demand for national movement no more becomes one for constitutional concessions but or for communal versus joint electorate, but for power. तो यहाँ पे अब डोमिनियन वगैरह की बात नहीं रही है या ऑटोनोमस स्टेट की बात नहीं रही, यहाँ सीधे इंडिपेंडेंस मांगी जा रही है वो। The war crisis poses sharply before the Indian people the problem of winning power. It is at this time that the Muslim League comes out with its demand for separate state or states for Muslims. तो ये कह रहे हैं कि इस स्टेट में इंडिपेंडेंस की उनका हाथ कमजोर हो रहा है, यही चल रहा है कि हिंदू मुस्लिम यूनिटी के बेसिस पे हम इंडिपेंडेंस लेंगे। अब ये है जो कम्युनल प्रॉब्लम है, जब अब तक के ये कह रहे हैं कि इग्नोर की जा रही थी, वो सामने आ जाती है। क्यों? क्योंकि muslim league खुल के अपने लिए मांग रहा है नेशन, और वो ये कह रहे हैं कि as a problem of growing nationalities, कि वो अपनी आइडेंटिटी एक अलग नेशन की तरह देख रहे हैं और वो यहाँ डिमांड कर रहे हैं, तो इसीलिए आप इसको अब इग्नोर नहीं कर सकते हो। तो ये इनका पॉइंट है यहाँ पर। तो हम तीन एराज मोटे-मोटे देख रहे हैं। अब ये paper जो है अगले कुछ पैराग्राफ में वो ये बात कर रहा था, इंडियन मिडिल क्लास लिबरल्स की बात कर रहा था, और ये एक इन्होंने खास चीज़ इन्होंने उनके ऊपर एक तरह का कटाक्ष किया, क्रिटिसिज्म किया कि india, उनका प्रोपेगेंडा ये था कि India should become like a Britain, और सोशल रिफॉर्म को फोकस किया गया, रिलीजियस डिफरेंसेस को साइड हटा गया कि ये तो ऐसे ही छोटा मोटा मुद्दा है, और वो पीछे हटा दिया गया। और ये चैलेंज जो है इंपीरियल चैलेंज, जो India is not a nation, उस नैरेटिव को बार बार उन्होंने चैलेंज किया गया। और वो चाहते थे कि जो nationalist movement के हिसाब से जो नेशन बने वो उनकी खुद की इमेज में बने, ये ऐसा चाहते हैं, वो क्रिटिसाइज कर रहे थे, क्योंकि इनका ये कहना है कि मिडिल क्लास लिबरल्स जो है वो पूरी सोसाइटी को रिप्रेजेंट नहीं करते, और अगर वो नेशन बना रहे हैं अपनी आइडेंटिटी पे तो वो इनकरेक्ट है। फेयर इनफ। चलिए अब ये वही कमेंट्री कर रहे हैं जो मैंने आपको पहले बता दिया था कि इंडस्ट्रियल जो था ट्वेंटीज़ में इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट वगैरह हुई थी, उसकी वजह से अलग अलग वर्क सामने आ गए थे, तो वो थी बात कह रहे थे। लेकिन यहाँ पे पर्टिकुलरली पैन इस्लामिज्म और खिलाफत की बात करते हैं, जो अगला मैंने हाईलाइट किया हिस्सा उसमें कि मुस्लिम मासेस वर राइलिंग अप और मिडिल ईस्ट की countries were rising against British imperialism and dismemberment of the old Turkish Empire by British imperialism stirs up Muslims throughout the world. तो वो खिलाफत और पैन इस्लामिज्म की बात कर रहे हैं। तो पह, पह, पिछले पेज में जो बात की थी इन्होंने कि muslim league आ गई अपना नैरेटिव लेके, हमारी डिफरेंट आइडेंटिटी है, उसके पीछे रीज़न बता रहे हैं कि एक तो थोड़ा सा अंदर ही अंदर वो कम्युनलिज्म हो रहा था, और दूसरे ग्रुप्स जो थे सोसाइटी के वो सामने आ गए थे इंडियन nationalist movement में, और साथ ही साथ ये जो खिलाफत वाला हिस्सा था उसकी वजह से muslim league को थोड़ी सी पावर मिल गई मोबिलाइज करने के लिए पॉलिटिकली। तो ये ये नैरेटिव मोटा मोटा बता रहे हैं।
आ, ये लोड नहीं हो रहा है क्या इमेज? कोई बता सकता है?
नहीं वही है वो तेरा वो critique of liberal Indian nationalist वाला पेज ही है मेरे पास। न्यू पेज तो कुछ नहीं आया।
विजिबल है ना इमेजेस जो डेक के अंदर है?
हाँ नहीं इमेज तो नहीं है मतलब टेक्स्ट है वो टेक्स्ट वाली इमेज बोल रहा है क्या?
हाँ हाँ वही वही स्क्रीनशॉट्स जो है।
हाँ हाँ वो तो है।
ओके ओके ठीक है, क्योंकि हेल ह्यूमैनिटी को शायद दिखी नहीं।
हाँ वो तो है। ये वाला बोल रहा है ना in nineteen twenty to twenty one the हाँ वो है।
हाँ हाँ बहुत बढ़िया। यहाँ तक आई थिंक हम लोगों को तीन स्टेजेस वगैरह मोटी मोटी इनके हिसाब से जो थी वो क्लियर हो गई, और उनका ये क्रिटिसिज्म है कि मिडिल क्लास वाले अपनी इमेज में नेशन बनाना चाहते थे, और ये ये भी कहते हैं कि ये जो नेशन बनाना चाहते थे उसकी इंस्पिरेशन उन्होंने ब्रिटिश एम्पायर से ली थी कि हम इनकी तरह का नेशन बनाएंगे। वो ये भी क्रिटिसाइज करते हैं उनको। पैन इस्लामिज्म के बारे में हम सभी को पता है मोटा मोटा, ये पहले भी मैंने कवर किया है, तो जो फ्यूचर में इसे देखेंगे वो पॉज करके इसको पढ़ लें। ये हमने इसके ऊपर बारे में पहले भी बात की थी। और ये थ्री पीरियड्स थ्री अप्रोचेज में अगला हिस्सा कि हिंदू मुस्लिम अलायंस जो पर्टिकुलरली खिलाफत मूवमेंट के और स्वराजी इनके बीच में हुआ था, वो सिर्फ और सिर्फ फर्जी अलायंस था, ये कहते हैं। The unity thus achieved had no solid foundation in the masses and therefore collapsed as soon as the struggle collapsed, as soon as Montagu Chelmsford reforms came. तो ये था मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स के बाद में इनको मुस्लिम कम्युनिटीज़ को वो मिल गया था, कम्युनल अवार्ड मिल गया था, उसके बाद सीट्स मिल गई थी उनको पॉपुलेशन के रिप्रेजेंटेशन के बेसिस पे। तो ये कहता है कि खिलाफत आंदोलन जो कांग्रेस की ये होप थी कि हिंदू मुस्लिम यूनिटी को ये मोबिलाइज करके इंडिपेंडेंस तक ले जाएंगे, लेकिन वो फेल हो गया था, ये कह रहे हैं। अब यहाँ पर वो जो paper है कि इल्यूजन ऑफ यूनिटी जब फेल हो जाता है और mass movement, labour movement masses को भी अवेयर कर रहे हैं, जो एलिट्स हैं पर्टिकुलरली ट्वेंटीज़ के बाद इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के बाद जो नए लोग आए हैं वो पॉलिटिक्स में हिस्सा मांग रहे हैं अपना, और उसमें मुस्लिम्स भी हैं काफ़ी सारे वो हैं। और साथ ही साथ 1935 के आसपास नए कॉन्स्टिट्यूशन की बात होने लगी थी, क्योंकि तब गवर्नमेंट ऑफ india एक्ट आ गया था, और वो लोग जो बीस से चालीस, बीस से पैंतीस के बीच में नए पॉलिटिकल प्रोसेस में आ गए थे, वो लोग इस प्रोसेस में अपना हिस्सा मांग रहे थे। तो ये सारी चीज़ें वो कवर करता है। अब यहाँ होता ही है कि सारे ग्रुप आपस में झगड़ने लग जाते हैं।
और मासेस जो हैं उनके बीच में जो प्रीवियसली जो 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 रीजन्स थे जहाँ पे पॉलिटिकल राइट्स वगैरह नहीं थे, अवेयर नहीं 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 थी, वो लोग इस बीच में अवेयर होके अपने राइट्स मांगने लग गए हैं। वो भी उसका रीज़न ये लोग ये कहते हैं कि जहाँ पहले इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट वगैरह नहीं पहुँचा था वहाँ पे पहुँच गया था और वहाँ से आने वाले लोग अपनी बातें उठा रहे थे। साथ ही साथ अब नेशनलिस्टिक मूवमेंट भी ग्राउंड लेवल पे नीचे की तरफ पहुँचने लग गया था और वहाँ से भी अवेयरनेस की आवाज़ आने लगी थी। तो ये उस सिचुएशन को इस तरह से देख रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि जो इल्यूजन ऑफ यूनिटी है वो फेल हो गया है, क्योंकि इनका मूवमेंट जो शुरू से था वो एलिट्स का मूवमेंट था जिसका बहुत सारी कम्युनिटीज के बीच में पहुँच भी नहीं थी। तो ये इनका क्रिटिसिज्म है indian national congress का। अब ये कहते हैं कि हम क्यों सपोर्ट करते हैं muslim league का, तो उसके पीछे वो अपना रीज़न बता रहे हैं कि muslim league ने ये जो सिचुएशन बनी थी उसका फ़ायदा उठाया है, एंटी कांग्रेस ट्विस्ट दे दी, anti imperialism surge among Muslims, particularly Khilafat movement के बाद जो हुआ था, जो हिंदू मुस्लिम यूनिटी का प्रोजेक्ट इनका फेल हो गया था, तो उस पोजीशन का फ़ायदा, सिचुएशन का फ़ायदा हिंदू muslim league लीडरशिप ने उठा लिया और बहुत सारे सेक्शंस जो थे वो इसमें जुड़ गए। और जो सेक्शन कांग्रेस के साथ जुड़ा था वो जनता की, जनता के रुझान को उनको समझ नहीं पा रहा था। और ये क्लेम कांग्रेस की लीडरशिप क्लेम कर रही थी कि muslim league कम्युनल है और लोगों को भड़का रही है। और वो ये कह रहे थे कि रिएक्शनरी है मुस्लिम लीडरशिप, एक्सट्रीम है, वो जो मुस्लिम मासेस है उनको ब्रेन वॉश कर रही है, बरगला रही है, ये वो कह रहे थे कांग्रेस लीडरशिप। तो वो कह रहे थे as a solution they put forward a programme of Muslim mass contact which was rightly considered by the Muslim Leaguers as a move to destroy their organization. तो उन्होंने एक कांग्रेस वाले लोगों ने एक आउटरीच प्रोग्राम बनाया कि भाई हम मुस्लिम मासेस से कांटेक्ट करेंगे, तो वो muslim league को लगा कि ये तो हमारा बेस खाने वाले हैं, तो वो भड़क गए थे। तो अब ये सिचुएशन चल रही थी, लाइक मिड थर्टीज़ में हम लोग ये सिचुएशन देख सकते हैं कि दो अलग-अलग खेमे से हमें दिख रहे हैं। कांग्रेस वाले लोग अपना बेस तो खो दिए थे, वहाँ पे muslim league कब्जा जमाई थी, कांग्रेस ने रिटेलिएट करने की कोशिश की, muslim league भड़क गई। तो ये कह रहे हैं we communist saw in this development not only the growing rivalry between the bourgeoisie of both the sections but also the other, the progressive development too. तो वो कह रहे हैं अब इस सारे झमेले में हमें बहुत सारे लोग आपस में झगड़ते दिख रहे हैं, वो चाहे वो हिंदू मालदार हो चाहे मुस्लिम मालदार हो, क्योंकि muslim league जो है बेसिकली अशराफी थे, जो ज़मीन के ओनर्स वगैरह थे वही ग्रुप्स थे वो लोग। तो कांग्रेस के लोग एजुकेटेड लिबरल्स थे और बाद में उसको इंडस्ट्रियलिस्ट ने ज्वाइन कर लिया काफ़ी सारे लोगों को जो कांग्रेस को फंड कर रहे थे, बिरला वगैरह थे इसमें एक्चुअली वो लोग थे। और इस पैरेलल में प्रोग्रेसिव्स जो थे वो लोग भी थे, जो लिबरल्स वगैरह थे वो भी थे। तो ये सारे आपस में झगड़ रहे थे। तो हमने इस सिचुएशन में हम ये कह रहे हैं कि हम पॉजिटिवली देख रहे हैं इसको। हम ये देख रहे हैं कि आ, ये बैकवर्डनेस ऑफ मुस्लिम मासेस नहीं है कि वो muslim league की तरफ जा रहे हैं। It's is their forwardness, वो अवेयर हो रहे हैं अपनी नेशनैलिटी की तरफ। ऑब्वियस सी बात है वो नेशनैलिटी उम्मा है और their forwardness, they are advancing political consciousness, वो अपनी पॉलिटिकल राइट्स के बारे में अवेयर हो रहे हैं। We saw in the growth of Muslim League not the growth of communalism but the rise of anti-imperialist nationalist consciousness among the Muslim masses. वो ये कह रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि इस बेसिस पे हम muslim league का सपोर्ट करते हैं। और वो कह रहे हैं कि हम कांग्रेस और muslim league को साथ में लाके nationalist movement को आगे बढ़ाना चाहते हैं और उसके लिए कांग्रेस को माननी होगी muslim league की डिमांड। तो ये इनका आर्गुमेंट है। अब वो कहते हैं कि हमसे एक गलती हो गई थी 1938 में, हम ये नहीं समझ पाए थे कि कम्युनल प्रॉब्लम का रियल नेचर क्या था। हम लोग सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस के नैरेटिव का शिकार हो गए थे कि india वाज वन नेशन और मुस्लिम जो है सिर्फ और सिर्फ एक उसका एक नेशन का एक हिस्सा है। लेकिन अब हम लोग जान गए हैं कि ये नैरेटिव गलत है। तो ये communist लोग आर्गुमेंट दे रहे हैं कि हमारी क्या गलती थी और कैसे हमने उसको करेक्ट किया। तो अब वो कह रहे हैं कि हम ये जान गए हैं कि जो वन नेशन वाला नैरेटिव वो सही नहीं है। हर कम्युनिटी अपने आप में एक नेशन है और इसीलिए मुस्लिम भी नेशन है। और कांग्रेस लीडरशिप का जो नैरेटिव था वो फेल हो गया है। और Congress leadership was guilty of the charge of denying the people of Muslim nationalities their just right to autonomy in free India. ये हमने जज कर लिया है और इसीलिए वो 1940 से जो particularly Hindu Muslim communal problem है उसको सॉल्यूशन के लिए वो ये कह रही है कि मुस्लिम्स की डिमांड, muslim league की डिमांड मान मांग ली जाए। तो ये मोटा मोटा इनका आर्ग्यूमेंट है। अब यहाँ पे मैं आपको पैनलिस्ट का भी थोड़ा सा ओपिनियन ले लेना चाहता हूँ कि आप यहाँ तक के क्या अपना ओपिनियन देना चाहेंगे।
जी खालिद भट्ट साहब।
सर इसमें अ, मेरा तो ओपिनियन ये है कि अ, ये कैसे सोच रहे थे, because the Muslims are not concentrated in one geographical location, right? तो ये how will this functionally work? मतलब they are not outrightly saying कि they want a different nation, but they are saying that we need क्या बोलते हैं इसे,
ऑटोनॉमी।
हाँ, autonomy to an extent that they behave like a nation, right?
हाँ।
तो वो कैसे चलेगा? मतलब कि मतलब टेक्निकली तो they are going back to different, वो कहते नहीं है प्रिंसी प्रिंसली स्टेट्स वाले ही लॉजिक पे चल जा रहे हैं ये तो, जैसे होता था पहले अ, कि वो, हाँ हाँ, वो प्रिंस नहीं होगा वहां पर, टेक्निकली इनका उम्बा का कोई बंदा बैठा होगा।
हाँ, बस वहाँ पे प्रिंस नहीं होगा। यस।
That that's that's what the proposal is. वो कैसे हजम होएगा? मतलब कि ये, मतलब the more I more you are going through it ना, the more I understand that this thought process of that, ये एक तरीके से, I am sorry to say but this shows, and Koram bhai can correct me, this shows reeks of Muslim superiority कि भाई we have to be different because, और उन्होंने उसमें जो- जोड़ दिया जो आपने देखा था ना कि इन्होंने इट्स इट्स अ वेरी, ये जो आर्टिकल आपने दिखाया ना इसमें थोड़े बड़े details are in the devil कि ये अपना ये एजेंडा सक्सेसफुल करने के लिए इन्होंने बाकियों को भी कि भाई कन्नड़ी हो, आंध्राइट हो, उनको भी अलग वो मिलना चाहिए। तो अगर हमें नहीं मिला तो हम विल ट्राई टू गेट, वो क्या बोलते हैं, रीजनलिज्म में वो बढ़ा देंगे। तो वो तो फिर वी मोस्ट प्रोबेबली अगर ये चलता we would have been split into some 16 different kingdoms. वो एक तो india नहीं बनता कभी भी अगर ये हो, अगर ये होता, जहां तक मेरे को समझ आया, आई माइट बी रॉन्ग, हेल ह्यूमैनिटी ज्यादा बोल देंगे, जहां तक मुझे समझ आया अभी तक।
बिल्कुल। जी, हेलो ह्यूमैनिटी जी। आप क्या कहेंगे?
हाँ जी, मैं इसका एक इम्प्लीकेशन पूछना चाह रहा था कि जैसे जीनोफोबिया तो इसमें पूरा दिख ही रहा है हमें, तो उसके बाद अब ये जो प्रॉपरली फिर टूरिज्म और इवन ट्रेड वगैरह प्रॉपरली नहीं हो पाता ना अब जब।
कुछ भी कुछ भी नहीं हो पाता ना, किसी भी तरह का relationship between two independent entities बहुत मुश्किल है।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी, और फिर ये इजीली मतलब जो सो कॉल्ड india आज है वो फिर चा, अब चाइनीज या पाकिस्तानी स्टेट हो चुका होता, बैंक्रप्सी हो होकर।
हाँ, कोई और आके मजे से हड़प जाता।
हाँ जी, Chinese could have infiltrated so smoothly.
नहीं, इसमें ना राइट्स भी होते हैं बहुत सारे, बिकॉज क्या होता है कि क्योंकि इसमें क्या होता है, जैसे मैंने वो लिखा था कि भाई हमारे को तो अलग अलग स्टेट्स में जाने के लिए वीजा चाहिए होता फिर,
हाँ, राइट।
हम्म,
राइट? क्योंकि इसमें क्या हो जाता है, स्पेशली जो नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स है ना, नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स का कल्चर भी बहुत अलग था, ठीक है?
हम्म,
वो तो फिर इमीडिएट एक इंडिपेंडेंस मांग लेते, द होल लेफ्ट हैंड जो ऑफ india जो है ना, जिसको वो सेवन सिस्टर्स बोलते हैं, सबसे पहले तो वही सेपरेशन मांगते, बेस्ड ऑन कि भैया हमारा culture is totally different from you you all.
हाँ जी।
कि बाकियों में क्या है कि at least, and then what I can further see is कि नॉर्थ और साउथ का अलग सा डिवीजन हो जाता कि एटलीस्ट आप एमपी तक कह दो कि हिंदी तक तो चल रही है, एमपी तक यू कैन से कि हिंदी चल रही है, राजस्थान भी कह लो, राजस्थान एमपी, उसके जो नीचे के स्टेट्स है ना, दे वुड हैव सेड कि भैया we'll because our culture is very different, तो हम अ, वो, वो, वो एक सेपरेशन, वो आंध्रा और वो वाला एरिया नहीं है, अ, अ, आंध्रा कर्नाटका, अ, कर्नाटका था ही नहीं उस टाइम।
हाँ जी। और हम्म,
वो सरप्राइज उसमें कर्नाटका अ, लिखा हुआ था, जबकि दैट वर्ड, I was surprise कि वो वर्ड तब यूज होता था, क्योंकि उस टाइम तो the princely state of Mysore होते थे, Karnataka didn't exist if I am not wrong IO.
वो कन्नड़ा कह रहे थे, कन्नड़ा पीपल।
हम्म,
हाँ कन्नड़ा, कन्नड़ा, हाँ कन्नड़ा कहते थे, but I think they were referring to the princely state of Mysore if I am not wrong.
हम्म,
हाँ।
तो वो पूरा क्योंकि वो कल्चरली वो वाले जो अ, है फूड के हिसाब से मैं बोल रहा हूँ, दे आर वेरी सिमिलर, तो वो तो फिर एक सेपरेट, मतलब अगर वो कहते हैं कि चलो let's all combine together, right, तो वो एक फिर वहां से एक स्प्लिट आता, सेंटर में स्प्लिट आ जाता, because I won't be surprised Rajasthan और एमपी कहते हैं कि we want to combine together and separate. तो इसमें फिर यही होता कि अ, कि जो कल्चरली आसपास है they will start combining together to get a bigger, वो क्या बोलते हैं, फाइटिंग पावर, और फिर ये पांच छह बड़े बड़े ना अलग अ, वो हो जाते हैं।
हम्म,
जैसे नॉर्थ में क्या है, बिकॉज जब पंजाबियों के पास भी गए थे, if I am not wrong, सरदारों के पास गए थे, अ, गोरे गए, सॉरी ब्रिटिशर्स हैड गॉन कि भाई हम तुम्हारे को एक अलग नेशन दे देंगे, और वो अ, जो कराची का पोर्ट था ना, वो कह रहे थे हम तुमको पोर्ट का एक्सेस दे देंगे, जो वो they were ready to give them that. ये मेरे को वन ऑफ द एक सरदार ने बोला था ये कहानी, but the Sikh said no we want to be part of the Indian nation. तो वो भी एक स्प्लिट आ जाता फिर, अगर वो इस डायरेक्शन में जाते, फिर कैसे चलता, मतलब ये तो फिजिकली पॉसिबल ही नहीं। The more more we go into it, they definitely did not think through. Then again, even though the Muslims are there in uh, the Bengal area, right, जहां से muslim league स्टार्ट हुई थी, डू यू थिंक कि वो और जो लेफ्ट साइड वाले लाहौर वगैरह वाले हैं वो एग्री करते टू स्टे टुगेदर इस इस इसमें?
नहीं करते, नहीं करते, इसी लॉजिक से नहीं करते वो।
नहीं करते, बिल्कुल नहीं करते।
हम्म,
और तो और इन्होंने कहाँ के मुस्लिम को छोड़ दिया है? बिहार और उत्तर प्रदेश के मुस्लिम को पूरी तरह से डिस्कशन से गायब कर दिया है।
हम्म।
जबकि वो सबसे बड़ी, बहुत बड़ी पॉपुलेशन है वहां पर। जो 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 यूपी वाला बेल्ट था ना उस टाइम, आई थिंक बिहार और यूपी स्प्लिट नहीं थे, दे आर टॉकिंग
हाँ, उसको यूनाइटेड प्रोविंसेस बोलते थे।
यूनाइटेड प्रोविंसेस में आता था, तो वो उसमें तो बहुत बड़ी पॉपुलेशन थी मुस्लिम्स की, क्योंकि लखनऊ वगैरह तो सारा वही आता था ना, वो इलाका तो सारा वही आता था। उनको इन्होंने एक क्लब कर, हाँ उन्होंने भाई रे वो बोला था भाई कि बिहारी और वो लिख- अ, पर हिं- वो जो अ, अ, वो यूपी वाला का तो कुछ लि- अ, कहा ही नहीं, नहीं, उनको बिहारी ही कंसिडर करो because I think they they were linking them to the Bhojpuri language.
नहीं तो शायद वो हिंदुस्तानी कह रहे थे हिंदुस्तानी कह रहे थे शायद उनको वो।
नहीं नहीं, आई थिंक बिहारियों को उन्होंने इसलिए स्पेसिफाई किया था भोजपुरी लैंग्वेज के हिसाब से, तभी उन्होंने बिहारी बोला था और वो हिंदूज बोला था, बिहारी इन्होंने
सर वो
हाँ, पर वो वो उस रीजन के लोगों को कह रहे थे, वहाँ पर्टिकुलरली मुस्लिम्स को नहीं कह रहे थे वो।
स्पेसिफाई।
मुस्लिम्स के लिए उन्होंने
हाँ हाँ वो विजन वाला था, correct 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 correct.
Muslims के अंदर उन्होंने सिर्फ़ और सिर्फ़ नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस और
IO
हम्म
बंगाल इसी का नाम लिया था।
हम्म। और ये
बाकी को
IO you
पठान कौन से है, फ्रंटियर वाले, नॉर्दर्न फ्रंटियर वाले हैं?
छोड़ गए। हाँ, फ्रंटियर वाले।
हाँ नॉर्दर्न फ्रंटियर ना, हाँ वही मुझे लग रहा था।
हाँ।
you are right to say that IO. मुझे भी वही लगता है कि हिंदुस्तानी इसलिए कहा जाता होगा कि जैसे अगर फॉर एग्जांपल आज भी देखा जाए तो बीजेपी वगैरह का मेन कोर बेस जो है वोटर बेस, तो उनको हिंदी हार्टलैंड बोला जाता है ना, जो यूपी बिहार।
हम्म हम्म हम्म
हो सकता है ये हिंदी हार्टलैंड को ही हिंदुस्तानी कह रहे हैं ये लोग।
हाँ जी, हाँ जी, वही मुझे लगा कि उसका इम्प्लीकेशन आज भी है ना।
हम्म। इसमें हाँ,
आप बोलिए आईसीजी।
इसमें भ- भाई ह्यूमैनिटी इसमें एक बड़े इंपॉर्टेंट चीज है आयो जो अ, दोनों ऑब्जर्व करो, जिस चक्कर में 75 ईयर से वॉर हो रही है उसका तो नाम ही नहीं है कहीं। क- हाँ, वो कश्मीर का तो नाम ही नहीं है कहीं।
सरस भी आ गए हैं, उनको भी ऐड कर लेते
The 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 J and K जो था पूरा, जिसमें वो गिलगित बल्तिस्तान वाला इलाका भी था, क्योंकि उस टाइम तो वो, और were they considering because it was under it was under Dogra rule, तो वो उसको अंडर पंजाब ही कंसिडर कर रहे थे।
अरे हाँ, कश्मीर नहीं है इसमें। मेबी मेबी।
वो करना तो नहीं चाहिए because that was under Dogra rule, that was not under Punjabi rule, but they may may be consider. I was surprise कि मेरे को उसमें, क्योंकि सारा तो कलेश तो जे एंड के की वजह से हो रहा ना अभी भी, तो वो and that's a substantially big area जो अ, वो उन्होंने उसको कंसीडर ही नहीं किया कहीं भी। That was interesting, but it can be left aside क्योंकि वहाँ population wise it was never that dominant an area कि वो कंसिडर करे as compare to the other area. J and K में पॉपुलेशन हमेशा कम थी ना, तो वो
हुँ।
हो सकता है, ऑब्वियस सी बात है, जब नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस और बंगाल की बात हो रही तो फिर जब उत्तर प्रदेश को छोड़ दिया गया तो फिर जे एंड के की बात ही कहाँ से आई।
हाँ हाँ तो करेक्ट करेक्ट जब यूपी को छोड़ दिया इन्होंने तो फिर जे एंड के में तो पॉपुलेशन उसके वन टेंथ भी नहीं थी। तो उसको तो वो मतलब वो तो वो छोटे थे।
हम्म,
अगर आपने वो देखा है what I'm surprised is there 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 is a population of uh, Muslims in uh, उस टाइम तो श्रीलंका नहीं होता था उस टाइम सिलोन बोलते थे इसको राइट?
हम्म।
उसके बारे में भी कोई हाँ उसके बारे में भी कोई मेंशन नहीं है कहीं भी।
हाँ सी वाई एल
उसका भी कोई मेंशन नहीं है। खैर वो टेक्निकली उसको शायद india का पार्ट नहीं लेते थे, अदरवाइज तो ये बर्मा वगैरह तक चले जाते खींचते हुए।
हाँ जी I guess. हम्म,
हाँ बर्मा क्यों नहीं गए? क्योंकि बर्मा तो टेक्निकली वहाँ तो वो, वो, बहुत सारे इंडियंस थे वो वहाँ तक क्यों नहीं गए? दैट्स अनदर सरप्राइजिंग थिंग कि वहाँ तक क्यों नहीं गए ये अ, वो क्यों छोड़ दिया area? Because Burma was not free that time ना दैट वाज स्टिल अंडर वो याद नहीं वो पुरानी फिल्में आती थी मेरे पिया गए रंगून वहाँ से किया है टेलीफोन। तो बर्मा वो तो वेरी वाइब्रेंट वो क्या बोलते हैं जैसे वो ट्रेड के लिए ना वो काफी it was a very good area to go और का, काफी इंडियंस थे वहाँ। तो है इसमें झोल तो बहुत है इसमें मिसिंग झोल तो बहुत है but thought process it reeks of evilness that's all I can say.
हम्म, हम्म, हाँ जी।
जी सरस, आप भी कुछ कहिए इस पर।
जी I I ji thanks for taking me to the stream. अच्छा, मैं थोड़ा सा बीच में देखा था, फिर मुझे ड्रॉप होना पड़ा था, देन आई ज्वाइंड अगेन। तो इसमें जो communism की जो बात कर रहे हैं उसमें मेन पीपल कौन इन्वॉल्व है, मतलब अ, कौन पर्सनैलिटी है जिसकी हम बात कर रहे हैं मेनली?
ये communist party of india उसकी पेपर
हाँ, बट उसमें कौन उस टाइम पे लीडर लीडर कौन थे जिनकी हम बात कर रहे हैं?
Gangadhar Adhikari जो हैं वो उनके थॉट लीडरशिप के कोर प्लेयर थे और वो ये पोजीशन बता रहे हैं पार्टी की।
अच्छा।
तो ये है। अब इसका एक अपने पास पूरा का पूरा paper है, ए, जो हिस्ट्री लिखी है जिन्होंने communist पॉलिटिक्स की 1920 से 1948 तक के पीएचडी थीसिस है, जिसको मैंने इस वीडियो के सोर्स लिंक पर भी डाल रखा है। वो थोड़ा फ्यूचर में और डिटेल में पढ़ेंगे तो हर पर्सनालिटी का भी हमें पता चल जाएगा। तो अभी तो सिर्फ और सिर्फ हम लोग Gangadhar Adhikari का पार्टिकल ऑफिशियल पोजीशन पे ही फोकस कर रहे हैं, लेकिन वो डिटेल में है अपने पास वो सारा का सारा।
हम्म। अच्छा, मुझे एक चीज़ बहुत अजीब लगती है कि मतलब बाकी जो communist देश हैं जैसे चाइना वगैरह, वो पूरे देश को एक सिंगल नेशन बनाने की कोशिश करते हैं। सिर्फ एक india ही मेरे ख्याल से ऐसा देश है जहाँ की communist देश को बांटने की बात करते हैं, भले ही अ, वो मतलब एटलीस्ट बोलने के लिए पॉलिटिकल बांटना कह रहे हो, लेकिन जैसे आपने कहा वो एक्चुअल में सिर्फ पॉलिटिकल बांटना तो होगा नहीं।
इवेंचुअली वो स्टेट्स ही अलग हो जाएंगी, मतलब इंडिपेंडेंस घोषित कर देंगी सब।
हाँ।
और इ- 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 अ- अ- मुझे समझ नहीं आता कि इंडियन communist को ऐसा क्या अ, मतलब ऐसा क्या उनको डिफरेंस दिखता है कि वो india को यूनाइटेड नेशन नहीं देखते। और राहुल गांधी जो बातें करता है मेरे ख्याल से उन, उन्होंने भी यही सब पढ़ा हुआ है कि India is not a nation, it is a union of states. और इवन आज मतलब इवन आज भी it is a union of states, जबकि कितनी सारी स्टेट्स नहीं बना दी, कितनी तोड़ दी, उसके बावजूद भी इस टाइप की कोई बात करे तो।
ये अब पता नहीं इनके जो सलाहकार हैं वो क्या पढ़ के बैठे हैं और उनको क्या सलाह दे रहे हैं, लेकिन ये तो बात 1940 में निपट चुकी थी। ये है। और ये बात बिल्कुल सही है कि पर्टिकुलरली india के अंदर ही इतना तोड़ने फोड़ने की बात क्यों चलती रहती है। जो टुकड़े टुकड़े गैंग का जो आक्षेप लगता है इनके ऊपर, ये फैक्चुअली करेक्ट है। सुनने में बुरा लगता है कि किसी को ऐसा कैसे कह रहे हो आप, लेकिन जो हम paper पढ़ा है उसके हिसाब से तो ये प्रैक्टिकली जो चाहते थे वो वो तो यही था। और आगे हम और देखेंगे कि जब जब ये एक कमीशन आया था india में जो डिस्कस कर रहा था कि कैसे प्रोसीड करना कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग प्रोसेस में और स्टेट की बाउंड्रीज वगैरह डिसाइड करने में, तो वहाँ पे उन्होंने रिकमेंडेशन दी थी कि बिल्कुल ऐसे डिवाइड करना है स्टेट्स को और उनको राइट्स देने हैं, जिससे टेक्निकली कहा जाए तो like 15-16 independent states, autonomous states तैयार हो सकती थी। तो ये स्टांस इनका डॉक्यूमेंटेड है और आज भी इनका नैरेटिव यही है। पता नहीं इन लोगों ने हिस्ट्री से कुछ सीखा नहीं है।
नहीं, या फिर मुझे ये लगता है कि ये लोग ना मतलब communist नहीं थे, ये सिर्फ पॉलिटिशियन थे। ए- एक होता है ना कि आइडियोलॉजिकली communist हो कोई इंसान और एक सिर्फ पॉलिटिक्स में घुसना है इसलिए communism का हाथ पकड़ लिया।
I think you are right, I think you are right.
तो
ये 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 communist बाय, क्योंकि जो फंडामेंटल communism का तो यही है कि भाई तुम सबको अंडर वन विंग रखो। वो तो कोर communist जो होते हैं वो तो रिलीजन को भी नहीं मानते, वो तो कहते हैं religion is a dividing force.
Correct.
जितने भी
हमें एक चीज याद रखनी होगी कि डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म के अंदर में culture is a part of oppressive superstructure. तो communism कल्चर को भी खत्म करता है, not only religion.
हम्म, हाँ।
Correct, absolutely, absolutely. In fact communist party तो ऐसा होना चाहिए जो यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात करे और ये बात करे कि भाई ना रिलीजन रहेगा ना कल्चरल डिफरेंसेस रहेंगे और पूरा india जो है वो एक मतलब एटलीस्ट एक तरह से चलेगा। बट आज भी नॉर्थ ईस्ट की अगर हम बात करें तो communist ही है मेरे ख्याल से जो वहाँ पे सेपरेशन को भी सपोर्ट करते हैं, मतलब डायरेक्टली इनडायरेक्टली जैसे भी माओवादी अ, जितना भी हमारा एक्टिविटीज होती हैं तो कम्युनिस्ट पार्टी ही उनकी सपोर्ट कर रही होती है फॉर सम रीजन।
वो दूसरा रीजन है सर, वो जो माओ वाला जो सीन है ना, वो वो जहाँ तक मेरे को समझ आया, माइट बी टोटली रॉन्ग, वो जनरली communist स्ट्रक्चर इसलिए फॉलो करते हैं मोर टुवर्ड्स रिगर एंड एक ना वो क्या बोलते हैं इसको, एक मिलिट्री डिसिप्लिन के लिए, राइट।
अगेन मुझे यही लगता
वो अपने वो अपने लीडर्स को कॉमरेड और ये सब बोलते हैं, so they it's more towards the military discipline because Mao देख लो वो है क्या, वो एक तरीके से एक मिलिशिया ऑर्गेनाइजेशन है following a military kind of a doctrine, तो वो इसलिए मुझे लगता है, but I again this is my this.
हाँ, नहीं, नहीं, वो आप सही कह हाँ, आप सही कह रहे हो। बेसिकली उसका पर्पज़ यही है कि एक मिलिटा क्रिएट करना, बट वो मिलिटा सेपरेटिस्ट नहीं हो सकता ना, मतलब माओवादी इस तरह से बात करते हैं कि अलग ही हो जाएँगे देश से।
वो सही है।
वो तो बोडो वाला से कितना बड़ा हुआ था वो असम में, अब जाके शांत हुआ है।
लेकिन बिल्कुल।
अदरवाइज जब जब मैं बड़ा हो रहा था, वो अपना वो कौन सी दिल से फिल्म है वो उसी बोडो के ऊपर ही थी ना, if I am not wrong. वो तो उस टाइम तो नहीं, कश्मीर का दूसरा सीन था सर, वो कश्मीर।
इससे तो कश्मीर वाला था।
कश्मीर कम था। इनफैक्ट मेरे फादर इन लॉ भी वहाँ थे असम साइड में और वो बताते थे कि लोगों को उठा के ले जाते थे, गाड़ियाँ उठा ली, किडनैप कर लिया।
हाँ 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 हाँ।
व- जो उस एरिया का नहीं है, जो मतलब नॉर्थ ईस्ट का नहीं है, वहाँ के लोगों को वहाँ रुकने भी नहीं देते थे।
वो टी गार्डन में अटैक करते थे, कितना टी गार्डन इनका फेवरेट होता था अटैक करने वाला अ, इनका।
वो बहुत ही
और अ, जो नहीं थे अ, होते थे तो उनसे अ, पैसे लेते थे। लाइक I knew people जो सिख कम्युनिटी का था बंदा, हमारे साथ पढ़ाई करता था, तो उसने बोला था कि भाई हमारे पास आते थे, कहता कि एक बारी हमने कहा भाई पैसे नहीं है, तो हमारे से हमारा घर बन रहा था, कहता हमारी आधी ईंटें उठा के ले गए। मैं कहा उसका क्या करते, कहते बेचेंगे, they need money to run this thing. But वो सरदारों को खैर तंग नहीं करते थे, बट पैसे जरूर लेते थे हर किसी से, अ, क्योंकि they have to fund this ना। अ, अब तो खैर आपको उनको चाइना से अ, नहीं, अब तो खैर मर ही गया है वो पूरा, बट बट ये था, बट वो बोडो भी क्या था, I don't know, मुझे आज तक अभी वो बोडो वाला समझ नहीं आया। Were they asking for a separate separate country और were they asking for just a separate state, वो मुझे कभी कंफ्यूजन क्लियर नहीं हुआ। तो again but we are digressing.
नहीं, they were asking for a state हाँ, they were asking for a state but eventually मेरे ख्याल से वो एक बारी स्टेट पे होता तो फिर वो नेशन पे भी हो ही जा मतलब सेपरेट नेशन भी हो ही जाता।
हाँ वो वही वही था, तभी वो दे ही नहीं रहे थे, क्योंकि वो मेरे को वही इसलिए समझ नहीं आया क्योंकि स्टेट्स तो हमने अब जैसे देख लो वो उत्तरांचल हो गया, हाँ आप अपना छत्तीसगढ़ हो गया, आप आपका ये आंध्र प्रदेश को स्प्लिट कर दिया करके कर दिया, हमने कितने ज्यादा नए स्टेट्स बना दिए हैं कि जहाँ जहाँ हमारे को लगा कि भाई वो बिहार तोड़ दिया, हाँ, झारखंड बना दिया, तो उनको क्यों नहीं दिया, मेरे को कभी समझ नहीं आया कि ये उनको क्यों नहीं दिया, दे दो उनको स्टेट। तो वो there there was to be something.
नहीं मेरे ख्याल से नहीं मेरे ख्याल से रिस्क यही था कि जो मतलब वायलेंस के थ्रू स्टेट मांग रहे हैं ना, एक बार उनको स्टेट दे दिया, जैसे अभी आपका अ, वेस्ट बंगाल में अ, ममता बनर्जी है, अगर मान लो वो बहुत ज़्यादा वायलेंट होती, उसके बाद वो अलग एक स्पेसिफिक स्टेट मांग रही है जहाँ पे मेजर वायलेंस हो रहा है, तो इवेंचुअली वो वायलेंस के बेस पे मतलब अपना मिलि वो मिलिशिया क्रिएट कर लेगी और वो पहले ही मिलिशिया बैठे हैं फिर तो मतलब सारी फंडिंग जो सेंटर से फंड्स आएँगे वो कैसे जाएँगे, तो मेरे ख्याल से लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन ज़्यादा ख़राब हो जाता है उससे।
हम्म।
तो यही था।
चलिए अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब इन्होंने प्रॉब्लम तो डिस्क्राइब कर दी है <clears throat> कि ये पोजीशन जो थी लिबरल्स की, जो कि कांग्रेस थी, उसकी पोजीशन ये थी और उस पोजीशन में इनको प्रॉब्लम्स दिखाई दी थी।
हाँ हाँ सर बढ़िया।
उसका सॉल्यूशन इन लोगों ने ये कहा कि हर इंडिविजुअल नेशनैलिटी को एक तरह से नेशन हम बना सकते हैं और उस पोजीशन के ऊपर इन्होंने muslim league का सपोर्ट किया। अब उसका आइडियोलॉजिकल फ्रेमवर्क ये बताने चले हैं, तो आइए हम वो देखते हैं। <clears throat> तो अब ये marxist और लेनिनिस्ट टीचिंग्स को रिफर करते हैं। इस तरह का जब क्वेश्चन आता है नेशनल आइडेंटिटी का, और, और अगर कोई आपका कम्युनल प्रॉब्लम हो या इस तरह के कोई टेंशन हो, तो उसको सॉल्व marxist फ्रेमवर्क से कैसे कर सकते हैं। तो अब वो stalin अंकल की टीचिंग्स की तरफ जाते हैं। तो stalin कहते हैं नेशन की definition, a nation is a historically evolved stable community of a language, territory, economic life and psychological makeup manifested in a community of culture. <coughs> ये डेफिनेशन देख के आपको लगता है कि ये हमारे जैसे नेशन के ऊपर अप्लाई हो सकती है, या एक्चुअली चाइना रशिया के ऊपर भी अप्लाई नहीं हो सकती है। जो सोवियत रशिया था जिसके अंदर यूक्रेन और ऐसे कई सारे जगह थी जहाँ पे काफ़ी सारे लोग रशियन नहीं थे, काफ़ी सारे लोग जूस थे जो उस कल्चर का हिस्सा नहीं थे, उन्होंने तो अपना नेशन बना दिया, पर ये डेफिनेशन बता रहे हैं। खैर अब ये है, by, but this definition must not be understood as a static enumeration of a number of features, the coexistence of which determines whether a given group of people are a nation or not. The definition in fact describes the process of a people growing into a nation. वो ये कह रहे हैं कि ये लगातार इवॉल्व होती रहती है। मैं ये भी आर्गुमेंट दे सकता हूँ कि इवॉल्व के साथ डिवॉल्व भी हो सकती है, ये सारे लोग आपस में झगड़ते रह सकते हैं। खैर ये stalin अंकल की पोजीशन को इन्होंने एक्सियम लिया है और ये जो टीचिंग्स को रशिया पे अप्लाई करते हुए बता रहे हैं कि हमें क्या करना चाहिए। तो वो कह रहे हैं कि a nation is not a static entity which has been in existence from the time immemorial. Okay, ठीक है जी। Nations and national consciousness arise at a definite stage of social development. This is what Marxism Leninism teaches us. फिर से रेफरिंग टू डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म, वो जो आ रहा था, अ, पहले थी सोसाइटी बारबरिज्म, उसके बाद वे फ्यूडलिज्म पे आ गए, फिर कैपिटलिज्म पे आ गई, पहले स्लेवरी था, फिर फ्यूडलिज्म, फिर कैपिटलिज्म और उसके बाद नेशन स्टेट्स। इस तरह की बात को इंडिकेट करें कि ये डेवलप होते रहता है। फेयर इनफ। लेकिन फर्स्ट लाइन के अंदर ही स्ट्रॉमैन है। अगर हम लोग, अगर वो ये इंडिकेट कर रहे हैं इससे कि india को इंडिकेट कर रहे हैं कि India was not a nation state और India is a static entity. अगर नेशनलिस्ट का ये क्लेम है कि India is an one entity, तो वो ये क्लेम कर रहे हैं कि India is a static one entity और ये स्ट्रॉमैन है नेशनलिस्ट क्लेम का।
तो ये भी यहाँ पे भी प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं ये लोग। किसने कहा कि भैया india स्टैटिक एंटिटी है, india सिविलाइजेशनली इवॉल्व करता आया है। खैर आगे बढ़ते हैं। This is how Comrade Stalin puts it. Modern nations are a product of a definite epoch of rising capitalism. The process of the abolition of feudalism and development of capitalism was also the process of development of peoples into nations. The British, the French, the Germans and the Italians formed into nations during victorious march of capitalism and its triumph over feudal disunity. तो वो कह रहे हैं कि कैपिटलिज्म की वजह से, जो कि हम लोगों ने पहले भी देखा था Marxist व्यू ऑफ history में, कि कैपिटलिज्म फ्यूडलिज्म को डिफीट करते हुए आगे बढ़ा है, और वो ये कह रहे हैं कि इसकी वजह से जब कैपिटलिज्म आया तो फ्यूडल स्ट्रक्चर को तोड़ा गया और उसकी वजह से नेशन स्टेट्स बन गए, जो यूरोप में इन्होंने देखा है। ये अब india के ऊपर अप्लाई करना चाहते हैं यही चीज़ कि india को भी ये फ्यूडल की तरह देख रहे हैं, जो कि हमने पिछली स्ट्रीम्स में अपने कवर किया था कि किस तरह से india की history को फ्यूडल history ब्रिटिश राज ने डिफाइन किया था, तो उसके ऊपर ये नैरेटिव लगाना चाहते हैं। अब ये फिर से यहाँ पे स्ट्रॉमैन्स आएंगे। The earliest and the most classic example of the formation of peoples into nation are to be seen in the class of Great Britain, France, Italy and Germany. ये याद रखने की बात है कि ये सारे के सारे लोग जो हैं एक कल्चर, मोटा-मोटा एक कल्चर वाले हैं, मोटा-मोटा रफली एक तरह का इवन रेशियल स्ट्रक्चर भी आप बोल सकते हो सोसाइटी का एक जैसा ही मोटा-मोटा इनका था। In all these cases, the unification of people into a nation resulted in a homogeneous unit with a single language and with homogeneous, uh, with common historical and cultural tradition. तो वही कह रहे हैं। Our liberal forefathers of the last century admired the process of unification of England, Scotland and Wales into a single nation, Great Britain, which took place in heyday of bourgeois revolution in the first half of the last century. They fondly imagined that the unification of the Indian people into a free national state would allow the same pattern जो यूरोप में हुआ है कि सब जैसे एक लैंग्वेज बोलेंगे, एक तरह का वो रह बन जाएंगे। और जो ब्रिटिश की इमेज में जो इंडियन लोग देखते हैं, इंडियन लिबरल्स खुद को ब्रिटिश की इमेज में देखते हैं और हम ऐसा नेशन अपनी इमेज में बनाएंगे, वो चीज चाहते हैं, वो ये कह रहे हैं। तो they fondly imagine that the unification of the Indian people into a free national state would allow this follow the same pattern, since this idea has become deeply rooted into the nationalist mind and is today the cause of a lot of confusion on the question of national unity. ये straw man है, पूरी तरह से straw man है, क्योंकि खुद इंडियन नेशनल nationalist movement के अंदर मल्टीपल स्ट्रैंड्स थे, चाहे वो गरम दल हो, चाहे वो नरम दल हो, चाहे वो सावरकर का फैक्शन हो हिंदू महासभा वाला, चाहे वो आम्बेडकर हो, इनके डिफरेंट डिफरेंट व्यू पॉइंट्स थे on the question of national identity. लेकिन कोई भी ये नहीं कहता कि पूरी तरह से एक भाषा पे चलेगा।
कंप्लीटली स्ट्रॉ मैन है, एक भी को पक्ष को इन्होंने रिप्रेजेंट नहीं किया और सबको इन्होंने मिस रिप्रेजेंट किया है और सिर्फ और सिर्फ यूरोप में इनको दिखा है, वो यहाँ पे इम्पोज करना चाहते हैं। और आगे देखते हैं, there is another pattern जो पीपल इनटू नेशन वाला। During the second period of rising capitalism, another type of national state arose in, in Eastern Europe. Here, for historical reasons, a centralized state had already come into existence before the elimination of feudal disunity. यानी कि सेंट्रलाइज्ड स्टेट है, साथ ही साथ उसके अंदर में फ्यूडल स्टेट्स है ईस्टर्न यूरोप में, और सेंट्रलाइज्ड स्टेट उसको सह रहा है क्योंकि वो उसको पैसा देते होंगे, टैक्स वगैरह देते होंगे फ्यूडल स्टेट्स। तो mixed state made up of several nationalities in which which had not yet formed themselves into nations were already united into a common state. This is how the Austro-Hungarian वगैरह जो थे वो लोग उसमें काउंट हो रहे थे। With the development of capitalism, these mixed states develop into multinational state with more developed nation at the head and the remaining less developed nation in the state of political and economic subjection या subjugation कह लीजिए of the, the dominant nation. तो ये stalin कह रहे हैं यहाँ तक। तो वो यूरोप का नैरेटिव बता रहे हैं कि फ्यूडल था वहाँ पे स्टेट, फ्यूडल स्टेट जब कैपिटलिज्म आया तो नेशन स्टेट वहाँ पे डेवलप हो गए और फ्यूडल स्टेट स्टिल एग्जिस्ट कर रहे थे, लेकिन इनमें से काफ़ी सारे बैकवर्ड स्टेज पे और सब्जुगेटेड लेवल पे रह गए थे। जो ये प्रॉब्लम कह रहे हैं कि india में हो सकती है, और सबटेक्स्ट वही है कि ये प्रॉब्लम उनको india में दिख रही है। सॉल्यूशन भी ये बता रहे हैं कि ये जो है ये एक आपको नहीं बनाना होगा, आपको डिफरेंट डिफरेंट नेशन बनाने होंगे। ये सबटेक्स्ट के अंदर सॉल्यूशन है।
अच्छा अ, आज मैं इंटरप्ट कर सकता हूँ या फिर एंड थोड़ा वेट करूँ?
हाँ बोल बोलिए।
अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ और देखने वाली है, ये जो बात कर रहे हैं कि अलग अलग देश हो जाने चाहिए क्योंकि इनका कल्चरली डिफरेंट है, इस टाइप से बात कर रहे हैं ना, और एग्जांपल ले रहे हैं यूरोप वगैरह का, अ, जर्मनी, इटली, ग्रेट ब्रिटेन। अब communist का ये बोलना, मतलब ये लॉजिक लेना, ये थोड़ा वियर्ड है क्योंकि ये सारी जो कंट्रीज हैं, ग्रेट ब्रिटेन और सॉरी कौन कौन सी थी, ग्रेट ब्रिटेन, फ्रांस और जर्मनी, ये है ना, ये ये जो कंट्रीज हैं ये communist कंट्रीज नहीं थी, डेमोक्रेसीज थी।
फ्रांस, जर्मनी,
और एक communist पार्टी जो है वो इवेंचुअली बात करेंगे कि देश communist होना चाहिए, ठीक है। तो उनको अगर एग्जाम्पल लेना हो कि कहाँ ये, यून- ये मतलब इस तरह से यूनाइट हुआ और काम नहीं किया, तो उनको communist कंट्री का एग्जाम्पल लेना चाहिए, ना कि एक डेमोक्रेटिक कंट्री का।
वो आगे देंगे अपनी कंट्री का, सोवियत रशिया का।
अच्छा।
वो देंगे कि बोलेंगे कि कैसे हम फ्यूडलिज्म से भी बच सकते हैं और नेशन स्टेट भी बना सकते हैं, वो अपना एग्जांपल देंगे।
ठीक।
तो stalin अब आगे उस तरफ बिल्ड कर रहे हैं और वो उनके लिए इंडियन सॉल्यूशन होगा।
हाँ।
आगे देखते हैं,
हाँ नहीं, बट उसमें फिर वो सेपरेशन को कैसे मिलाते हैं, क्योंकि यहाँ एक तरफ तो कह रहे हैं कि सेपरेशन होना चाहिए और साथ अच्छा ठीक ठीक।
बता बताते हैं, आगे आएगा वो। चलिए ये देखते हैं वन डोमिनेंट नेशंस। अब for instance in pre war Tsarist empire it was the great Russian nation, the bourgeois of which was powerful in the Tsarist state, which dominated and oppressed less developed nationalities, nationalities such as Ukrainian, Georgian, Lat, Poles, Finns, etc., etc. These nationalities too were developing towards nationhood, but their growth was thwarted during rise to the national movement and nationalist problem in Russia. तो वही कहते हैं कि इंपीरियलिस्ट जो होते हैं वो हमेशा से जो नेशनलिटीज को होते हैं डेवलप नहीं होने देना चाहते हैं। On the other hand British imperialism जो है वो india में हमेशा से फूट डालने की कोशिश करता है, बेसिकली सब नेशनलिटीज को प्रमोट करने की कोशिश करता है। तो ये दोनों नैरेटिव मिलते नहीं है एक दूसरे के साथ में। खैर यहाँ पे ये कह रहे हैं कि जो जारिस्ट थे वो इन सब नेशनलिटीज को दबा रहे थे, ऑप्रेस कर रहे थे, और जब नेशनल मूवमेंट आया तो ये एक्सप्रेस करने की कोशिश कर रहे थे सारे लोग अपने आप को, यूक्रेनियन, जॉर्जियन, पोल्स, फिन्स वगैरह वगैरह, लेथविनियंस, लिथुआनियंस वगैरह वगैरह। तो Russian movement which was heading towards heading the struggle for democracy and socialism, democracy words ध्यान में रखने की बात है, democracy and socialism had to tackle this problem. We have to learn a great deal from the manner in which Russian Bolsheviks solved the question of uniting the people of different nationalities in a common struggle for democracy. Again, democracy की बात करें, रशियन बोल्शेविक्स ने डेमोक्रेसी लाई, ये स्टेटमेंट देना है मतलब कैसे, क्या सोच के ये लोग दे रहे हैं।
हाँ मैं भी यही सोच रहा हूँ। या फिर ये उस टाइम पे लिखा गया था जब बोल्शेविक्स ने टोटल कंट्रोल नहीं किया था।
1940 में लिखा गया है, बोल्शेविक्स तो 1919-20 में आ चुके थे।
अ, हाँ तो काफी अजीब बात है, मतलब बोल्शेविक्स और डेमोक्रेसी एक लाइन,
और अब ये तो stalin, उनका stalin की एरा में लिखा जा रहा है ये सब कुछ।
बोल्शेविक्स और डेमोक्रेसी एक लाइन में। अच्छा हाँ ठीक।
तो इसी को प्रावदा जो कहते हैं रशियन में, जो उनका प्रोपेगेंडा का नाम है प्रावदा यानी ट्रुथ, जो उनका प्रोपेगेंडा की टर्म है वो यहाँ पे अप्लाई होता है। This is Pravda, nothing else. तो ये है अपना।
तो बेसिकली यहाँ पे ये कह रहे हैं कि बोल्शेविक्स ने अ, ये प्रॉब्लम सॉल्व कर दी या, या in a common struggle for democracy by using communism.
जी, और वो
India को भी यही करना चाहिए, इसीलिए यहाँ पे communist आना चाहिए। बट अभी भी इन्होंने ये कहाँ से सपोर्ट कर रहे हैं कि वो पाक अच्छा अ, अच्छा समझ आया मुझे। बेसिकली वो ये चाह रहे हैं कि अ, मुस्लिम जो Pakistan था कंट्री या मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट्स, वो इन विद इन india इंडिपेंडेंट होने चाहिए पॉलिटिकली।
हाँ, वो इस तरह का बात है।
बट वो भी communism से कैसे मैच, वो भी वो भी कैसे करेंगे क्योंकि बोल्शेविक्स ने ऐसा थोड़ी ना किया या किया था।
हाँ, नहीं ऐसा कहीं पे भी नहीं किया था बोल्शेविक्स ने, सबको कुचल दिया था।
अच्छा आगे आगे आए।
जो यूक्रेनियन, जॉर्जियन, लिथुआनियन, पोल्स, फिन्स, इन सबको इन्होंने अपना जब राज आ गया तो पकड़ पकड़ के कुचला है।
हाँ।
तो वो आगे आएगा।
करेक्ट करेक्ट करेक्ट।
खैर, अब ये पाथवे नोटिस कीजिए, एक्सप्लॉयटेशन हुआ है, उसके बाद रिवॉल्यूशन होता है, फिर कॉमन स्ट्रगल फॉर डेमोक्रेसी होता है, ये नैरेटिव। तो
आई उसमें एक चीज एक ऐड करनी है because <clears throat> I had the privilege of sitting with a Russian as well as a Ukrainian in one of my the organizations I used to work. Russian तो मुझे लगता था सी- वो केजीबी का एजेंट ही था, बट जो यूक्रेनियन था ना, तो I had asked him about this, तो उसने कहा था कि इवन दो सीसीपी था, ussr था, बट टू इंश्योर कि ये रिवोल्ट ना करे, जैसे रश यूक्रेन बहुत बड़ा था, ठीक है, छोटा नहीं था कभी भी। और उन्होंने क्या कहा कि और, और वो जो वो आपके वो जो लिथुआनिया वगैरह, वो जो उनको क्या बोलते हैं, वो वो जो वो वाले स्टेट्स है जिन्होंने सबसे पहले रिवोल्ट किया था, तो उनको खुश रखने के लिए इन्होंने ये कहा था कि भाई तुम्हारे पास एक ओवरऑल स्ट्रक्चर स्टेट का रहेगा, मतलब the Moscow control everything, but we will not touch your your जो आपका जो लोकल कल्चर है। सो दे अलाउड कि जो एजुकेशन है ना, लाइक ही सेड कि he was educated in in Ukrainian language. उन्होंने ये नहीं किया जो जैसे जैसे जो अ, जो डिफरेंस बिटवीन चाइना और रशिया का ये था, क्योंकि तभी तो चाइना बीच में इनसे अलग हो गया, कहता है you are not following Stalin's way, कि अ, उन्होंने दे स्टिल लेट कि भाई जो जो बेसिक कल्चर है, अ, वो जैसे जो एजुकेशन वगैरह ये सब भाई तुम अपनी लैंग्वेज में कर सकते हो। और वो यूक्रेनी ने मुझे बोला था कि this was one of the reasons for the downfall of, खैर उसमें बहुत सारे रीजंस थे, एक तो पेट्रोल वेट्रोल बढ़ गया था, उसने कहा था ये भी था कि भाई बिकॉज जो अ, जब ये when they all started becoming pissed off with the whole system, then then this nationalistic movement that all Ukrainians unite, all Lithuanians unite, all जो Kazakhs unite, and then they started revolting against the center. तो ये एक था उन्होंने जो जो उसने मुझे बोला था। I don't know how much it is, but it is coming directly from a person who was born in the Soviet Union and saw the revolution happen in front of him.
हाँ, इसका भी काउंटर्स हैं, वो आगे हम लोग देख लेंगे।
ठीक है।
पर यहाँ तक के नैरेटिव हमें समझ में आ गया है कि जो बुर्जुआ है वो कैपिटलिज्म के फ्रेमवर्क के अंदर भी नेशन स्टेट बना के ऑप्रेस करते हैं।
हाँ।
जो इंडिविजुअल नेशनैलिटीज हैं, जो कल्चरल नेशनैलिटीज हैं, उनको बुर्जुआ सप्रेस करते हैं और एक्सप्लॉइट करते हैं। तो there has to be a revolution and there has to be a common struggle for democracy. ये नैरेटिव हमें समझ में आ गया है।
आगे बढ़ते हैं। अब लैंग्वेज हमें थोड़ा सा समझने की जरूरत है यहाँ पर थोड़ा deeply. How did the Russian Bolsheviks go about to solve the problem of nationalities? The cornerstone of the policy was drawing together of the toiling people of all nationalities and races in a joint revolutionary struggle for the overthrow of the Tsarist autocracy of the bourgeois. क्या ये डॉक्ट्रिन ऑफ JIHAD से मिलता जुलता नहीं लग रहा है आपको? ये क्वेश्चन है। In the uniting of the people of entire Russia for the common struggle against Tsarist imperialist autocracy, the Bolsheviks clearly defined the common objective. ये common objective कैसे define होता है? This was a consistently democratic republican structure in which the right of all nationalities forming part of Russia to freely secede and form independent states. ये प्रपोजिशन रखी गई लोगों के सामने। जारिस्ट इंपीरियलिस्ट ऑटोक्रेसी से लड़ने के लिए बोल्शेविक्स ने ये प्रपोजिशन डॉक्यूमेंट कह रहे हैं, ये ये अपना क्लेम कर रहे हैं कि ये प्रपोजिशन रखी कि आप हमारे साथ आ जाइए, अगर हम लोग जंग से जीत गए तो आपको एक तरह का इंडिपेंडेंट स्टेट मिलेगी, ऑटोनॉमी मिलेगी, और ज़रूरत पड़ने पे आप जो हमारा Soviet Union glorious mother Russia बनेगी उससे आप सिसीड कर सकते हो। ये प्रपोजिशन रखी गई। Thus, the two key slogans of the national policy of Bolsheviks were one, unite, unity of the workers and peasants, uh, the common people for revolutionary struggle for democracy, and two, recognition of the right of all nationalities to self-determination to the point of secession. तो ये इनका आर्ग्यूमेंट है, क्लेम है। क्या ये रियलिटी में हुआ है? नहीं हुआ है। डेमोक्रेसी का क्लेम है, वो क्या हुआ हम सबको पता है डेमोक्रेसी के क्लेम का। जब
अच्छा, मुझे पता है क्या लग रहा है, सॉरी आप कुछ बोल रहे थे, कंटिन्यू कीजिए।
हाँ, मैं कंप्लीट कर लूँ। हाँ, राइट टू सिसीड उसका भी क्या हुआ? एक भी स्टेट पर्टिकुलरली stalin के राज में सिसीड तो होने नहीं दिया गया। यूक्रेन में भुखमरी हो गई stalin के राज में, मैन्युफैक्चर्ड भुखमरी, और ये डॉक्यूमेंटेड है। ब्रिटानिका की एंट्री मैंने यहाँ पे लिंक कर दिया है, रसिफिकेशन ऑफ यूक्रेन, उसमें आप जाके देख लीजिए, वहाँ के कल्चर को मोटा मोटा उन्होंने खत्म करने की कोशिश की थी। तुष्टिकरण तो शायद बाद में आया होगा कि जब थोड़े से मॉडरेट लोग आ गए सिक्सटीज में, stalin के बाद क्रुश्चेव वगैरह आ गए थे, वो लोग आ गए थे तो थोड़ा सा अपीजमेंट वगैरह की उन्होंने कोशिश की होगी, लेकिन stalin के अंदर तो आयरन हैंड से सब कुछ डील होता था, ऑलमोस्ट कल्चर को खत्म करने निकले थे वो। माओ के अंदर में हमने चाइना में वही देखा है। तो ये लोग कल्चर को तो मानते नहीं हैं, ये लोग सिर्फ और सिर्फ कन्वीनियंस के लिए उन्होंने रिवोल्यूशन के लिए लोगों को साथ में मिला लिया, और रिवोल्यूशन होने के बाद साफ सफाई करना शुरू हो जाता है। मज़ेदार बात और बताता हूँ, ऑपरेशन ऐसे भी होता है दूसरी तरह से। ये जो 1943 में जब ये डॉक्यूमेंट लिखा जा रहा था, उसी वही ईयर था जब जो बॉटनिस्ट निकोलाई वाविलोव थे वो भुखमरी में मर, मारे गए थे यातना सहते हुए, उनको जेल में बंद कर दिया गया। निकोलाई वाविलोव की कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग है। वो थे मेंडेलीवियन सॉरी कौन सा था, जे, जेनेटिक्स से भी वो आते थे और वो बीज वगैरह इकट्ठा करते थे और वो कृषि में सुधार लाना चाहते थे एग्रीकल्चर में। और दूसरी तरफ एक और व्यक्ति थे, वो जो थे वो कुछ सूडो साइंस वाले भाई थे और वो भाई साहब stalin के करीबी थे, तो इन्होंने इनको डिस्क्रेडिट करवा दिया था। जो ये जो भाई थे वो दुनिया के जगह जगह घूम घूम के बीज इकट्ठा कर रहे थे ताकि उसको से वो क्रॉप्स मॉडर्नाइजेशन करा पाएँ। और उन्होंने कहा कि जेनेटिक्स जो है, मॉडर्न जेनेटिक्स जो है वो फर्जी वेस्टर्न प्रोपागेंडा है और इसलिए इनको अंदर करवा दिया गया। और जो पुरानी उनकी जो उनके अपो, अपोनेंट है, लाइसेंको वो था उनका नाम, लाइसेंकोइज्म नाम की आइडियोलॉजी बहुत मशहूर है। तो वो लाइसेंको ने इनको stalin के कान भर के अंदर करवा दिया, अपनी पॉलिसी चला दिया। उनकी पॉलिसी का हम लोग ये मान सकते हैं कि कॉन्सिक्वेंस की वजह से यूक्रेन वगैरह में वो अकाल आ गया था और भुखमरी की वजह से काफ़ी लोग मारे गए थे वहाँ पे। और ये जो इन्होंने बीज रखे थे उस समय, तो ये तो इनको तो जेल कर दिया गया था, तो इनके जो चेले थे, इनके जो स्टूडेंट्स थे, उन्होंने बीज को रखने का जिम्मा उठाया था। इतनी भुखमरी आ गई थी कि उन्होंने सोचा कि बीज को बचाने की बचाया जाए कि खुद खा लिया जाए। और उसी समय नाजी जर्मनी वाले लोग भी अटैक कर रहे थे और भी तरह तरह के प्रॉब्लम्स वर क्रिएट हो। उनको ये भी डर था क्योंकि वह ठंड में बहुत ज़्यादा ठंड होती है तो बीज मर ना जाए करके, तो जैसे भी करके उन्होंने बीज को बचाया और उस चक्कर में सारे लोगों ने, एक एक व्यक्ति जो इनका चेला था जो बीज को बचाने की कोशिश कर रहा था, उसने अपनी कुर्बानी दे दी। तो रशिया का इतिहास ऐसी चीज़ों से भरा पड़ा है। और हमें ये याद रखना होगा कि निकोलाई वाविलोव के सारे बीज जो हैं, ज़्यादातर बीज आज भी स्वालबार्ड में जो बीज का वॉल्ट है, आज भी वहाँ पे रखे हुए हैं वो बीज। और इनका बीज को बीज को बेस बना के वो बैंक बनाया गया, सीड बैंक स्वालबार्ड का। तो जहाँ पे ऐसी चीज़ें चल रही हो, जितना इतना ऑपरेशन चल रहा हो फर्जी आइडियोलॉजीज के बेसिस पे, वो ये बात करें कि हम लोगों को सेल्फ डिटर्मिनेशन का राइट देंगे, तो मुझे कहीं से भी ये समझ में नहीं आता कि क्या है ये। प्रावधान नहीं है तो और क्या है?
एक्चुअली मैं अब बोलूँ?
हाँ हाँ।
हाँ, एक्चुअली मुझे वही लग रहा है, ये ना उस टाइम के पॉलिटिशियन थे और उनको उस टाइम पे ये राजे रजवाड़े हुआ करते थे, ठीक है। और उन और बहुत सारे चलो राजा निकलेंगे तो उनके बाद जो वजीर वगैरह हैं और जो लोकल मतलब पॉलिटिशियंस हैं उस लेवल के राजा के अंडर, उन लोगों के अरमान होंगे कि हम अपना राज्य करेंगे। और ये जो पॉइंट नंबर टू लिखा हुआ है, ये बेसिकली उनको प्लीज करता है एक तरह से कि अभी अंग्रेज़ों से लड़ लेते हैं, उनको निकल जैसे अ, रशिया में ज़ार को फेंका था, वैसे ही हम लोग अंग्रेज़ों को फेंक देंगे। उसके बाद अ, एक बार अंग्रेज़ों को बाहर फेंक दिया फेंक दिया, उसके बाद तुम्हारा मन हुआ अलग होने का तो अलग हो जाना। तो ये कहते हैं ना गोली देना, ये गोली देके उनको communist अप, अपना कम्युनिस्ट पार्टी में लाके अपना राज करना चाह रहे थे। मेरे ख्याल से इनके अगेंस्ट यही गया होगा कि बाकी लोग जो है वो रशिया में देख रहे होंगे कि क्या चल रहा है, तो वो इनकी बातों में उतना आए नहीं लोग।
बिल्कुल बिल्कुल, एटलीस्ट अंबेडकर, सुभाष चंद्र बोस एटसेट्रा ये लोग तो अवेयर थे ग्लोबल जियोपॉलिटिक्स से, और इन्होंने डॉक्यूमेंट भी किए चीजें, तो मोटा मोटा लोगों को पता था कि क्या गेम चल रहा है।
हाँ। करेक्ट। हम्म, तो यहाँ पे बेसिकली यही कहना चाह रहे हैं कि जो पॉइंट नंबर वन है कि वर्कर्स पीजेंट सब एक साथ हो जाएं, हम लोग मिलके हटा दें। और सेकंड पॉइंट में जो राज, राजा वगैरह है, अगर वो कल को अलग होना चाहेंगे तो हम तुम्हें अलग करने देंगे, या फिर तुम अपना राज अलग चलाते रहना, बस हमारी एक पार्टी होगी, हमारा एक कहने को एक देश होगा, तुम लोग डोमिनियन टाइप रहोगे।
बिल्कुल, चलिए और आगे बढ़ते हैं। अब ये मेंशेविक्स का क्रिटिसिज्म कर रहे हैं। मेंशेविक्स जो थे वहाँ के मॉडरेट्स होते थे सोवियत रशिया के, जो कहते थे कि जार से कुछ डील लेके हम ऑटोनॉमी पालेंगे और उस तरह से चलाएंगे। तो मेंशेविक्स का जो क्रिटिसिज्म है यहाँ पे वो सीधा सीधा कांग्रेस के ऊपर अटैक है, इनका आइडियोलॉजिकल अटैक। और इस इसको अगर हम पढ़ेंगे तो इसमें इतने ज्यादा स्ट्रॉमैन्स हैं कि मैं क्या बताऊं। यहाँ पे मैं पढ़ते पढ़ते यहाँ पे मुझे गुस्सा आने लग गया था, एक्चुअली खून सा खौलने लग गया था, बहुत ज्यादा मतलब स्ट्रॉमैन है इसमें, फर्जी आर्ग्यूमेंट्स, क्या ही कहूँ। तो अब ये क्रिटिसिज्म कर रहे हैं रिफॉर्मिस्ट का रशियन लेबर मूवमेंट में, वो कई जगह पे फेल हो गए, उनके फेलियर के पॉइंट गिना रहे हैं जो मॉडरेट्स हैं वहाँ के मेंशेविक्स, और कांग्रेस को अटैक है ये। In the struggle for democracy, they relied upon the Russian bourgeois and not on the proletariat. With the result, they capitulated the, at the very stage to the former and betrayed the revolutionary struggle. ठीक है जी। Secondly, they refused to recognize the right of self-determination of the nationalities. They repeated the bourgeois slogan, Russia one and indivisible, and offered to the nationalities only cultural rights. Their policy in practical practice amounted to supporting the oppression of the people of broader regions by the dominant great Russian nationality. Their policy thus played into the hands of bourgeois separatists of the border uh, national broader nationalists and only led to disruption of the joint people's front against Tsarism. तो ये इनका क्रिटिसिज्म है। और ये कांग्रेस के ऊपर शुरू में इन्होंने अटैक किया था कि इंपीरियलिज्म के हाथों में खेल रहे हैं ये, और ये ब्रॉडर जो नेशन की डिमांड है या पीपल्स की डिमांड है उसको सुन नहीं रहे हैं। तो ये सीधा सीधा स्ट्रॉमैन इन्होंने कांग्रेस के ऊपर लगा दिया है। Russia's toiling masses rejected the policy of Mensheviks and rallied around the slogans of Bolsheviks. We see the result in the Soviet Union, a shining example for us of a model solution to the problem of nationalities in a country with some 200 nationalities. बहुत अच्छा।
अच्छा एक चीज़ बताइए यहाँ पे ये जो मेंशेविक्स की बात कर रहे हैं that they were with the bourgeois ये उनके साथ कैसे थे? मतलब इस इसकी हिस्ट्री कैसे थी? मतलब मेंशेविक्स कॉन्ट्राडिक्टरी है।
मेंशेविक मॉडरेट्स थे जो
हाँ, वो तो मॉडरेट्स तो थे, बट उनका रशियन ये जो ब्यूरोक्रेट्स है मेरे ख्याल से ब्यूरो आप क्या कैसे प्रोनाउंस कर रहे हो रशियन?
क्या? कौन? बुर्जुआ?
बुर्जुआ हाँ। तो ये लोग वहाँ के एरिस्टोक्रेट्स थे क्या कौन थे बुर्जुआ?
हाँ, लिबरल एलिट्स, एरिस्टोक्रेट्स ये सब मान सकते हो आप। ये मॉडरेट्स हैं जो ये नहीं चाहते थे कि ज़ारिस्ट को पूरी तरह से उखाड़ फेंका जाए रिवॉल्यूशनरी स्ट्रगल में। ये चाहते थे कि ऑटोनॉमी वगैरह मिल जाए लोगों को, थोड़े से लिमिटेड कल्चरल राइट्स वगैरह मिल जाए, तो इस तरह की बात कर रहे थे। और ये जो मैं बोल्शेविक्स है वो पूरी तरह से उखाड़ फेंकना चाह रहे थे रिवॉल्यूशन में।
हाँ, तो बेसिकली मेंशेविक्स ये कह रहे थे कि आप अ, सबसे ऊपर जार हटा दो बट ब्यूरोक्रेट्स रहने दो और बोल्शेविक्स ये कह रहे थे कि जार भी हटा दो और ब्यूरोक्रेसी भी हटा दो जो उस ऊपर की है जार की।
हाँ, एक तरह से पूरा सिस्टम उखाड़ दो, ये है। अब ये दोनों के दोनों मा-, मा-, marxist का हिस्सा ही है, मार्क्स, marxist पार्टी का ही हिस्सा है दोनों, ये याद रखने की जरूरत है हमें।
बट हाँ बट कांग्रेस तो ऐसा नहीं कर रहे थे ना।
ये ये इस टाइम पे
नहीं कर रही थी कांग्रेस, इसलिए स्ट्रॉमैन कहा ना मैंने।
ये एक क्वेश्चन है, देखो lenin lenin तो मर गया था 1924 में, राइट?
हम्म, हम्म।
तो ये उसके 20 साल बाद लिखा है और stalin मरा था आई थिंक 58 या लेट 50 में मरा था वो, राइट?
हाँ। हाँ।
फिफ्टी टू नहीं हाँ फिफ्टी एट।
हाँ, तो तो ये जब है, this is before the World War Two, right? अभी सिर्फ वर्ल्ड वॉर वन हुई है।
हाँ।
वर्ल्ड वॉर वन में जहाँ तक मेरे को याद है ये ग्रेट फैमिन अभी हो चुका है या हो रहा होगा इस टाइम पे जब ये लिखी गई होगी।
हाँ। ये, ये 1943 में लिखी गई है ना, तो हो चुकी है।
हाँ, तो तब ग्रेट फैमिन चल रहा था, if I am not wrong. वो वो जो यूक्रेन वाला है ना, I think, हाँ आई थिंक उस टाइम चल रहा था।
हाँ, यूक्रेन वाला।
तो बट वो बाहर नहीं निकल रहा था क्योंकि इन्होंने काफी कुछ दबा के रखा ना।
ऑब्वियस सी बात है।
वो तो- हाँ हाँ, और उस टाइम तो इतनी टेक्नोलॉजी भी नहीं होती थी तो <coughs> एंड lenin वो सॉरी ये वो जो stalin था वो technically he was not following the actual principle set by Lenin, right?
ऑब्वियस सी बात है, दबा के रखेंगे।
हम्म अच्छा अच्छा उसकी डेथ 1953 में थी सॉरी बीच में।
वो वो हम्म, हम्म, हाँ तो मतलब जब जब ये था जिंदा तो तब तो वो फुल पीक पे था बिकॉज वर्ल्ड वॉर टू में तो उसका बहुत बड़ा हाथ था ना, वर्ल्ड वॉर टू में उसका।
हाँ जी कंटिन्यू।
तो ये क्वेश्चन ये है मेरा क्योंकि वर्ल्ड वॉर टू नहीं हुई थी।
वर्ल्ड वॉर टू चल रही है ना।
हाँ वर्ल्ड वॉर टू चल रही है, हाँ you right. World war two कब स्टार्ट हुई थी?
Thirty seven, thirty eight, thirty nine से माना जाता है, 39 से माना जाता है, इससे पहले थोड़ा बहुत
हाँ स्टार्ट हो गई थी हाँ। पर रशिया में कब घुसे थे वो? रशिया में अभी घुसे नहीं होंगे वो।
हाँ, 42 के आसपास घुसे थे रशिया में अटैक हो गया था।
हाँ पर ये फोर्टीज में लिखी है ना तो अब अभी घुसे नहीं थे तो रशिया का इम्पैक्ट नहीं देखा था इन्होंने। वो वो हमको
जब ये वाविलोव जब ये वाविलोव मरे थे, इसी ईयर में मरे थे 43 में, तब वहाँ तक आ गए थे नाज़ी लोग।
हम्म हम्म हम्म। हाँ पर तब भी I won't say कि Russia had gone full fledged into this this one so interesting time because they अगर वो रशिया को वॉर करते हुए देखते तो then they might have thought कि नहीं यार ये शायद हमारे लिए पॉलिसी ठीक नहीं है।
एक बात बताओ, आज़ादी के बाद भी अगर आप Marxist इन लोगों को पढ़ोगे नैरेटिव को, तो ये चेंज नहीं होता है। सारी हकीकत सामने, चाहे रशिया के भी, चाहे चाइना के भी माओइस्ट की भी आज़ादी, सॉरी उसकी भी असलियत सामने आ गई, उसके बाद भी कहाँ नैरेटिव चेंज हुआ है।
हाँ वो कहते वो उनका उसका उनका एक काउंटर नैरेटिव होता है।
मोटा-मोटा
वो कहते हैं कि ये ये प्योर lenin डॉक्ट्रिन इन्होंने कभी फॉलो ही नहीं किया। उनका ये होता है।
ये एक ये, नहीं नहीं ये इस्लाम जैसा ही है कि मतलब जो असली शरिया है कहीं इम्प्लीमेंट ही नहीं हुआ, भले पचास देश ऐसे हैं।
किसने फॉलो किया, मैं ये जानना चाहता हूँ।
वैसे ही इनका है कि रशिया, चाइना, नॉर्थ को नॉर्थ कोरिया तो नहीं है बट जितने भी communist देश हुए हैं वहाँ पे असली communism तो कभी मतलब हुआ ही नहीं।
तो ये नाच ना जाने आंगन टेढ़ा वाला माम, मामला कर देते हैं। और एक और इनकी फैलेसी है लास्ट पैराग्राफ में, आर्गुमेंटम एट पॉपुलम वाला, कि बेसिकली बोल्शेविक मूवमेंट अगर पॉपुलर हो गया जनता में तो वो आइडियोलॉजिकली सुपीरियर है मेंशेविक से। तो वो एक और फैलेसी है कि जो पॉपुलर है वो सही है, जो कि हमारे शरिया प्रमोशन वाले भाई लोग खूब कहते हैं कि दो बिलियन और इसलिए हम लोग ग्रेट हैं वगैरह वगैरह। खैर,
हाँ मेरे ख्याल से हाँ, बट वो सही कह रहे हैं अभी मतलब आईसीजी कि इस टाइम तक ना मेरे ख्याल से stalin की असलियत सामने आई नहीं थी पूरी तरह से जब ये किताब लिखी गई होगी।
हाँ।
हाँ जी।
यस, उस समय तक पब्लिक डोमेन में नहीं आई थी और अंदर तो सबको पता चल चुका था तब तक, लेकिन हाँ पब्लिक डोमेन में नहीं आई थी।
हम्म।
रशिया के अंदर सबको पता था, communist पार्टी को पता था, ये हम लोग मान सकते हैं बिल्कुल। communist पार्टी की जो लीडरशिप थी, चाहे वो india के हो चाहे वो कहीं और दुनिया के किसी भी कोने में, सबको ये तो पता है।
और ए, एक और चीज एक और चीज आयो एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट हो जाता अगर वो चाइनीज रेवोल्यूशन देखते क्योंकि Chinese revolution was next door and they would have seen कि कितनी ब्लडी रेवोल्यूशन थी वो। तो then they might उनके कान शायद खड़े हो जाते।
चाइना में तो मल्टीपल चीज़ें हुई हैं। पहले तो चाइना का खुद का रेवोल्यूशन जो है लॉन्ग मार्च वगैरह कह सकते हो, उसके बाद माओ का जो कल्चरल रेवोल्यूशन है वो वो दो स्टेप तो यहीं हमने काउंट कर लिए, इतना खून खराबा वहाँ पे हुआ है।
हम्म वो जो रेड बुक वाला। हाँ।
और भी बहुत सारे देश हैं यार, उनका जार नुल था कंबोडिया वाले लोगों का,
हम्म।
खमेर रूज का, बेसिकली वो चाहता था कि पूरा कल्चर हटा दिया जाए, जीरो ऐसे दुनिया भर में एग्जांपल्स हैं अपने पास।
वो तो बहुत बाद में हुआ था वो तो वो, वो तो बहुत ही बाद में हुआ था। हम्म। नहीं मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि फोर्टी सिक्स में हो गया था Chinese revolution if I am not wrong हमसे
फोर्टी नाइन तक चल रहा था।
हाँ। 49 के आसपास।
46 में स्टार्ट हो गया था सिक्स तो तीन साल दो साल तीन साल चला तो मतलब उसी टाइम पे।
हाँ।
ये इसके बाद हुआ था इनके लिखने के बाद। वही है ना अगर एक आध साल ऊपर नीचे होता ना तो ये एटलीस्ट चाइना का देखने के बाद तो इनकी शायद थॉट प्रोसेस में कुछ there would have been some change क्योंकि चाइना का बहुत ब्लडी था। क्योंकि चाइना को ना इंडियन वाले जो marxist है ना वो इग्नोर कर देते हैं। वो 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 रशिया मॉडल को हमेशा देखते हैं।
यप, चाइना का क्या रशिया को भी इग्नोर कर देता है। नहीं, नहीं मतलब इग्नोर करने को आए तो वो रशिया के भी स्टालिनिस्ट और ये सारी चीज़ों को तो इग्नोर मार देते हैं।
हम्म? नहीं, उसको करते उसको एडमिट करते हैं कि हाँ रशिया का तब भी था। चाइना को तो वो कंसिडर ही नहीं करते काफी ज्यादा। वो कहते हैं ये ये नहीं था। ये नहीं था।
नहीं नहीं बट वो माओवादी की जो हम बात कर रहे थे माओ तो वही वो तो चाइनीज इंस्पायर्ड ही है ना।
हाँ, वो ब्रांड जो है ब्रांड ऑफ
तो नाम ही नाम ही
वो ब्रांड है सिर्फ वो सिर्फ ब्रांड है और और कुछ नहीं है।
फंक्शनिंग। नहीं, नहीं, वो पर्टिकुलर मतलब आइडियोलॉजी है पूरी की पूरी, वो डॉक्यूमेंटेड है, उसको भी कभी चर्चा करेंगे हम लोग। Marx Leninist brand of sorry Mao brand of Leninism, ये एक अलग है, स्लाइटली डिफरेंट है वो, और थोड़ा ज़्यादा सख्त है, वो भी है, उसको भी देखेंगे।
नहीं चल देखेंगे देखेंगे सर ये this is a good topic at least हम दो तो जो बैठे हुए हैं we both at least would be interested to listen कि क्या है।
वो
अब आगे चलते हैं और हम डाइग्रेस करेंगे।
करेक्ट।
अब एप्लीकेशन टू india बता रहे हैं, तो क्या प्रिंसिपल्स है हमारे पास कि इंडिविजुअल नेशनलिटीज को रिकॉग्नाइज करना है, फाइट टू इंपीरियलिज्म के लिए उनको मोबिलाइज करना है, fight to fight against bourgeois वो उनको मोबिलाइज करना है, और ये वादा करना है कि जब हमको आज़ादी मिल जाएगी तो आपको सेसेशन का राइट आपको देंगे हम। तो अब ये कहते हैं, अब ये बताते हैं कि ये हम लोग कम्युनल प्रॉब्लम से डील करने के लिए इस फ्रेमवर्क को यूज कर सकते हैं। तो वो कह रहे हैं कि India was not a nation in the modern sense from time immemorial. ये वो स्टेटमेंट दे रहे हैं, quite clear that India was not a nation in the modern sense from time immemorial. अब मेरे को ये बताओ कि दुनिया का कौन सा ऐसा नेशन है जो नेशन रहा है from the time immemorial in the modern sense, nation state के सेंस में कौन सा ऐसा देश है दुनिया का?
नहीं इसमें मैं आई थोड़ा सा मैं वो करूँगा क्योंकि india इतना वास्ट था। अगर ये देख रहे हैं they are now looking it towards Great Britain को देख रहे हैं ये मोस्टली जब ये बात कर रहे हैं। और यूरोप में भी जो
तो ब्रिटेन कब नेशन स्टेट बना है भाई?
नहीं नेशन स्टेट नहीं पर वो एक स्टेट तो था।
इन्होंने वर्ड क्या यूज किया है? वर्ड ये है, क्लेम यूज किया है कि nation in the modern sense from the time immemorial.
अरे नेशन तो वो Exist ही नहीं करते थे वो नाइनटी सेवनटीन सेवेंटी सिक्स में तो नेशन वाले स्टार्ट होने शुरू हो गए वो यूएस का देखने के बाद ठीक है। बट मैं कह रहा हूँ कि ये जो कहते हैं ना मतलब ये जो कह रहे हैं जो नेशन पर से जो ग्रेट ब्रिटेन ने क्योंकि एक्चुअली तो इंग्लैंड था और उसने फिर वो बाकी जोड़ जोड़ के ग्रेट ब्रिटेन बनाया था मेरे को लगता है ये उसको देख रहे हैं because ये कंपैरिजन वही that is the closest comparison जो मुझे लग रहा है।
इनका फ्रेमवर्क जो है, मैं, हाँ, मैं, मैं क्लिप बताता हूँ, इनका कंपैरिजन है बोल्शेविक रशिया से, और कुछ नहीं इनका देखने का तरीका।
वही है इनके लिए।
वो भी बहुत बड़ा था, वो भी बहुत बड़ा था, वो भी बहुत बड़ा था साइज में।
लेकिन ये, ये खुद देख सकते हैं कि भैया इनका कौन सा दुनिया का यार कौन सा नेशन है जो मॉडर्न सेंस में टाइम मेमोरियल, इमेमोरियल से नेशन रहा हो, और ये इस तरह का स्ट्रॉमैन बना के हासिल क्या होगा?
रोम, रोम नहीं नहीं रोम है, मैं कहता हूँ अ, अ, रोम कह सकते हो, अ, वो वो था नेशन, और एम्पायर भी बहुत बड़ा था वो, अगर उस हिसाब से देखना है, क्योंकि उसमें वो सेनेट वेनेट भी होती थी, सेनेट भी होती थी उसमें।
ठीक है। यार रोम है कहाँ आज? रोम है कहाँ?
नहीं नहीं, मेरे ख्याल से वो नहीं, अभी तो इटली रह गया ना सिर्फ।
हाँ अब तो इटली रह गया, पर अब तो इटली तो वो दैट्स नॉट एन, वो तो हम इ- इनके मतलब करिए।
और इटली कैसे बना है वो? हम लोग, हाँ, हम लोग इस चीज पे तो एग्री कर सकते हैं ना कि कोई भी नेशन जो है,
कोई भी नेशन नहीं था। तो वही चाइना।
हाँ I agree agree, I think we all three agree on that.
जी जी।
ठीक है, from the days of Ashoka and Akbar ये कह रहे हैं nation building in India begins as in the case of all countries with the advent of capitalism. वो ये कह रहे हैं कैपिटलिज्म के साथ नेशन बिल्डिंग india में शुरू होती है। ये पूरी तरह से हम लोग कवर कर चुके हैं ब्रिटिश हिस्टोरियोग्राफी इन india में कि कैसे, अ, नेशन स्टेट शुरू होती है। This takes place in India with the British conquest. वो ये कह रहे हैं india एज अ नेशन बनता है ब्रिटिश कॉन्क्वेस्ट के साथ। It is true that even before the British conquest, large feudal imperial states have had come into existence, which had which extended their sway over the almost whole of India. But these states did not develop m- into multinational states, as in the case of Eastern European states. ठीक है जी, तो मोटा-मोटा ये यही कह रहे हैं कि लार्ज फ्यूडल स्टेट्स रहती थी और उनका स्टेज ऑलमोस्ट india पे भी रहती थी, लेकिन मल्टीनेशनल स्टेट्स जो होती है, जैसे कि मल्टीपल कल्चर्स उसके अंदर एक स्टेट में हो, वो ये दावा कर रहे हैं कि नहीं होता था। इनको किसने ये हिस्ट्री बता दी है? ऐसी कितनी ही एम्पायर बता सकते हैं जहाँ पे मल्टीपल कल्चर्स रहते थे, मल्टीपल फेथ्स को वो राजा ही एंडोर्स करता था। बुद्धिज्म, जैनिज्म, हिंदुइज्म, ये तीन चार तो एक साथ में स्टेट एंडोर्स करता था।
Sir Delhi में जितने भी स्टेट्स थे,
मतलब कहाँ से इन लोगों ने क्या फूका है जो ये लिख रहे हैं,
दिल्ली में मुगलों का भी राज था, पर उसके अंडर ही कितने हिंदू, अ, बुद्धिस्ट और ये अ, सारे डिफरेंट फेथ के लोग रहते थे।
राइट? क्योंकि इनका दावा है ना मल्टीनेशनल स्टेट्स और ने, नेशन को ये एक कल्चरल पीपल मांग रहे हैं, पीपल वो फॉलो कल्चर, वो नेशन मान रहे हैं। तो मल्टीनेशनल स्टेट से तो वही है कि ऐसे एम्पायर जिसके अंदर में मल्टीपल पीपल रहते हैं और अच्छी तरह से रहते हैं, तो वो था अपने हिस्ट्री में। इनको किसने फुका दिया है ये हिस्ट्री? ऑब्वियस सी बात है, ब्रिटिश हिस्टोरियोग्राफी सीरीज में जो हमने कवर किया था ब्रिटिश का नैरेटिव, वो कार्ल मार्क्स से फूका था और उसको इन्होंने रोल किया और मजे से फूक के हमको पैसिव में फुका रहे हैं।
<laughs> अच्छा था ये।
खैर, they had already disappeared before the advent of capitalism. The process of nation building in India begins under the British state in India, under the condition of struggle against imperialist exploitation. ये रशिया की स्टोरी को यहाँ सुपर इम्पोज करने की कोशिश कर रहे हैं।
नहीं बट यहाँ पे ये चीज़ भी भूल जाते हैं कि अ, ये कह रहे हैं कि ये नेशनैलिटी है जो इंडियन नेशनैलिटी ये india में तभी आई जब ब्रिटिश आए। एक तो कैपिटलिज्म की वजह से, दूसरा क्योंकि अ, जितने भी इंडियन स्टेट्स हैं वो यूनाइट हो गई टू फाइट अगेंस्ट ब्रिटिश जैसे कि रशिया में टू फाइट अगेंस्ट ज़ार सब लोग इकट्ठे हो गए।
हाँ, ये वो सिमिलैरिटीज बता रहे हैं।
हाँ, लेकिन अभी जो मुगल्स के टाइम पे जो सारे किंगडम्स इकट्ठे हुए थे हिंदू किंगडम्स तब उनमें नेशन स्टेट का नहीं था।
यस।
या फिर जब अ, बाहर से मतलब अ, आप लगा लीजिए इंडस की दूसरी साइड से जब हमला होता था तो सारे के सारे जो इंडियन राजा थे, राजपूत राजा वो सारे इकट्ठे होके उसको लड़ने के लिए चले जाते थे। तो वो बिना उसके चले जाते थे कि हमारे एरिया में कोई और नहीं आएगा, हम भले ही आपस में लड़ते रहें, लेकिन बाहर का आदमी नहीं आना चाहिए।
यप,
वो तो जब इतने सारे अटैक हो गए थे फ्रॉम अफगानिस्तान और वो मंगोलिया के, तब इनको अकल आ गई कि हम आपस में एक दूसरे का सर बाद में फोड़ेंगे, तो भाई पहले अपने आप को बचा लो फ्रॉम एन एक्सटर्नल फोर्स।
हाँ, करेक्ट करेक्ट। तो बस उसमें उसका मतलब तो यही हुआ ना दे एक्नॉलेज्ड कि जो बाहर मतलब हम लोग एक यूनिट है और जो वहाँ से आ रहे हैं that is an external force.
Yup.
Sir इसमें एक एडिशन करूँगा मैं, अ, ये नहीं था हमेशा ऐसा, ये बहुत कम एरियाज में था, वो बचे रह गए। ठीक है, जैसे वो राजपुताना, मराठा, इनमें था। आप अगर देखो जो ऊपर वो पानीपत की लड़ाई और ये सब जो हुए थे ना, उनमें नहीं था। अदरवाइज जो जो 1857 की जो म्यूटनी हुई थी वो आधी तो फेल करी थी कि वो जो बाकी राजा थे वो they sat behind the goras.
लड़ाई करेक्ट।
हाँ, चलिए पॉइंट पे वापस आ जाते हैं थोड़ा-सा। एक चीज़ मैं फैलेसी हाईलाइट करना चाहता हूँ इन लोगों की कि ये कह रहे हैं कि अ, जो india है उसके अंदर में नेशंस नहीं थे या मल्टीकल्चरल स्टेट्स, मल्टीनेशनल स्टेट्स नहीं थी, और ये रिकॉग्नाइज करते हैं कि जी नेशन स्टेट्स जो है ये एग्जिस्ट नहीं करी india के अंदर में, लेकिन कुछ ही पेज पहले ये उम्मा को नेशन मान रहे थे। तो ये मतलब एक जगह पे आप मान रहे हो कि नेशन स्टेट एग्जिस्ट करता है, कि मुस्लिम्स के लिए वो ये कह रहे थे कि they are a nation and we acknowledge their right to nationhood, और यहाँ पे वो कह रहे हैं कि india के India was not a nation और सिर्फ ब्रिटिश ने बनाया। तो क्या अब उम्मा को ब्रिटिश ने बनाया है?
ये कॉन्ट्राडिक्टरी है सर, ये कॉन्ट्राडिक्टरी है। ये अ, ये जो लिखता है वो अगले दिन फिर उठ के वापस लिखता है, वो भूल जाता है उसने पी- पीछे क्या अ, हवाई फायर मारी थी। ये
तो अपने ही कॉन्सेप्ट में खुद ही मतलब घ- घालमेल कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं फटाफट।
अब ये कह रहे हैं कि सिंगल एंटिटी बनाने का जो नैरेटिव है वो ब्रिटिश एरिया में चला था और ये हम लोग मार्क्स के उसमें पढ़ चुके हैं, जो Marxist हिस्ट्री या ब्रिटिश हिस्ट्री दोनों में हम लोग ये पढ़ चुके हैं। तो यही था नैरेटिव। लिबरल्स ने यही उठा लिया नैरेटिव और ये चाहते थे कि ब्रिटिश की इमेज में india को बनाया जाए, मोटा मोटा सोशल रिफॉर्म करके।
वो कुछ हद तक सही भी है, वो कुछ हद तक सही है because अगर ब्रिटिशर्स नहीं आते india में आ,
मैं हाँ मैं मैं उसको एक्सप्लेन करता हूँ कि ये जो लिबरल्स था उनकी थॉट ये थी कि ब्रिटिश ने सारा काम कर दिया, नेशन बिल्डिंग के बेसिक स्टेप्स खड़े कर दिए हैं, अब यहाँ से हम लोग टेक ओवर करते हैं और ब्रिटिश की इमेज में हम लोग नया india बनाएंगे, ये इनका कहना है।
हम्म, वो ब्रिटिश की इमेज में है कि नहीं वो that's a bit debatable, but yes बाकी जो what you are saying I 100% agree with you, क्योंकि अगर ब्रिटिशर्स नहीं आते,
नहीं, नहीं, मैं नहीं कह रहा हूँ, मैं मैं नहीं कह रहा हूँ, ये ये लोग कह रहे हैं, marxist कह रहे हैं।
नहीं नहीं मैं इनसे एग्री करता हूँ उस पर, क्योंकि अगर ब्रिटिशर्स नहीं आते ना तो आज आपके पास जो india है ना वो कुछ ट्वेंटी डिफरेंट कंट्रीज होते।
चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ से।
हम्म।
तो अब ये है, ये जो है हर जगह पे अब मोनोलिथिज्म अप्लाई करने की कोशिश करेंगे कि नेशनलिस्ट का क्लेम के ऊपर ये अब अटैक कर रहे हैं कि नेशनलिस्ट लोग कहते हैं कि India is one nation and India has been one nation since time immemorial. तो चाहे वो चंद्रगुप्त मौर्य के समय से जाएंगे, वहां से अशोक, अकबर और आगे आगे जाते हुए शिवाजी, ये सब बोलते हैं कि वन नेशन है इनका। तो और उन्होंने कहा self rule was India's birth right, जो नेशनलिस्ट का क्लेम बता रहे हैं ये as a nation, India is a nation, this slogan became the banner of the rising tide of the patriotic middle class movement of those days. From Himalaya to Kanyakumari, one people, one nation, one language, one state. These became the slogans which inspired and unified the nationalist movement, who said India was not a single nation, that it could not have a single language, that it could not build its own free state. ये nationalist लोग सवाल पूछते थे लोगों से। Only the imperialists do this thing. जो ये नैरेटिव नहीं मानता है कि India is one state but it has one continuous history, वो नेशनलिस्ट लोग कहते थे वो लोग इंपीरियलिस्ट है, वो देशद्रोही हैं। Thus run the nationalist argument. Since those days, India as a single nation has become a tacitly accepted axiom of the nationalist movement. लेकिन ये भी स्ट्रॉ मैन है, ये बिल्कुल स्ट्रॉ मैन है, क्योंकि indian nationalist movement में मल्टीपल स्टैंड्स हैं।
अच्छा नहीं बट इसमें मज़ेदार बात जी, जी, कंटिन्यू सॉरी।
मल्टीपल स्टैंड्स कैसे कैसे हैं? हाँ, मल्टीपल स्टैंड्स कैसे कैसे हैं मैं पहले ही बता चुका हूँ। कांग्रेस के अंदर दो दल तो थे ही थे, नरम दल और गरम दल, वो थे।
हम्म।
फिर उसके बाद में हिंदू महासभा आ जाता है, वो है, फिर अंबेडकर का आ जाता है और अलग से सोशल रिफॉर्मर्स भी थे। ये सारे के सारे मोटा-मोटा इस चीज़ पे तो विश्वास करते थे कि india is a one nation, लेकिन कोई भी इनमें से ये नहीं कहता कि there should be only one language, one culture, one state. ये पूरी तरह से स्ट्रॉमैन है और ग्रॉस डिस्टॉर्शन है फैक्ट्स का। और ये मैंने इग्नू की बुक का रेफरेंस यहाँ पे दे दिया है indian national movement पे, जहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है कि सबके क्या-क्या ओपिनियंस थे। सारी चीजें डॉक्यूमेंटेड है, उसके बाद ये लोग झूठ बोलते हैं मुंह पे, ये झूठ है।
ये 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 बहुत अच्छा आपने पॉइंट बोला है, क्योंकि यही लॉजिक इन्होंने <clears throat> ये उम्मा ने अप्लाई करने की कोशिश करी इन वो ईस्ट Pakistan सेपरेट हुआ था ना।
हाँ, या या बांग्लादेश और Pakistan.
हाँ, इन्होंने वही करने की कोशिश करी थी बंगालियों पे कि तुम्हारे को उर्दू सीखनी पड़ेगी, तुम्हें ये करना पड़ेगा, और उसका नतीजा इन्होंने देख लिया 71 वॉर में कि they retaliated and they did they they try to do exactly the same thing जो इनकी ये लिखा हुआ है ना, इन्होंने they try to implement it. So yes, thought वही था इनका।
हुँ, नहीं बट इसमें एक चीज़ ये चीज़ थोड़ा बहुत india में भी हुआ था कि हिंदी को बनाएँगे ट नेशनल लैंग्वेज ये कोशिश हुई भी है और अभी भी चल रही है।
हिंदू हिंदू हिंदुस्तान वाला Hindu Mahasabha, that's only like small proportion of what the overall movement was.
हाँ, हाँ, करेक्ट। हाँ, बट कुछ-कुछ थे बट आप सही कह रहे हो ये मतलब सारे nationalist movement को इसे मतलब इ इसी लाइन में डालना इज़ not correct. But इसमें मज़ेदार बात ये है कि इस नेशनलिस्ट जो जिनको ये नेशनलिस्ट बोल रहे हैं उसमें मेनली कांग्रेस को डाल रहे हैं।
Yes, Congress है।
है ना? अ, अब वही मैं अगर हाँ, बट अभी अ, अभी मैं वापस राहुल गांधी पे आ रहा हूँ।
हाँ हाँ, तो टारगेट वही है, टारगेट is Congress.
राहुल गांधी ने पत मतलब अब मतलब बेसिकली इसका ये मतलब हुआ कि उसी के जो एंसेस्टर्स थे, जब ये कांग्रेस स्टार्ट हुई थी, they were talking about one nation state. मतलब ये कुछ हद तक उन्हें उनका स्टैंड रहा होगा कांग्रेस का।
कांग्रेस का हमेशा से स्टैंड था सर।
हाँ, करेक्ट।
कांग्रेस इनिशियली नेवर वांटेड कि भाई india स्प्लिट हो।
और आज हाँ, नहीं that is correct but at least जो इनका ये स्टैंड है कि India has been a nation immemorial from Himalayas to Kanyakumari, this was their stand. तो आज अगेन राहुल गांधी कहाँ से सीख के आए हैं? It is
I think उसका मैं आंसर दे सकता हूँ partly, but I will disagree with it. वो बेसिकली हिंदुइज्म को कहते हैं कि भाई क्योंकि यहाँ सब जगह हिंदुइज्म फैला हुआ था तो इसको, और क्या था कि अगर आप देखो अशोका ने भी नियरली पूरा ये कवर ही कर रखा था, और उसके बाद भी मतलब ये जितना भी ये ये सब कॉन्टिनेंट था ना, इसमें कभी वो चोला किंगडम आ जाता था, कभी वो गुप्ता आ जाते थे, राइट। वो आपस में ही इतने ही एरिया में घूमते रहते थे, इससे ज्यादा नहीं घूमते थे। तो अगर उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखोगे तो आप कह सकते हो कि जैसे अब अब चाइनीज में भी वो जैसे वो मंचूरियन हो गए, ये हो गए, बट वो वो कहते हैं कि because ये लैंग्वेज, कल्चर, फूड, वो सब के हिसाब से कहते हैं कि हाँ भाई वी कैन कंसिडर कि ये थे, क्योंकि ये आपस में जो भी किंग था वो जाके कहीं वो चाइना नहीं जाता था कूच करने या टिबेट नहीं जाता था, वो जाता था तो इतने ही एरिया में जाते थे ये। तो वो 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 मेरा that is the rationale I can give. Hundred percent would be right to disagree with me.
नहीं, that is correct, that is correct कि मतलब चाइना का एक स्पेसिफिक टेरिटरी था जो उनके जियोग्राफिक मतलब कंस्ट्रेंट्स की वजह से लिमिटेड था कि चाइना उतने एरिया में जा सकता था, उसके बाद फिर डेजर्ट आ जाता है उनका, गोबी डेजर्ट वगैरह, वो क्रॉस नहीं कर सकते।
Gobi desert
india का भी सेम था, एक तरफ हिमालय आ जाएगा, एक तरफ थार आ जाएगा, नीचे समुद्र आ जाएगा, तो बस इतना सा एरिया बचा मतलब जो एक्सेसिबल लैंड है। तो ये एक ऐसा लैंड था जहाँ पे लोग राज कर सकते थे, 80-90% एरिया कोई अच्छा इंपीरियलिस्ट आ भी गया।
और फर्टाइल था।
हाँ, फर्टाइल था।
हम्म।
नहीं बट करेक्ट करेक्ट बट इससे वो नहीं समझ आता कि राहुल गांधी का मतलब माइंडसेट कैसे चेंज हुआ है।
ए, सर आप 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 बात भी किस बंदे की कर रहे हो कि
फ्रॉम
देखिए राहुल राहुल जी का माइंड डिकोड करना थोड़ा मुश्किल काम है।
छोड़ो उसको छोड़ देते हैं।
<laughs> he is a legend in his own right.
अब यहाँ पे मैं कह रहा हूँ कि ये जो ये बता रहे हैं, this conflict between an old and wrong conception of India being one nation still prevailing among the bulk of our nationalist movement and the unfolding reality of multinational development is one of the biggest hindrances to the solution of the communal problem. Marxist-Leninist teaching as applied to this re- reality enables us not only to understand it but to solve this problem as well. ये इनका दावा है। ठीक है जी। अब the proletariat armed with this advanced theory knows that within the womb of Indian national movement now preparing the ground for the free and democratic India are throbbing not only one but many baby nations. Comrade Stalin spoke of such a development as early as 1925. Comrade Stalin ने 25 में प्रोक्लेमेशन भी कर दिया था। Who could have imagined that old Tsarist Russia consisted of no less than 50 nationalities and ethnic groups? However, by breaking old chains and bringing a number of these forgotten people and nationalities on the scene, the October Revolution gave them the new life and new development. Nowadays, India is spoken as a whole, single whole. Yet, there can be hardly any doubt that in the case of a revolutionary upheaval in India, many hitherto unknown nationalities, each with its own language and own distinctive culture, will emerge on the scene. ये stalin के वर्ड्स हैं। अब मैं कहता हूँ आपको स्वाद आ गया अंकल stalin के साथ रह के, माओ अंकल की कल्चरल रिवॉल्यूशन का भी स्वाद ले लें, पोल पॉट के खमेर रूस का जार नूल जिसमें उसने काफी सारे लोगों का कत्ल कर दिया था कल्चर मिटाने के चक्कर में, यही नैरेटिव की वजह से आया है।
ये नैरेटिव को बेचते हैं और उसके बाद पलट जाते हैं।
इसमें सरप्राइजिंग बात यह है कि अभी वो उसको बीस साल ही हुए मरे हुए lenin को, उसका नाम ही हट गया है। ठीक है, अभी
अंकल stalin है, अंकल stalin सब कुछ है।
हम्म, चल चल रहा है।
हाँ, कॉमरेड stalin के बारे में बोल रहे हैं अब सिर्फ ये।
ये है, मतलब सीधा कह रहे हैं कि india एज अ नेशन वो डिनाई कर रहे हैं फ्लैट आउट। अब कौन है जो इंडियन जो इस बात से अग्री कर सकता है? अब आगे बढ़ते हैं, ये इनका और काम है जो 1946 में तो ब्रिटिश कैबिनेट मिशन आया था india में, उसको इन्होंने मेमोरेंडम सब सबमिट किया था पीसी जोशी ने, उसका भी मैंने रेफरेंस डाल दिया है। टीसी जैकब का आर्टिकल है उसके अंदर, वो टेक्स्ट मुझे मिल गया। तो we suggest that the provincial government should be charged with the task of setting up boundaries commission to redraw the boundaries on the basis of natural ancient homelands of every people, यानी कि इंडिपेंडेंट नेशनलिटीज उसके बेसिस पे बाउंड्रीज रीड्रॉ की जाए, so that the demarcated provinces become as far as possible linguistic and culturally homogeneous national units. People of each such unit should have unfettered right of self-determination, that is the right to decide freely whether they will join the Indian Union or form a separate sovereign state or another Indian Union. ये कह रहे थे वो। अब इस प्रस्ताव पे जाते तो कितने ही टुकड़े पहले ही हो चुके होते india के। इसके अंदर ये प्रिंसली स्टेट को तो काउंट, काउंट ही नहीं कर रहे हैं, उनको भी राइट था किसी को भी ज्वाइन करने का। जो सिर्फ और सिर्फ ब्रिटिश गवर्न्ड हिस्से थे, ये उन्हीं की बात करें कि उन्हीं को रीड्रॉ करो और इंडिपेंडेंट नेशंस बना दो, उसके बाद प्रिंसली स्टेट्स को भी ऐड कर लो, उनको भी राइट दे दो सीड करने का। तो ये इनका प्रस्ताव ऑफिशियल
राइट दे दो ना सेसीड करने का, जरूरी नहीं है वो करे, जैसे हैदराबाद वाला तो कर ही नहीं रहा था।
हैदराबाद वाले से दबाव बना के करवाया गया था सब कुछ।
हाँ हाँ, वो तो उसको कैप्चर कर, उसको वो आर्मी ले छोड़ दी थी ना, तीन दिन में फिर कर दिया था, अदरवाइज वो तो तैयार नहीं था ये वो।
तो कोई भी ऐसे नहीं मानता।
हाँ, वो नहीं मानता, वो नहीं मानता। अ, उन्हें तो जूनागढ़ वाले का भी यही किया था इन्होंने, राइट। तो
तो मोटा-मोटा आप देख रहे हो कि क्या बीज डाल रहे थे ये लोग 1946 तक ये टुकड़े-टुकड़े वाले ही बीज डाल रहे थे।
इससे इनको फायदा क्या होता था वो अभी तक नहीं समझ आया मेरे को।
वो खैर हम लोग बाद में भी डिस्कस करेंगे, तो ये इसको क्विकली।
तो इनका फायदा वही था कि ये सिर्फ आप नहीं नहीं इनको इनको सिर्फ यही फायदा था कि इनका अपना मतलब पॉलिटिकल पार्टी जो थी ना ये,
वो मेन स्ट्रीम हो जाए।
हाँ बेसिकली ये लोग जो हैं इनका राज आ जाए कांग्रेस हटा के, कि जनता भी खुश रहे, मतलब क्योंकि ये communist हैं तो बात हो रही है मतलब कॉमन लोगों की, और जितने राजे अ, रजवाड़े हैं वो भी खुश हो जाएँ कि भल- अगर ये आ गए तो हमारा राज चलता रहेगा।
Because after independence, IO correct me if I am wrong, there was no Janata Dal. Janata Dal तो बहुत बाद में फॉर्म हुआ था। तो जो मेन इनका ऑपोजिशन होता था वो कम्युनिस्ट पार्टी ही होती थी।
नहीं, जनसंघ था ना वो शुरू से।
अ, आई थिंक communist पार्टी का, का काफी होल्ड था।
संघ तो संघ तो नेशनलिस्ट आ गए ना, संघ तो नेशनलिस्ट हो गए, बट नॉन नेशनलिस्ट जो मतलब कांग्रेस और इनके अलावा जनता पार्टी मेरे ख्याल से वो अलग बात कर रहे हैं, जनसंघ की नहीं, जनता पार्टी
वो तो बहुत बाद में आई थी।
बहुत बाद में आई जनता पार्टी।
जनता पार्टी अलग है।
जनसंघ शुरू में था, ये लोग थे और कांग्रेस था, ये लोग थे, कुछ लोग बाकी इंडिपेंडेंट्स थे। खैर ये खत्म कर लेते हैं। अब ये creating a new Medina book में कवर किया गया है इनकी ट्रेजेक्ट्री। तो उसमें वेंकट धूलीपाला ने ये लीड अप टू पार्टीशन में इनकी सारी एक्टिविटीज कवर की, इन्होंने क्या-क्या किया, तो चलिए वो देख लेते हैं क्विकली। तो कम्युनिस्ट पार्टी ने सपोर्ट किया muslim league को, और जो प्रिंसिपल उन्होंने बताए थे वही यहाँ पे कोट किया, और रेफरेंस भी सेम है, Gangadhar M Adhikari की रिपोर्ट, ठीक है। उसके बाद इन्होंने पार्टी सर्कुलर इशू किया, जो अपनी लोकल यूनिट्स थी उनको पार्टी सर्कुलर को यूनिट्स को ये समन जो सर्कुलर डायरेक्शंस डिक्टेट ये इशू किया, और कहा उनको कि Pakistan के जितने भी मूवमेंट है उसमें एक्टिवली पार्टिसिपेट करें पार्टी मेंबर्स, तो Pakistan सेलिब्रेशन और इस तरह की एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट कीजिए। communist ने muslim league के प्लेटफॉर्म से स्पीचेस दी, उनका सपोर्ट किया इस पोजीशन पे ऑफिशियली जा जाकर, तो ये एक्टिवली इन लोग सपोर्ट कर रहे थे। और भी बताते हैं, तो प्रेजेंट डे उत्तर प्रदेश जो यूनाइटेड प्रोविंसेस माना जाता था, वहाँ का muslim league को communist का सपोर्ट मिल गया, और उसके बाद ये कहा गया, ई एम एस नंबूदरीपाद जो उनके बड़े लीडर थे उस टाइम के, ये कहा गया कि CPI would wholeheartedly support Muslim League candidates in the forthcoming election, जो बहुत इंपॉर्टेंट इलेक्शन थे उस टाइम के, 1942 के आसपास के ही होंगे, 42-43 के, in the in the forthcoming election and put up communist candidates in general constituencies against the Congress. कैसे भी करके जुगाड़ करके कांग्रेस को हराना है और muslim league को सपोर्ट करना है। तो ये सीपीआई का टैक्टिक थे उस टाइम पे। He hinted that this would be the general policy of parties party in all provinces. तो पहले उत्तर प्रदेश की बात होती थी, वहां पे ये स्टेप लगाएंगे, उसके बाद और जगह करेंगे जिससे कांग्रेस का होल्ड कमजोर हो और muslim league को सपोर्ट मिले। तो ये सपोर्ट कर रहे थे। उसके बाद आगरा के CPI leader रघुबर दयाल चतुर्वेदी ने डिक्लेयर कर दिया कि पार्टी को सपोर्ट करी थी muslim league को, बिल्कुल वहाँ के लोकल लीडर्स भी ये बयान दे रहे हैं। जेड ए अहमद जो कि फॉर्मर कांग्रेस मेंबर्स थे और अब communist बन गए थे, शुरू में नेशनलिस्ट उसमें मूवमेंट पे काफ़ी एक्टिविटी थी इनकी जेड जेड ए अहमद की, लेकिन बाद में muslim league में चले गए थे। उन्होंने लाहौर में डिक्लेयर कर दिया था, communist हो गए थे, बाद में इन्होंने लाहौर में डिक्लेयर कर दिया था कि Pakistan की डिमांड के साथ कुछ भी गलत नहीं है, और सिख जो है उनको सपोर्ट करने के लिए डिमांड की उन्होंने कि आपका जब Pakistan बन जाएगा तो आपके राइट्स का ध्यान रखा जाएगा। ये इन्होंने दावा किया था जेड ए अहमद ने।
वो आजकल हम देख रहे हैं ना कैसे लड़कियां इनकी तेरह तेरह साल की उठा के ले जाते हैं।
वो सब देख ही रहे। उसके बाद जो communist जो लोग थे, communist मोमिन थे, पर्टिकुलरली पोएट्स, वो लोग इस तरह की पोएम्स लिख रहे थे, जिनकी कुछ लाइनें मैं पढ़ देता हूँ। तो असरुल हक महज की किताब है, Pakistan का मिल्ली तराना, ये उन फीलिंग्स को कैप्चर करती है। तो एक लाइन में पढ़ता हूँ, सरमाए का सूखा जंगल इसमें सुर्ख शरारा। Translation, in the withered jungle of dead capitalism flares the red spark of revolution. और एक लाइन पढ़ता हूँ, सब्ज हिलाली परचम लेके निकला लश्कर हमारा, holding the green flag aloft our army moves forward. और पढ़ता हूँ एक लाइन, सौ इंजीलों पे भारी है एक कुरान हमारा, a hundred gospels taken together stand no match for the Quran.
oh.
हर तुर्क अपना, हर हुर अपना, हर अफगान हमारा, we count as kindred every Turk, Hur and Afghan. हम हैं, हम सब Pakistan के गाजी, we all are Ghazis in the service of Pakistan. तो ये इनका सपना था कि Pakistan बन जाए, उसके बाद Pakistan communist बन जाएगा, इस तरह की इनकी फीलिंग्स थी। अब आगे और देखते हैं तो ऑल india किसान सभा जो एक बेसिकली एक तरह का सर्वहारा मूवमेंट आप कह सकते हो, उसको इन्होंने कैप्चर कर लिया। इस तरह से लेबर यूनियंस को भी कैप्चर कर लिया था।
अच्छा, एक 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 सेकंड सर जी, मुझे लग रहा है कि ना इनका इनको ये लग रहा था ये पिछले से पिछले जो आपने स्लाइड पढ़ी, इनको शायद ये लग रहा था कि अगर Pakistan बन जाएगा तो Pakistan में communism चलेगा।
जी जी,
अगेन वो कौन से कैसे इमेजिन कर रहे थे कि वहाँ शरिया ना होके communism होगा।
आगे देखते हैं आप। तो किसान सभा और ऐसे लेबर यूनियंस, ऐसी ऑर्गेनाइजेशन को सपोर्ट कैप्चर कर लिया उन लोगों ने और उस ऑर्गेनाइजेशन का यूज करके Pakistan के सपोर्ट में कैंपेन में हेल्प की।
Oh, that's actually a very good point.
तो ऑल india किसान सभा के जो ये थे हेड, उन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया, स्वामी सहजानंद ने, वो फाउंडर भी थे इसके। लोगों हमारा प्लेटफॉर्म और जो सभा था उसका डिसीजन था कि हम लोग इस तरह के मूवमेंट्स में नहीं पड़ेंगे, हमारा ये नहीं है, पॉलिटिकल मूवमेंट्स में हम लोग ज़्यादा नहीं जाएंगे और न्यूट्रल रहेंगे। लेकिन पार्टी ही उनकी कैप्चर कर लिया, मूवमेंट ही कैप्चर कर लिया इन लोगों ने, सीपीआई वाले लोगों ने, और उसके बेसिस पे ये करवा रहे थे। तो स्वामी सहजानंद खुद ही अलग हो गए अपने बनाए मूवमेंट से। जबकि Muslim League on the other hand remained highly suspicious of the aims of the communist. Liaquat cautioned Muslims against the danger of communism to Islam. As he stated during a public meeting, Muslims were generally greatly mistaken if they thought that communists would secure Pakistan for them. By allow, following such a path, the Muslim might secure Pakistan for the conception of communism, but they would not be able to secure the Pakistan of Islamic conception. तो ये muslim league की पोजीशन थी, भरोसा इनके बीच में था नहीं। तो यहाँ पे ये खत्म होता है डिस्कशन। आइए आप अपने ओपिनियन दे सकते हैं इस पे।
एक्चुअली आई आई ओपनर था आपका स्ट्रीम काफी, तो क्वाइट गुड।
हाँ। हाँ, IO, can you hear me now?
हाँ, हाँ।
हाँ हाँ ठीक है, वो मैंने पॉज कर दिया था।
जी।
इसका जो लास्ट जो जो लास्ट वाला स्लाइड है ना, actually that sums it up, because वही मैं समझ रहा था कि जो muslim league है वो कभी मान ही नहीं सकती, बिकॉज जो if you do the basic जो शरिया प्रिंसिपल्स है उसके तो बिल्कुल ही अगेंस्ट जाता है communism. वो तो भाई वो तो किसी रिलीजन को मानता ही नहीं है, राइट? तो वो तो कभी muslim league तो कभी मानती ही नहीं है। वो मेरे को समझ नहीं आ रहा वो सपोर्ट कैसे इनका ले रहे थे, वो अभी तक मुझे समझ नहीं आया। ये वही था कि कि भाई your enemy is my enemy वाला सीन था ये, क्योंकि this this is totally not compatible with, हाँ कांग्रेस को हराना।
करेक्ट करेक्ट, सिर्फ वही था कि कांग्रेस को हराना।
और जब तक जब इनको देखा कि 46 में इनका एजेंडा अब हो रहा है सक्सीड, तो तब इन्होंने फिर बोल दिया कि भाई कि भाई इनको अब लात मार दो, because Sharia law is totally incompatible with communism. Very interesting. इन्होंने बैसाखी भी ली किसकी
एक्चुअली मेरे ख्याल से ना वही ये, ये लोग जो communist थे उस टाइम पे, they were only political leaders. इनके मन होता ना कुछ लोग जैसे lenin stalin जो लीडर्स थे उनको, stalin तो नहीं खैर, lenin एटलीस्ट, उनको वाकई में लगता था कि communism नाम की कोई चीज़ है जो कि लोगों का भला करेगी। india के जो लीडर्स थे वो पॉलिटिकल सिर्फ अपना पॉलिटिकल एजेंडा बनाना चाहते थे, उनको वाकई में इससे कोई लेना देना नहीं था communism से।
नहीं, पर जो मेन,
उनको जहाँ उनको मेरे ख्याल से india में ये लगा, सॉरी मैं अपनी बात एक सेकंड आएगा। india में मेरे ख्याल से उनको ये लगा कि कांग्रेस को हराना मुश्किल काम है, कांग्रेस तो नहीं हारी जाएगी अकेली, इसीलिए ये लोग Pakistan के साथ हो गए कि शायद वहाँ पे अपना नंबर बन जाए।
यू राइट, पर जो मेन जो जो india में भी जो सीपीआई वगैरह जो थी, जो जो कोर फाउंडर थे, उनका भी प्रिंसिपल देखो lenin की तरह नोबल ही था कि भाई wealth to everybody and everybody gets an equal opportunity. तो भाई मेन communism का तो यही तो फंडा था ना कि भाई the state owns everything and it distributes everything to everybody. तो जो जो फाउंडर्स थे उनका लॉजिक तो यही होगा india में भी, सीपीआई का जो है, I am making a big assumption कि यही होना होगा। बट उसके बाद वाली जो जनरेशन आई उनके साथ, उनका they had a different agenda altogether, and that's what happened in all the communist states कि वो
नहीं बट ये अ, अधिकारी जो है Gangadhar Adhikari, ये फाउंडिंग फादर्स में से थे नहीं या नहीं थे?
I am not sure.
एटलीस्ट उनको हाँ, शुरुआती एरा का बहुत बड़ा थॉट लीडर तो मान ही सकते हैं हम लोग। <clears throat> तो ये हम लोग देख सकते हैं।
आयो।
हाँ, जी।
आयो जी, मैं ये कह रहा था कि इनका मिसट्रस्ट वाला रिलेशनशिप तो होना ही था।
हाँ।
आफ्टर ऑल इनका जो रिलेशनशिप है वो हुआ ही फॉर्म स्टॉकहोम सिंड्रोम बेसिस पे है। और स्टॉकहोम सिंड्रोम में वो अब जो जिसको आप ऑप्रेस कर रहे हो तो उसको जब हकीकत पता चलती है तो वो तो रेबल करेगा प्रॉपर। और ये muslim league वालों को प्रॉपरली आइडिया था कि जब इनको अगर हम फिर अपने में मिला लेंगे तो ये काफ़ी जिंक्स करेंगे प्रॉपरली। तो इन्होंने इसलिए प्रॉपरली अपने विजन के हिसाब से नहीं करा इन्हें इंक्लूड।
अच्छा, आप ये देखोगे एक खास चीज़ आप नोटिस करोगे इन्होंने बार-बार कांग्रेस को किस लिए अटैक किया? बुर्जुआ बोल के, कि these are middle class liberals. लेकिन इन्होंने muslim league को स्पेयर कर दिया उस चीज़ से, जबकि हम लोग जानते हैं शुरू से कि Muslim League was a more bourgeois than these guys Congress. वो लोग तो जमींदार वाले लोग थे सारे के सारे।
हाँ स्पेशली हाँ सारे शर्फिया क्लास थे ना वो तो सारे वो तो सारे शर्फिया क्लास थे। पर पर उनको सपोर्ट चाहिए था ये वही था your enemy is my enemy वही वाला सीन था ये। Because Congress was too big for it to fail और कांग्रेस के ऊपर हाथ भी था गांधी का। So Gandhi was the towering figure जब तक गांधी का हाथ था कांग्रेस पे तो दे वर अनस्टॉपेबल तो ये क्या करते? They had no other option they have to they basically sign the deal with the devil knowingly what they are signing वो वो क्या होता है? नेगोशिएशन पावर में क्या होता है कि भाई the more leverage you have the better negotiation power you have ये उसी लॉजिक से चले होंगे। कि मुझे तो कोई और पार्टी दिखती नहीं है जो इनके जो आसपास इनको मेजॉरिटी सपोर्ट देती। अच्छा at the time of independence what was the population of Muslims
कुछ हाँ, 6 करोड़ के आसपास हम लोग मान सकते हैं।
would have been
मतलब दोनों को मिला के।
और दोनों को मिला के और हिंदुओं के?
25 करोड़ के आसपास।
हाँ तो छह करोड़ बहुत सब्सटैंशियल फिगर है। बहुत सब्सटैंशियल फिगर है। To create a noise and they were and उसमें ऐसे ये भी याद रखो तो लास्ट द लास्ट सल्तनत वाज ऑफ मुगल्स तो वो अशरफिया क्लास तो मैक्सिमम वही बैठी हुई थी हु हैड द पावर तो this was the best alliance they could think of
बढ़िया।
good good stream.
तो चलिए अ, आज हम लोग यहाँ ब्रॉडकास्ट को एंड कर लेते हैं और मैं सभी सुनने वालों का थैंक यू करूँगा। अ, थोड़ा-सा लंबा हो गया लेकिन टॉपिक इंटरेस्टिंग था और अब हम लोग ऐसे और टॉपिक्स को भी कवर करेंगे।
फॉर एग्जांपल एक टॉपिक है पाइपलाइन में, जो communist मूवमेंट की जो history in India from 1920s to 1948, 48 तक एक थीसिस है, पीएचडी थीसिस, उसको हम लोग देखेंगे थोड़ा सा कि वो अपने बारे में क्या कह रहा है। उसमें डिफेंस काफ़ी किया गया communist का, लेकिन उसको क्रिटिकली एनालाइज किया जा सकता है, तो भी देखेंगे। सारे जो सोर्सेज इंक्लूडिंग जो पीपीटी हमने दिखाई है उसके लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर में डाल रखे हैं, आर्टिकल्स वगैरह और जो पीएचडी थीसिस की मैंने बात की वो भी डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, तो आप सभी डिस्क्रिप्शन को भी चेक कर सकते हैं। अगर कोई फ्यूचर टॉपिक आपको ऐसा लगता है जो कवर करने की ज़रूरत है तो वो भी आप कमेंट्स में रख सकते हैं। तो सभी पैनलिस्ट को मैं thank you कहना चाहूँगा।
IO जस्ट एक और चीज IO बिफोर you go, जो मैं देख रहा हूँ देयर आर सम जिसमें आपने गूगल डॉक्स यूज किया है, बट देयर आर सम जो आपने जैसे वो core dot A C dot U K वाला दिया है और अ, एक और दिया है, उसके नीचे ना आप अपना गूगल डॉक्स का भी लिंक दे दो, because tomorrow if these websites go away और change the URLs, they at least have your Google Docs. उनकी भी ना कॉपीज बना के आप गूगल डॉक्स पे भी लगा के ना, always have a backup which you control. वो भी कर दो आप, स्पेशली जो पीडीएफ वगैरह है ना, उनके ओरिजिनल सोर्स तो दे दो सो दैट पीपल नो कहाँ से उठाया है। साथ में अब नीचे ना गूगल डॉक्स के भी दे दिया करो। Tomorrow if the website go down और they change the website locations, तो people can always refer this back.
That's a valid point.
ये भी कर देंगे। हाँ, एलिमेंट्री बोलो।
नहीं सर, मैं वो आईसीजी को मैं सेकंड कर रहा था उनके इस क्लेम, इस सजेशन पे कि you should have some other backup as well.
ठीक है, ठीक Okay, ये भी कर लेंगे।
And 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 as the time progresses ना, जब आपका बैंक बहुत बढ़ जाएगा ना, तो उसके बाद next option is you can create a simple WordPress site. उस पे फिर then you have those uh, specific playlists, whoever are interested in these streams. And and again, don't give a timeline for the stream, because the the whole logic of you creating a channel is कि भाई the discussion will continue till the time you have exhausted your material. It's not, don't make it a time bound discussion. जब लोगों का फीडबैक आने लग जाएगा, then you can think about splitting it. और ये भी कर सकते हो, you do the whole discussion and then split it into bite size things, so people on the go can listen to the whole discussions in multiple bite size things. वो you can always split a bigger discussion into smaller discussion और उनकी प्लेलिस्ट बना दो। तो डोंट टाइम योरसेल्फ कि मुझे एक घंटे में ही बोलना है, डेढ़ घंटे में बोलना है, जितना टाइम लेना लो यार। If you have research so much, Don't don't worry about the time. चलो इसको करते हैं end, we can always talk back stream.
हाँ, एंड एक और मैं ऑडियंस से रिक्वेस्ट कर देता हूँ कि मैंने चैनल में प्लेलिस्ट डाल दी है, तो उसमें जितने भी वीडियो होंगे वो कैटेगरी से तो आपको मिलेंगी, साथ ही साथ बुक्स के जो अ, मैंने डिस्कशंस कर रखे हैं, जैसे जोनाथन हाइट की द राइचियस माइंड है, वो पूरा का पूरा मैंने प्लेलिस्ट में डाल दिया है आपके लिए, तो वहाँ से भी आप रेफर कर सकते हैं। तो वो सारा मटेरियल भी आपके पास रहेगा और भी इसमें ऐड करते रहेंगे चीज़ें। तो इसके साथ हम आज की स्ट्रीम एंड करते हैं और विश करते हैं कि आपका आने वाला जो वीकेंड है वो काफ़ी अच्छा जाएगा। See you soon.
Thanks.